आखों में जुनून और दिल में चिंगारी रखो, जिंदा रहना है तो तरकीवें बहुत सारी रखो, राह के पत्थर तो कुछ भी नहीं है, मंजलें आवाज देंगी सफर जारी रखो, नमस्कार दोस्तों, मैं उदय सिंग, मैथ्स गुरू यूटूब चैनल पे आप सभी क हार्दिक स्वागत फिर्फा हूँ, और आज हम लोग डिसकस करेंगे, PGT Mathematics 2013 का पे पर जिसमें प्रस्चत संख्या एक से लेके 25 तक के प्रस्चनों को फल करेंगे, चलिएगा यहाँ पहला question आपके साथ, प्रस्चत कह रहा है, the value of the cosine of the angle would be x-axis and the vector, अब देखिए x-axis का जो स्थित सदिस होता है, वो हमारा क्या होता है, आई होता है, अब इसे a is equal to radical, means a is equal to, a is equal to कितना हो जाएगा, a is equal to i हो जाएगा, vector a is equal to i, और vector b is equal to हो जाएगा, 2i plus 2j plus k, हमें निकालना क्या है, इन दोनों के बीच की cosine निकालना है, अब हमें पता है, जो वेक्टर है, एक वेक्टर a है, और एक वेक्टर b है, इन दोनों के बीच में अगर angle कितना theta है, इन दोनों का जो dot product होता है, वो होता है, vector a dot vector b is equal to a b cos theta, where a and b are modulus of vector a and vector b, है न, चलेगा a, vector a रखिये का i dot 2i plus 2j plus k, है न, रखें हैं यहाँ पर, सारी चीज़े रख लेंगें, कोई दिक्टर नहीं है, अब देगें, equal to, अब a का modulus, यानि की i का modulus, i का modulus हो गया, फिर b का modulus कितना है, बी रखो, 2i plus j plus k, और cos theta, अब हमें पता है, कि अगर vector a बराबर हमें दिया जाए, क्या, a1i plus b1j, या आ, a2, 0, इसे कोई दिक्टर नहीं, a1i plus a2j plus a3k, ये देदी आ जाए, और हमें इसका vector रिकालना हो, vector का modulus रिकालना हो, इसना हो जाएगा, under root हो जाएगा, a1 square plus a2 square plus a3 square, तो हमें क्या करना है, मितलब कि i के coefficient का square, प्लस j के coefficient का square, प्लस k के coefficient का square, पहले multiply कर लेते हैं इनका, i और i के साथ multiply होगा, तो i square के value 1 होती है, बाकि i और j 0 हो जाएगे, i dot k 0 हो जाएगे, यानि कि ये आ गया है, इधर स्बच्चा सिर्फ हमारा 2, अच्छा 1 का modulus, i का modulus हो जाएगा, root 1 है न, कितना हो जाएगा, root 1 और इसका modulus कितना हो जाएगा, 4 plus 2 square, 4 plus 1 है न, और यहाँ पे, cos theta, यह हो जाएगा, 2 बराबर, 1 into, यह root 9 हो जाएगे, न, 9 हो जाएगे, और यह हो जाएगा, cos theta, cos theta पराबर हो जाएगा, 2 बराबर हो जाएगा, 2 बराबर हो जाएगा, 2 बराबर हो जाएगा, पहला option correct हो जाएगा, नेगेंगे, यह प्रस्ट संख्या 2, प्रस्ट संख्या 2 में कह रहा है कि, if x is equal to alpha and x is equal to beta, satisfied है एक question, अच्छा, इसे satisfied कर रही है, और यह एक question हमारी किसमे दी जएगी है, cos square x, cos x है न, और डेट्रिक है, लेकिन किसमे है, cos में है, तो इसके जो root होंगे, बो क्या हो जाएगे, एक के root हो जाएगे, पहले वाले के, cos alpha, cos beta, दूसरे वाले के root हो जाएगे, sin alpha, sin beta, हमें क्या करना है, पहले sum of root निकालना है, sum of root क्या होता, दोनों मूलों का योग पर होता, minus का भी by a, product of root कितना होता, c by a, यानि कि दोनों मूलों का गुरन फालिका होता, c by a, जो हमारी question होती है, ax square, but bx plus c is equal to 0, चलिएगा, यहाँ पर निकालते हो, यहाँ हो जाएगा, cos alpha, plus, cos beta, बराबर कितना हो गया, minus का b by a, पहले question में देखो, b का value कितना है, a, तो minus का a हो जाएगा, दूसरे के साथ क्या हो जाएगा, यहाँ तो निकालो, product आप, दोनों का product आप, बराबर कितना हो जाएगा, c by a, यानि कि b है, c की जगते हैं, तो बैर करेंगे, यहाँ पर कितना है, अचरपद, b है, फिर इसके बाद, दूसरे वाले question में आजाओ, sin alpha, plus sin beta, इस गोल्टो कितना हो जाएगा, यह दिया गया, q, और यहाँ तो कितना, p, यह हो जाएगा, minus का p by a, k की value जाएगा, फिर यह है, sin alpha, और यह है, sin beta, इस गोल्टो, c by a, यानि कि q, समझ में आ रहा है कि हमे, a square plus b square निकालना, या a square plus b square उसी type से करना है, तो हम क्या करें, पहले माली जमिने, एक question change ले, question लामा लेते हैं, यह है हमारी question 1, और यह है question 2, दोनों question को work करके जोड दिया जाएगा, क्या किया जाए, question 1 का square किया ज़ल जाए, question 2 का, किया ज़लों के बरफ़के जोड दिया, कितना हो जाएगा, therefore कि पहले वाले का boss square alpha, plus boss square beta, plus boss alpha plus boss beta का all общем square, 2 boss alpha, prize was more, just aить too, youlen subject 2, one division a力, plus sin alpha plus sin betaит, सब्सक्रिए सक्राइगा हमारा साइन स्कुरर आलफा से आप ही आपको बना इंड मी प्लस तो फो पॉस अलफा पॉस अलफा पॉस अलफा इंसे पॉस अलफा की वैलू है B यह कितम हो जाएगा प्लस का 2B है यह बचा हमारे पास प्लस 2 चाइन अलफा और साइन वीटा की वैलू की 2Q के बना बर 2Q is equal to कितना दिया गया है? A squared plus B squared बन और 1 कितने हो जाएगा 2 तो 2 plus 2B plus 2Q is equal to A squared plus B squared यह हो जाएगा 2B plus Q is equal to A squared plus B squared यह प्लस का 2 है इसमें प्लस का आप्शन सही होता C but अगर यहाँ पे 2 into में होता है यहाँ पे 2 into में होता तो सही हो जाता इसमें कोई option सही नहीं था यहाँ लेकिन सही option क्या हो जाएगा 2 into B plus Q is equal to A squared plus B squared minus 2 चलिएगा यहाँ पे देखते है next question प्रस्ट नमबर 3 प्रस्ट नमबर 3 में खा गया है कि A और B के इत्रिट सदिस्टंस है A और B है तो A B के मद्द बिंदू यह प्रस्ट धायरेक्ट हो जाएगा यह हो जाएगा है एक बटे के मद्द बिंदू के क्या होजाएंगे यह हो जाएगा बाई यह दिय orth Yum is a position ब्रस्ट का भी इया गया तो 1 ऑपे 3 को सबसी ऑपर से विखते हैगा से लिए अगे और धे ceremony question number four, बढ़िया question है, कराए, a sort of mass M is fired from a gun of mass M, हमारे पास M द्रब्मान की capital M द्रब्मान की gun है, और M mass की क्या है, sort यानि की गोली है, तो हम इसे गोली बना लेते हूं, यह हमारी गोली है, यह गोली है, यह गोली है, और इसका mass M then m, ग्रफ सम्ण Nova, मालन दिया गया और अंठ है अमारे पास gund उन हमाले पास ठीक है, और अब इस घन का mass M दिया गया है capital है, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब इन सभी कि हम क्या करेंगे, वास्परिक बेग लेटे कर लेते हैं वास्परिक बेग उचा गया है यू वेक से चले, कितने वेक से चले, यू वेक से, तो बंदूग के साफ ह गोली का वेक कितना दिया गया है, यू दिया गया है, तो बंदूग के साफ ह गोली का वेक निकाल लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, यह V1 है, माइनस अब बंदूग को क्या हो जाएगा, बैसे तो V2 कि जब गोली जाएगी तो इसका डेसे दैरेक्शन जो बिकार निगेटीव हो जाएगा फिसके बाद हमारे पास क्या है ? सम्बेक्सन रक्षण का नियम क्या कहता है वो कहता है संव्वेक संदक्षन का नियम कहता है कि गोली का संव्वेक बराबर होगा किसके बंदूप के संव्वेक यह बदलेगा नहीं सुम्वेक पी बरावर क्या होता है M into V सुम्वेक पी बरावर कितना होता है M into V कितना हो जाएगा M V गोली के लिए बात हो रही है तो इसमाल M V1 is equal to हो जाएगा capital M V2 है ना अब यहां से V2 का value निकाल लो एक में convert दलो दोलों को यह तो हो गया M V1 is equal to capital M V2 की जगह पे यहां से हम रच सकते है U minus V1 U minus का V1 तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा इसमाल M V1 है ना plus capital M V1 is equal to capital M U फिर क्या करेंगे फिर क्या करेंगे देखेगा यहां से निकालेंगे हम V1 लेंगे common V1 common लेंगे M plus capital M हो जाएगा और यह हो जाएगा practical M U V1 बरापर हो जाएगा practical M 2 पते इसमाल M plus practical M यह V1 निकल गया V1 मतलब की यह गोली का वेग निकल गया अब यहां तो यहां तो गलत हो गया यह भी गलत हो गया अब होना है या तो उतक्ता A या तो उतक्ता C पतक्त कि अब हमें V2 भी निकालना ही पड़ेगा यह को V2 निकालेंगे इसे यूज करेंगे V2 बरापर कितना हो जाएगा यहां से साल N ÷ 2 बटे इसमाल एम बटे इसमाल एम बटे ट्रिकल एम इसमाल से काट ही दिए को कितना बचेंगा साल हम प्लस अप्न आ यहां पर ँप माट्रीग्षित ओढ़ आ हो जागा झाल हो जाएगा यहां पर गोली और बंूधु के जो वाक्तिकक प्रिटिकल पॉइंट निकालेंगी जो हमारे पास यह दिया गया वहुपद उसे क्या को ती रो की पराबर देना है किनी के आदार के देखेगा आई इस इगल टू पहले लिमिट टूटेगी कहा से माइनस तू से माइनस वन तक माइनस तू से माइनस वन के बीट में हमारा जो पंशन होगा वह क्या हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा माइनस का 1 माइनस एक्स स्क् पॉस्टी भी रहेगा प्लस यह हो जाएगा वन से लेकर तो तक और यहां पर भी पॉस्टी भी होगा फिर माइनस का मल्टिप्लाई कर दो यहां पर तो यह 1-1-2-1 हो जाएगा अब क्या करिए आप इसका इंटीग्रेशन करिए अब आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे एक्स स्क्वार माइनस 1 का एक्स स्क्वार का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा एक्स क्यूब बट्रे तीन और यह हो जाएगा माइनस का एक्स लिमिट कितनी है माइनस से दो और एक प्लस यह दी गई है यानि कि x minus x cube, limit कितनी है, minus 1 से 1, plus, यह दिया गया है, x minus, और यह दो आएगा, x cube y3, और यह हो जाएगा, 1 से लेके 2 तक, चलिएगा, अब apply करते हैं, आप minus 1, बोले लिए, पहले क्या करेंगे, पहले हम upper limit रखेंगे, upper limit रखेंगे, तो प्तिता आ जाएगा, upper limit रखेंगे, तो यह आजाएगा, minus 1 रखेंगे, पहले, पहले रखेंगे, minus 1, minus का 1 बच्चे 3, अब plus का आजाएगा, अब देखो minus भी करते जाएगे, साथ में lower limit भी रखेंगे, lower limit रखेंगे, जैसे ही हम, तो minus का 8 बच्चे 3 आएगा, फिर फंसा नाम लेडी माइन, minus होता ह तो कितना हो जाएगा, 1 minus 1 बच्चे 3, और minus का 1 हो जाएगा, प्लस का 1 हो जाएगा, plus का 1 और minus का 1 बच्चे 3, प्लस यह हो जाएगा, 2 minus, 8 बच्चे 3, minus का 1, plus का 1 बच्चे 3, एना, calculate कर लेते हैं, इसे, तो में minus का 1 बच्चे 3 है, और यह 8 बच्चे 3 है, तो कितने है, 8 बच प्लस का एक है, यह माइनस के दो है, कितना बचे तो माइनस का बचे तो माइनस का बचे तो माइनस का बचे तो यहां पर कितना आ जाएगा, वो तो यह एक एक दो हो जाएगे, और यह माइनस के दो बचे तीन हो जाएगे, दोनों को हल करेंगे हम, तो कितना हो जाएगा, चा एक बच्टे तीन है तो इस साथ बच्टे तीन ये भी बच्टेंगे साथ बच्टे तीन माइनस का एक साथ बच्टे तीन कितना हो जाएगा ये हो जाएगा हमारे पास इन घड़ गाएंगे ये हो जाएगा चार और चार यहां किसा है, यहां किसा माइनस एक का? है न, दो माइनस का एक, तो उ батनी इंसा, गतुल की और करेक्ट हो जाएगा चलिएगा आधी क्वेस्ट नमबर 6 जबहुत बहतरीन क्वेस्टन है इस प्रश्चन को करने का सबसे अंदाज अलग होगा और सबसे सांधार करीफा कभी भी हमारे पास स्रेडियां जो आएंगी हमेसा वहां से ब्लेट करेंगे जब्हों यह प्र Baylt निया गया गरत्तर सेडे में हैं। तो हम क्या करेंगे टी गरत्तर सेडे में लेलें एक लेले फीं कामान। के माना लेले हम दो और और अवा घार का मान लेले 2 की पावर 2 यानी की चारर और स का मान लेले 2ificación सÁ result अब जेब उरोगतर सेडिक एलिमेंट ले लिया ना अब हमसे ये कह रहा है कि 1 by p square plus q square तो पहले 1 by p square plus q square रखो 1 by p square plus q square यानि कि 1 kai square plus 2 quite square 1 quite square 1, two quite square 4, one plus 4 हो जाएगा 5 अब ये कितना हो जाएगा 1 by q square plus r square यानि कि 2 quite square चार, 4 का स्क्थोर जोला कि इतना हो जाएगा होजाएगा हार और सोलो साओं कि दहाएगा in a bit करेंश को ब добавर नहीं है है अब गryए नियुदध्र नहीं ही रहाबरी नहीं सकुल नहीं है एक बटटे 25 ओर एक बटे 20 में शारवाल पात बराबर होता है, है न, moment ratio बराबर होता है, moment ratio बराबर होता है, moment ratio एकपन होता होता है, वो स्प्रेज होती हमारी GP, यह होगी हमारी geometric progression, है न, साथ महां देखेंगे, question number 7, एक सामधार question, यहां पर आपको में कुछ पहले बात नहीं बता देता हूं, देखेंग साथ सी प्लस सी ठीटा, और साइन सिक्स्टी माइनस ठीटा, यह होता है, यह होता है, साइन सी ठीटा पट्रेज चार की दरावाल, यह याद रखना है, कल्कुलेट किया जा सकता है, हल हो जाएगा, लेकिन कोई दिक्तत नहीं, आप ये दोनों वैलों रखें, calculate कर साइन और यह है cos 60 minus theta यह होता है cos 3 theta बते 4 के बराबद और अगर दे दिया जाए 10 theta 1060 plus theta 1060 minus theta यह होता है 10 3 theta के बराबद तो अब करेंगे इसका use हम यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे दिया गया है cos यह को 5 by 3 का मतलब होता 60 यहाँ पे आ चुका है cos 60 plus theta cos 60 minus theta यहाँ देखिएगा इतना हो जाएगा यह हो गया cos x हो गया और यह cos 60 plus x हो गया और यह हो गया cos 60 minus x एक बटाटा चार अब आपको मैंने बताया कि यह किसके बरावर होगा cos 3x बट्टे 4 के बराबर होगा, यह पूरा किसके बराबर होगा, इस बात हुई है, cos 3x बट्टे 4, cos 3x बराबर 1, cos 3x बराबर कितना आ गया, 1, अब अगर हम इधर, 1 आना चाहिए value, cos में किसकी value 1 होती, cos 0 की value 1 होती, इसके बाद कब 1 आएगी, 2 pi आएगी, एक condition हमें दी यही 0 से 6 pi तक लेना, x, 0 से 6 pi तक लेना करा, x बिलांग 0 to 6 pi, चलिए, देखे गए, यहाँ पर एक काम करेंगे, यह cos 3x है, इसके general value ले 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 अच्छे, cos 3x है, यानि कि कहने का मतलब यह है, cos 2n pi, n pi की value जो होगी, अगर हम यहाँ पर क्या रखते, अगर हम यहाँ पर 0 रखते वेलु क्या रखते, 0, 0 होजायगा, यहानि कि 0 की value ले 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 होगी, अगर हम यहाँ 1 रखते यह है, 2 pi की होगी, 2 rAKते है, 2 pi अगर हम यहाँ पर क्यत्ना रखते है, 1 रखते है, 2 pi, 2 रखते यह झेंगे, तक की 5 तक का हो जाएगी? यह जनरल मैलू कितनी हो जाएगी है हमारी यारी कि 3x एक को तो तो थोटन पाइगा हो जाएगा 2 m sum 2だ 2 and 5 लगो यहाँ आनपे 0 हो जाएगा 0 की बाद कितन फाइगा 2 πाई हो जाएगा 2 πाई के बाद 3 x तारह है यह 4 pi हो जाएगा, और कहा तक जाएगा, तेरी एक 6 जब तक आ जाना है, तो 18 के लिए आएगा, शेत्रीक 18, 18 तक जाएगा, 18 pi तक, 18 pi तक, यानि कि कितने terms बन जाएगे हमारे पास, यह 9 terms बन जाएगे, एंगा वैलू कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, और 18, जितने pi आ जाएगे, x बराबर कितना जाएगे, 9 term बन जाएगे, 2 and pi, फैका sum हम से पूछा गए, इनका sum कितना होगा, है न, तो कितना हो जाएगा, पट्टे 3 हो जाएगा, आप n बराबर यहां पर रख दो, 9, एन बराबर रख दो कितना, 9, तो यह हो जाएगा, 2 and pi तो यह कितना हो जाएगा, अब आप निकाल दो इनका sum, कहां से निकालेंगे sum? 0 से ले जाना है, कहां तक 9 तक जाएगा, इनका value 0 से लेके 9 तक जाएगा, 2N π, y3, अब यह हो गया, बराबन कितना हो जाएगा? तो 5y3 से कोई अब दग नहीं, उसे आप दिकाल लो, यह ना, 9 तक के नंबर्स को जोड़ना है, तो कितना हो जाएगा वो? वो हो जाएगा, 1 बटे 2, N into N प्लस 1 होता है, तो 9 बटे 2 हो जाएगा, और यह हो जाएगा, 10, तो काट दिजिए से, 2 से 2 कट जाएगा, तो 9 हो जाएगा, और यह आजाएगा, 10, 5, एक तो यह तरीका है, इसे करनेगा, जैसे आप करना चाहिए, इसे आप जाएगा, जैसे आप जाएगा, जैसे आप जाएगा, अब हमें पता है कि जमान कहां से 0 सु रोल, 1 मान कहां से आएगा, 0 का मान बन होता है, 2 पाई का होता है, चुकि हमें 6 तक रखना है, और यहां तक कितना है, 3 है, कितना है, 3, तो हम कहां तक जाएगा, 18 तक जाएगा, 18 पाई तक लेगे, देखेगा यहां पे, यह कितना हो ज हो जाएगा इतना हो जाएगा जोड़ना हो जाएगा जोड़ना हे एक बट्य हो नो यह माल कितना है जोड़ों कितना हो गया, 4 आएगा, 6 आएगा, टॉट, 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 कहां तक जाएगा भाई? थारा 20 हो जाएगी, 20 हो जाएगी, टाट दीजिए इसे, 10 पच्चे गए है, यहाँ पी, और यह कितना है भाई, पाई बाई 3 है, इतना आ जाएगा, पाई पाई 3 गुड़े ही, नव नपे, 30 से ताट दो, 30 कितना जाएगा, सम कितना आ जाएगा, 30 पाई आ जाएगा, पहला करेक्ट हो जाएगा, चलिएगे, आप प्रजेक्टिंगे अगला कोड़, अगले क्वेस्टन बिचारा दो बल दिये गए है, ना, दो बल, आई माइनस तूजे प्लस 5 के, और 3 ते माइनस 4 के जो बिंदू, आई प्लस तूजे प्लस 3 के पर कारिकर रिचा रिचा बिंदू आई प्लस 2 जे प्लस 3 के परिचा अगूर क्या होगा, यह हमें बताना है, यहां पर फोड़ी सी मिश्टेक है, परिचा हुआए, अला, आप यहां से लेक्टिंगे, आप इंगलिस वाला देते हैं, यह, माइनस का, 2 आई प्लस का, 3 जे माइनस 4 के परिचा हमें निकालना है तो पहले हम निकालेंगे यहां पर नेट पोर्स, नेट पोर्स में क्या होगा, दोलों पोर्स जोड़ दिये जाएंगे, तो यहां पर आई है, और इसमें का आई नहीं है, तो सुब आई आजाएगा, फिर यह जो माइनस का 2 जे है, यह प्लस का 3 जे है, तो प्लस का जे हो इसके बाद हमें क्या निकालना होता है और और निकालते कैसे हैं तो भी हमसे कहेगा इस पॉइंट पे हमें इस पॉइंट पे परिडामी का बंदू दिया होता है उस पॉइंट को कहते हैं जो भी पॉइंट पे बलकार कर रहा होता उसे सब्ट्रेक्ट करते हैं इसमें इब आउट वाले में परिता वाले में इस पॉइंट पे बलकार कर रहा होता उसे घटा दे कितना हो जाएगा माइनस का 2i प्लस का 3j माइनस का k घटाना है किसे i plus 2j प्लस 3j जिस बिंदू पर वर्क कर रहा है उदे घटा दीजी आप घटाओगे तो घटाने पर आ जाएगा कितना यह बन जाएगा हमारा माइनस का 3i और प्लस का j यह हो जाएगा माइनस का तोर के हो जाएगा अब हमें निकालना है यहां पर बल आगोर थे न केलना है बल आगोर, वेक्टर मुमेंट कितना हो जाएगा टाव बराबर क्या होता है अब वेक्टर R वेक्टर R आर प्रोस्त एपर असे निकाल पाई जूत के और यहां से आर दिया गया है तिसमा माइनस का तीन यहां यहां एक यहां दिया गया एक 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 चल्कुलेट कर ली चिर पाई हो जाएगा इन्टू 1 plus 5 1 plus 5 1 plus 4 5 हो जाएगा minus का j into k चूटेगा minus का 3 plus का 4 minus का 3 plus का 4 तो कितना plus का 1 बचेगा plus k into यह चूटेगी minus का 3 minus का 1 minus का 4 यह हो जाएगा 5 I minus का 3 minus का 4 यह पाँच आई minus का 2 minus का 4 आप्शन सही होगा आप्शन बे में आप्शन B क्या होगा करेक्ट हो जाएगा चलिएगा प्रस्ट संखर 9 देखेंगे प्रस्ट संखर 9 कह रहा है कि एक बृत्ट की एक प्वेशन दीगे है हमें कराओ समीचान और भृत्ट स्कर्ट की प्रस्ट कीयिगे है रिडियस की कितने भी यह रेडियस इस गोल्टू दीज़े है अंडर रूट G स्क्वार प्लस X स्क्वार माईनस C लेकिन इस बात और कह दिए है यदि G स्क्वार प्लस X स्क्वार बराबर C हो जाए तो ऐसी दस्ता में ग्रित्व को क्या कहेंगे साधार्ण मिट्ट कहेंगे ordinary circle कहेंगे, line circle कहेंगे, या degenerate circle कहेंगे, या above कहेंगे, देखेगा, इसकी जगा बगारा, g square प्लसेट, square बराबर c हो जाए, c minus c, कुतना हो जाएगा, root 0, कुतना आजाएगे, radius कितनी आजाएगी, 0, जब radius 0 आ जाया तो इसलम बो बोलते हैं इस जन्रेट सरकल यानि कि आप वरिष्ट वरिट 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 हो जायगा इसको क्या करना है मैं एल्कृटर के x की वैलो निकालनी है जाली है यह हो जाएगा मैंने कम्मुनिटी में पोस्ट किया था और सुसील दीके एंसर सही थे उसमें तुरंदर राना जीने एंसर किया था इन डोनों लोगों का एंसर सही था इसका चलेगा कैल्गुलेटर यह दिया गया 2x plus 3 अलाकि हमारी दुम्मधारी यह है कि इसका मल्टिप्लाई इससे डिरेक्ट कर ले जहें लिखने की दरूरत नहीं थी 6x plus 7 का मल्टिप्लाई होना इसके साथ 2x plus 3 के साथ बराबर ने चार एकस क्लस 5 है और बराबर को धिया गया 3 एक्स प्लस 2 चलेगा 6 का गोड़ा करो 6 एक्स का गोड़ा करो इसके साथ तो जितना हो जाएगा 12 एक्स स्कोर आजाएगा अब 18, 4, 22, 10, 32 x यह हो जाएंगे, 32 x प्लस का 21 बराबर में हो जाएगा 15 और 8, कितने हो जाएंगे, 15, 8, 23 हो जाएंगे, 23, प्लस का कितना दिया गया, 10, आप क्या करेंगे, 23 x है याँपे, याँटा लेते हैं याँपे, कितना हो जाएगा, 22 x में ढटाना है, दिया माइनस के, i-2 x माइनस करने हैं, और यह 10 का माइनस का हो जाएंगे, 10-1 हो जाएगा, उतना हो जाएगा भाई, यह हो जाएगा, x प्लस की फोल्टो, यहाँपे हम घटा लेंगे, 17 पे, 12 में 9 चले जाएंगे, खेमे यहara win minimum का 11 हो जाएगा, क्या निकालना F प्लस G किसके बरावर हो जाएगा क्यों हो जाएगा F2 प्लस G2 F2 जो आपका एक्ष दिया गया है वहाँ एक्षी दिगा 2 रख दीजिए दो X है दो बुडे 2 हो जाएगा प्लस GX यह कितना हो जाएगा GX जाएगा F2 इताहा F2 रख दिए 2F2 कितना हो जाएगा 4 कितना हो जाएगा 4 4 plus 4 plus 2 448 plus 2 2 10 हो जाएगा यह दिऄ ऑफ्षा यहाँ पर correct हो जाएग फिर यहां पर B A दिया गया है, जब हो यहां पर O A का position vector दिया गया है, B का भी position vector दिया गया है, position vector पर हमें निकालना क्या है, B A, B A क्या होता है, बी यह होता है, क्यों हो जाएगा O A minus O B, बाद वाले point का position vector minus पहले वाले point का position vector होता है, O A कितना हो जाएगा, vector A, minus O B कितना हो ज यह पेपर बहुत आसान है तो फुर्फ यह भी सी दिया गया है और हमें यहां पर कॉस्ट ए का वैलू निकालना है हमें क्या करना है यहां पर अब देखेगा यहां पर कॉस्ट ए निकालना है यह पात यहां पर कॉस्ट ए का जो फर्मूला होता है जो क्या होता है ए है न ए व b2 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 b केल्किलियट करेंगे तो कितना आएगा भाई ये आ जाएगा इसे हम क्या करेंगे चौसक आप इसमें घता दीजिए इसमें चौसक घता दोगे 289 मुद्ध 25 बच रहना दोबुड़े दोबुड़े जोड़ो्ड बात बराबर रहे हैं दो बात बेडार है। निकालते हैं, यह हो जाता, C square plus का A square minus का B square बटे 2CA, जो एंगर यहां तो कब हो साइड माइनस की जाली जाएगी, और जो दो यह साइड होंगी, ओ 2CA में वही साइड सेम आते हैं, ठीक, यह आधर है, चलिएगा, question number 14 देखेंगे, question number 14 हमको दिया गया है कि P और R, एक काम को 30 द तीस दिन में करते हैं, तो P plus R, इसका दिन का टाइम लेते हैं, यह लेते हैं टाइम, टीस दिन का, उसके बाद question में चालिया, P और Q, उसी काम को कितने दिन में करते हैं, तो P और Q, उसी काम को 45 दिनों में करते हैं, Q और R जो है, वो मिलके उस काम को करते हैं, साइड दिनों अब आप लीजिए इन तीनों का LC न, इन तीनों का LC न आएगा 180, जितना आएगा 180, अब भाग देखे आप इनकी छंकता निकालें, अब जो फोे 45 दिन में भागो, पैंतालिस न भाग दोगे 180, जितना आएगा, 4, इसकी छंकता है 4, चाठ का भाग दोगे तो 30 इस पी चमता कितनी है 6 आ जाएगी अब हमें क्या करना है P plus, यानि कि सभी को जोड़ो, जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, सभी की चमता है जोड़ना है 2P Q, 2P plus 2Q plus 2R ये आ जाएगा, यानि कि 2 formal ले लो, 2P plus 2 plus R बराबर कितना हो जाएगा साथ काम कर रहे हैं कितनी चमता कितनी है 13, तो P plus Q plus R बराबर कितना हो जाएगा, चमता 13 बटे 2 P plus यानि कि 3 ओं मिलके काम कर रहे हैं तो इनकी जो efficiency वो 13 बटे 2 है, 13 बटे 2 है अच्छा प्रस्ट में हमसे कह रहा, R अकेला उसे कितने दिनों में करे लो, R अकेला है, हम देख लेते हैं कि R के अकेले की efficiency कितनी है, तो R की efficiency निकालने के लिए 13 बटे 2 में माइनस कर दो कि P plus Q की efficiency चमता कितनी है, 4 है, यह हो जाएगा माइनस का 4 घठाद होगे, 8 हो जाएगा, यानि कि 5 बटे 2, R की जो चमता है वो कितनी है, 5 बटे 2 है, तो अब निकाल देते हैं, समय, कितना टाइम लगेगा, हमारे पास unit कितने है, 180 unit है, और efficiency इसकी कितनी है, 5 बटे 2 से भाग द total unit में R की ठमता से भाग देते, तो कितना आ जाएगा यह, 180 बटा 5 और यह गुड़े 2 हो जाएगा, इसे हम क्या गरेंगे, काड देंगे, कितना हो जाएगा, 5, 3, 15, 5, 7, 30, 36 गुनी 72 देज ना, कितना आ जाएगा, 72 देज आ जाएगा, कौन का अपन दिय जाएगा, 2 आपन देखे लेगा, एक उंदा क्वेस्टन, जहतरीन क्वेस्टन, देखे यहां पर कोशिपर सही है, कि यह इस तरह है कि y2 इस पर सी हों के समीचर, एक यह है, एक यह है, अब देखिए, बात यहां पर इस जो पॉइंट रहा होगा, y प्लस b लिखा है, y मैनस y1 होता है, यानि क इस जगह पर मैनस का दीर आओगा, और x की जगह पर यहां पर देखो, मैनस का A रहा होगा, यानि कि यह जो पॉइंट होगा, जहां से इस पॉइंट रहा है, नीची गई है, वो गर्व पहले बना लेते हैं, वालिक यह हमारे पास एक गर्व उनाओगा, तरक इस गर्व प कहां से, यहां से, एक पॉइंट है आपे, उत्पस रेक आए, पीची ज़िए, उत्पस रेक आए, तरक इस पॉइंट है, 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 कोई दि यहां पे लिखे आप x1, y1 और यहां पे एक पॉइंट लिखे एक स्टू वाइटू, y2, x1, y1, x2, y2 तो दो पॉइंट हो गए जहां पे इस पर्च रेखा को यह इस पर्च कर रहे हैं कि तब से पहले हम क्या करें x1, y1, y1 यहांरी x1 से होकर जाने में वाली इस रेखा y2, y4acht4, y2 is 4, x1, x1, x plus x1. इसे क्या करिए आप एक प्वेशन बन मानने की यह हो गया हमारा एक इस परसी का सम्नी करण हो गया y square of 4x की इस परसी का सम्नी करण जो पहां से जाती है x1 by 1 जिस वाले points हो के जा रही है है ना अब यहां पर आप क्या करो इसे y बराबर निकाल लीजी y बराबर कितना आजाएगा 2a x बटे y1 plus कितना हो जाएगा x1 2a x1 divided by y1 हो जाएगा कितना हो जाएगा y1 जाएगा यह तो यह 2a x हो गया और यह हो गया 2a x1 बटे में y y अब हमें क्या करना है compare कर देना है यहां पर 2a x से compare करो x से गुढ़ांगा compare करें प्रवड़ता कितनी आ जाएगी इसकी प्रवड़ य बराबर mx प्लस c से करिए m1 बराबर कितना आ जाएगा जो ए बच्टे में y1 और इसी प्रकार जब यह x2 y2 से होकर जाएगी तो m2 बराबर कितना आ जाएगा m2 बराबर आ जाएगा 2 a बच्टे y2 चपरस्न में निकालना क्या है दोनों प्र प्रवड़ताओं का गुधन फल निकाला है यह जोग फल भी निकाला घृष्टे है हम पहले गुड़न फन लिखा लेंगे दोनों का तो कितना आ जाएगा भाई यहां पर कर लें तो इसके फैंसे एंवाट एंटू बराबर कि टू ए बड़े यई यई यहो जाएगा और इसक्वाई बड़े बड़े आप आ यप बड़े पर्वाईटी उट लाज भी निज़ेंगे और भूज के लाएंगे उन देख टेख एक्सक्राइब यवन जो है यह दोनों पर्वले पर फिर्म पर् यानि कहने को मत्तब यह है वाइवन स्क्वायर इस्वार्टू हो जाएगा 4 A X 1 जब यहां से जाएगा और य स्क्वायर पराबर हो जाएगा 4 A X 2 यह हो जाएगा अब देखेगा जो हमारी यहां से पास हो रही है जैसे आप पास करवात हो c Lejan माइनस का बी y1 इक्वल 2 यहापर कितना हो जाएगा माइनस का हो जाएगा 2a2 X के जगह पर रखना है y के जगह पर रखना है minus का बी यह प्लस का हो जाएगा 2ax1 यह हो गया अब हमें क्या करना है जहां पर पूरा सा काम कर लेना है 2a2 की value क्या करना है रख लेना है 2a2 की value रख लेना है value रखेंगे 2ax1 की value यहां से निकालो जो को यहां से अगर 2ax1 निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा y12 बट्टे 2 y12 बट्टे 2 इसकी जगह पर क्या रखा जा सकता है यह minus का है b y1 is equal to minus का 2a2 2a2 इसकी जगह पर क्या रख सकते है plus का रख सकते है y12 y1 y1 y12 बट्टे मिदे इतना 2 अब आप ले लेजे 2 lcm जैसे ही हम 2 lcm लेंगे तो यह equation convert हो के आ जाएगा इतना y1 square is equal to y1 square इसको अपनी करप ले लेजे plus में जबख़ए minus का b है b से मट्टू से multiply होगा कितना हो जाएगा plus 2b y1 minus का 4a square is equal to 0 अब देखेंगे यह एक दुधाग समी करण बन गया है अमना इसके मूल मानके चल रहे है कि y1 और y2 जो मूल दोनों मूलों का current fall y1 y2 होगा वो कितना हो जाएगा c by a कितना हो जाएगा minus का 4a square बटे 1 4a square बटे 1 यानि कि अब यहाँ पे हमें जिसकी ज़वनत की वो मिल्सिता है देखेंगे यहाँ पे दिया गया है 4a square बटे इसकी value कितनी आ गई minus का 4a square minus का 4a square दोनों पेंसेंगे minus का 1 यानि कि M1 M2 जो है किसके बराबर हो गया minus के 1 के बराबर हो गया कौन्स option सही होगा यहाँ पे वी वाला option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा कुछ नहीं करना पहले हम इसकी परसिता सभी गण बना लेंगे फिर M1 M2 निकाल लेंगे M1 M2 को multiply करके देख लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि फोरे इसकर बच्टे Y1 Y2 मत्तब Y1 Y2 कहां से आएगे Y1 Y2 बोलाने के लिए हम इसका करना होगा इस रेखा के परवले कर परवले दिया गया वहां पर पास करवाना होगा और फिर M1 M1 M2 को रख देंगे जो हमने इसका समीकरण एग बनाई है आगे चलिए आगे चलिए Q16 Q16 ने दिया गया है सांदार पुष्टे जापी अच्छा प्रश्ट प्रश्ट करा एक प्रशेत का छेती स्तल पे परास जो परास है यानि कि इसकी जो रेंज है रेंज महत्तम उजाई का तीन गुना है तो H दिया गया उसका कितना है तीन गुना है 3 टाइमस है तो क्या करेंगा हम इसका 3 टाइमस कर लेते हैं अब मैं पता है कि यो 1 होता है Q2 sin 2 θ πटे में g बराबर d इने 2 H क्या होता है Q2 और sin 2 θ 1 2g आप क्या कहरो कड रहा हुं कर दिजे को अ definisome के इसागी बढ़ रहा है じ को d से कर दिती çण को μी इस्क्वेर को 4u से का दिजे अब बहुत सबस्वीड की जब यहां पर आप कप्लेट करेंगे तो किधर हम क्या करेंगे SIN को finished रख दिजे फ़र्मूला यह कितना हो जाएगा ? 2 sin theta cos theta is equal to 3 बटे 2 into यह है sin square theta, तो एक sin theta शुकर जाएगा, theta पर आपड जीरो आएगा तो 0 पर तो पर प्रषय पड़ हुआ नहीं है, तो हम, sin theta को हमालेने जोकर सिदा काथी रीजी, कोई दिक्तर निया, अब इधर एक sin theta बचा और इधर cos theta को बटे में ले जाओ, इधर आ जाएगा 2 दूनी 4 बटे 3 और sin theta बटे cos theta क्या हो जाएगा भाई, यह हो जाएगा 10 theta, 10 theta बराबर कितना आ गया, 4 बटे 3, और हमसे प्रस्ति में पूछा गया है time of flight, यानि कि उद्दे अन्काल क्या होगा, अ theta मिल जाए, sin theta होगी, जो फुछ 10 theta बराबर कितना दिया गया है, 10 theta बराबर 4 बटे 3 दिया गया है, यह क्या होता है, लंब बटे आधार, यानि कि perpendicular by base, यानि कि परपेंदिखुलर 4 है, base कितना है, 3 है, तो इतमें 4 बटे कितना हो जाएगा, 5, है ना, है लंब बटे 4, यानि पर्पेंटिकूलर बाई, आईपोटेनस पर्पेंटिकूलर किसना है, 4 और 3 किसना है, 5 जाना, साइन फीता का मन किसना आगे है, 4 बटे 5, तो यू, यह हो जाएगा, 4 बटे 5, तो झीद, चार दुनी आगे, 8, 8-उ बटा में 5, जी, 8-उ बटा में 5, यह है बाई, तब यहां म प्रसिशन के 17 में हमें दिया गया है कि एक विशन दीगे यह पहले तो एक विशन के रूट दिया गया थाथ एक्स स्क्वेर माइनस का 27 एक्स प्लस का 15 बरावर 0 इसके दो मून है एक है टैन अलफा वाई तो दूसरा टैन बीका वाई ती पहले हम निकाल लेते हैं यहां पे बूलो का योग बूलो का योग कल कितना हो गया 10 अलफा वाई तो प्लस 10 वीटा वाई तो ब्रावर जितना हो जाएगा 15 वाई या अब हमें निकालना है सबसे पहले आप देखें हम बढ़ कहा रहे हैं हमें पता है यह निकाल क्यों रहें यह झों पता होना जाहीं अ हम जिस रास्ते पे जा रहे हैं यह जा रहे हैं लेकिश mentor अगाया अगर हम इसको 10 के तरुम में convert करना चाहें तो 1 माइनस कुतना हो जाएगा 10 स्क्वेर अलफा प्लस धीटा बाई 2 जाना divided by 1 प्लस होता नहीं है पॉस्ट 2 धीटा बराबर 1 माइनस 10 स्क्वेर धीटा बटे 1 प्लस 10 स्क्वेर धीटा बाई 2 चलिएगा अब हमें क्या करना है यहां पर यह वैलू निकालने के लिए हमें क्या थीए 10 अलफा प्लस बीटा बाई 2 यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 10 अलफा बाई 2 10 अलफा बाई 2 प्लस 10 बीटा बाई 2 divided by 1 माइनस 10 α Y2 10 β 2 10 α Y2 10 β 2 10 α Y2 10 β 2 की जो value दी गई है तो चर्दी कि 27 बटे 8 गजो value रहने की यह दी कि 27 बटे 8 divided by 1 minus 10 α Y2 10 β 2 की value है 15 बटे 8 calculate करते हैं यह है 26 बटे 8 divided by यह कितना आ जाएगा भई यह आ जाएगा माइनस का साथ बते आठ माइनस का साथ बता में आठ से आठ काटो यह आ जाएगा माइनस का 26 बता साथ इसका वैलू कितना आ गया माइनस का 26 बता साथ और यह वैलू हमें क्या करना अब यहां रग दिए माइनस का 26 बता साथ है तो स स्क्वाइर लगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा माइनस सीधा सीधा इंतर जाम रखतो बन माइनस 26 का स्क्वाइर कितना होता है 676 बटा में 49 divided by 1 प्लस इतना हो जाएगा 679 बटा में 49 बटे में 49 चोड़ देंगे उसके और यह हो जाएगा स्क्राइण प्लस 268 कट गया दोनुद अब एड करेंगे तो कितना आईगा जटा लेंगे यह 679 बटा लेंगे एगे माइनस का 679 हो जाएगा और इन्हें एड करेंगे तो यह साथ तो 25 हो जाएगा कौन सा अपरती हो जाएगा ड्यू ऑप्शन यह परेक्शन हो जाएगा यहां फेले वाले को बनाया को कितना आगा याँ पे यवालेद्न की नहीं यहां इसका किसे नहीं होता है इसका detriminated यह बचेगा अपर देखेगा और अंदर हमारे पास जा बचेगा अंदर बचेगा क्या बच्छा B plus C यह cross में बदल जाएगा cross में बदल जाएगा और यह स्था हो जाएगा vector A plus vector B plus vector C ठीक है अब पहले क्या करो B का multiply करो सब इसके साथ यह हो जाएगा vector A तो आप रहें दीचे B का multiply करोगे तो कितना आजाएगा बच्छा बच्छा लेक्टर नहीं बराव देखो B cross B zero हो जाएगा 0 हो जाएगा B cross C हो जाएगा B cross C करो फिर क्या हो जाएगा C का multiply करो जाएगा D cross A अब देखो C cross B होगा दो माइनस कर लेते हैं सीधा B cross C दीक लेकिए सीधा देखो c cross c 0 हो जाए b cross c और b cross c दोनों plus और minus के हैं cancel हो जाए अब देखेगा यहाँ पर बच्छा हमारे पास vector a dot b cross a plus b cross a अब फिर से इसको उसी form में लिख दीजिए इतना आजाएगा a और ये b और ये a plus जाएगा a c a अब देखें कोई भी vector आगा same same हो जाएगा तो पूरा box ही 0 हो जाता है ये भी 0 हो गया प्रस ये भी 0 हो जाएगा 0 हो जाएगा बहुत आपस ही हो जाएगा a option correct हो जाएगा 19 देखिएगा 19 में क्या करा है ओकल समी करण दिया गया हमे d square y dx2 minus y is equal to 0 यानि कि ये क्या बन गया d square minus 1 is equal to 0 यानि कि ये d is equal to कितना आजाएगा plus minus 1 और इसका solution क्या होता है इसका solution होता है y is equal to c1 e to power x plus c2 e to power minus 1 तो कह रहा है कि ये किस प्रकार का solution है डिफ्रेंस से जो जो प्रकार का solution है ये है is equal to 0 जो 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 जाएगा इसके बाद चलेंगे 20 question number 20 question number 20 में कह रहा है हमसे कि उस ब्रित्य केतरिज्जा जिसमें kendry code इसका मब 45 आप चुकिया लेंथ निकालेंगे न तो angle को हम pi में कलवाट कर लेंगी छी theta दिया है Χीटा बरापड़ कितना दीया है 45 Go 45 को radian में करवच से लेगा तो 5y4 जाए कितना हो जाएगा 5y4 चाप तो कितना है चाप आप जाएगा र को बराबर होगा L इफोटू होगा r into θạp r क्या होती है रेडियस होती होगा उस सरकल की चाप कितना दिया गया एक सो बतिस सेंटिमीटर, वान हंग्डट शक्टी टू, आर निकालना है, धीटा कितना है, पाई बाई पोर, अब देखें, पाई कमान एक सुमत रखेगा, यहां पर में लेंथ निकालनी है, जो लंबा ही निकालते हैं, तो पाई कमान पाई बज़े स इसे कमान पाई कितना हो जाएगा, बाईस बत्वे साथ और यह चार पहले से, काटे इसे, जियारा दुनी बाईस, जियारा हम यह जियारा दुनी बाईस, जो से काटो, जो शक्ता 12 हो जाएगा, से बराबर आजाएगे गतना, आर बते 28, यह दा अच्छन अड़्टानीस ही कितना हो जाएगा भाई सब्सक्राइगा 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 करेक्ट हो जाएगा 21 यहाँ पर हमसे यह कह रहा है कि TQR तो भुजाएं दी गई है अब बताईगे P Q और R डॉट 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 किसमें A P में अच्छा यह A P में होगे तो 2 Q बराबन P प्लस R होगा कि होगा बिल्कुल होगा यह हमारे काम आने वाला है इसे हम रख लेंगे अभी एक तरफ दबाती चुप्चा फिर हमें value निकालने हो किसकी Cot divided to Cot R by T कितना हो जाएगा? रूट में लगता को इसका फार्मूला, हाप एंगल का फार्मूला, Cot का कितना हो जाएगा? ऊपर होता है Cos to S into S minus P divided by इसके अलावा जो होगी साइन में क्या होती? जो एंगल होगा उसके साइट को छोड़ दो, पी के बाद ए Q हो जाएगा माइनस का Q और यह हो जाएगा माइनस का Q और तो जबाद आर माइनस का R अब आपको इस पार्मूला बताईगे तो देखेंगे अगर हमें कभी भी साइन A by 2 निकालना है तो यह क्या होगा? रूट में हो जाएगा कितना? जो एंगल होगा वो छोड़ देगी S minus B, S minus C बटे में यह दोनों साइट DC हो जाती है अगर हमें निकालना है क्या? कॉश A by 2 इसमें वही साइट रहेगी जो देखेंगे अगर 10 A by 2 फर्मूला है तो कितना हो जाएगा? साइन बटे को आफ हो जाएगा यानि कि रूट में साइन कितना दिया गया? साइन ए कितना होता है? S minus D और S minus C देखो BC BC दोनों से कर जाएगे divided by S minus D, S into S minus A यह हो जाता है फर्मूला, देखें इन तो, अब POT आ रहा गया POT में POTS उपर होता है S into S minus R divided by R के लावा कितना हो गया? S minus का P और S minus का Q अब cancel करें S minus P यहाँ, S minus P यहाँ S minus P, S minus R यहाँ, S minus R यहाँ अब root करेंगे Under root यह कितना हो जाएगा? S square बटे S minus P का whole square हो जाएगा अब कितना हो जाएगा? उपर हो जाएगा, वर्मूल ले लिएगे वर्मूल लेंगे, तो S square का वर्मूल स्क्वार रूप क्या होगा? S हो जाएगा और इसका S minus Q हो जाएगा हम चाहते हैं कि दोनों और आप multiply कर दो से इससे, दो से multiply कर दोनों बतला कि उपर भी और नीचे भी यह हो जाएगा प्लस 2 प्लस R सेम यहाँ भी रखेंगे P प्लस 2 प्लस R minus का 2Q अच्छा यहाँ पर कितना हो जाएगा भाई? P प्लस R बदाबर 2 की रख, 2Q रखना है तो P प्लस R की जगा पर 2-2 रखोगे 2Q और Q पहले से कितना हो जाएगा? 3Q बटे P प्लस 2 है मैं का P प्लस R की जगा पर कितना रखना? P प्लस R की जगा पर रखना है 2Q यहाँ पर कितना बचेगा? 1-2 बचेगा जगो Q minus का 2Q minus का 2 यह बच्छा और इसकी जगा पर 2 का Q रख रहे हो 3Q बच्छे 1Q बच्छा Q से Q पेंसिल करती जाएगा परावर उसे से आजाए 3 आजाए 1Q बच्छे 1Q बच्छे Q बच्छे नमर देतीगा 22 22 परस्ट भी अच्छा परस्ट है हमसे परस्ट में यह कहा गया है कि जो लीप वर्स परस्ट देखे लीप वर्स जो होता है आपको पता है कि जिस यह 29 की परती पर्वृ यह लीप यह हो जाता है कितना हो जाता है वे लीप 야 हो जाता है लीप यह में कितने दिन होते हैं वैसे नॉर्मली 385 दिन होतीए लीप यह ना कितने होते है 365 ल면 sos sicher तो किरकंटенно हो जाता है कि शुम भावना है अच्छाओ कि 52 तो आल्रेडी हो जाएंगे, 364 दिन में किस्ने होगी, 52 बन जाएंगे, 52 सुपरवार तो हो जाएंगे, लेकिन बचे आप हमारे पास 34, 374 बचे दो दिन, अब वो दो दिन क्या हो सकते हैं ये डिपेंडिक करेगा, तो दो दिन तो बच रहे हैं हमारे पास, वो हो सकता है, क्या हो जाएं, Sunday, Monday हो जाएं, हो सकता है, कि वो Monday, Tuesday हो जाएं, या ये हो सकता है, Tuesday और Wednesday हो जाएं, या हो सकता है, Wednesday और वो क्या हो जाएं, Thursday हो जाएं, या हो सकता है, कि वो Thursday और Friday हो जाएं, या फिर तो हो सकता है, कि वो Friday और Saturday हो जाएं, या फिर तो हो सकता है, कि वो Friday और Saturday ह और Sunday और, Sunday और, क्या हो जाए, Sunday और, हमसे क्या करा है, तिरुपन Friday, 23 Friday, वो दो दिन कहां कहां देखो, टोटल पर सिपी हमारे पास कितनी बच रही, बन रही है, एनस कितना बन रहा है, साथ, और एनस कितना बन रहा है, जब कहां कहां पर Friday आया है, कितना कहां पर Friday आया है, एक यहां पर Friday आया, एक यहां पर Friday आया है, दो बार Friday आया है, प्राइकता क्या हो जाएगी ना वारी, वोबिल्टी आपकी तुपी हो जाएगी, एनी बटे एने दो बटा साथ हो जाएगी, लीप यहर में पूछेगा कभी भी, किरपन रभी वार, किरपन शुक्र वार दिन पर सोम वार, कुछ भी पूछले, कोई भी दिन पूछले, तो आपको दो बटे साथ रगना है, और नॉर्मल यहर में एक बटे साथ हो जाएगी, यहाद रखना, यहाँ पर 23 में दिया गया है दो फॉष्टें दी गई हैं, और हमें करना क्या है, कि कह रहा है कि, एक का एक उभैनिस, माल लेती है, वाल लेती है अबहनिस मोल माल लेती है दोनों का जो अबहनीस मोल कितना है, HIV तो HIV से भी satisfaction करेगा और HIV से भी satisfaction करेगा आप दोनों को जा देभी Satisfy India fixes Satisfy करवाती है जहाँ A ब्लबाक व्हें करतें Al छोलिज़ दूसरी वाली equation कितनी हो जाएगी, दूसरी वाली equation लेक्ते ही लगा, जो हो जाएगा, a dash alpha square plus e dash alpha plus c dash equal to 0, हम एक प्रूब करना है, कौन सा प्रजिबंद सही होगा, देखेगा, आराम से करेंगे, ये लखो, alpha square यहां पर रखो, बराबर माइनस का alpha रखो, बराबर में रखी के, अचर पद जो भी रखा गया है, a को पदे होता है, हम क्या करेंगे, अब हम a square वाले पदों को छोड़ देंगे, इनका इनका multiply करेंगी, b और c का multiply, b और c dash, तो कितना जाएगा, b c dash minus b dash c, जाना, ये वाला multiply करेंगे, b dash c हो गया, अब देखेंगे, फिर से क्या करना है हमें, अब इसके नीचे आगए, हमें b वाले को इसे more धग लेना है, इसे धग लेना है, अब a और c dash, ये a c dash, a c dash minus, ये इसका multiply लाई, इनके दोनों का multiply लाई, a dash, कितना हो जाएगा ये, minus तो already दिया गया है, minus होता है, ये plus का बन जाएगा, कि माइनस तो already दिया गया है, है ना, माइनस ना दिया गया, minus को हमसे क्ल्कुलेट के गया, यहाँ अब अब लिट जाएगा, तो ये minus ही रहाएगा, तो a c dash, और हो जाएगा, a dash, c, है ना, a dash, बटे में आगया, इसके पास से लिए आओ, इसके पास से लि अब लेंगे, फिर क्या हो जाएगा, a b dash, a b dash minus a dash b, अब देखे ला, आसाने के साथ, विल्कुल आसान, कुछ भी आ, ना मुम्किन नहीं, है ना, multiply करना है, हम क्या करेंगे, यहाँ पर minus का multiply एक पर कर लेना क्या है, यह हो जाएगा, अलपा इसको है, बटे, b c dash minus का b dash c, equal to, अगर आप multiply करोगे, यह आ जाएगा, अलपा के बटे, a dash c minus a c dash, a dash c minus का c dash, बराबर में आ जाएगा, 1 by a b dash minus a b a dash, यह हो जाएगा, अब यहाँ से हम निकालने क्या, इन दोनों, इन दोनों रेशोर्स के आप alpha निकला लोगे, यह यह ratio first है, यह ratio second है, और यह ratio third है, अब इन दोनों से निकाल रहे हैं, alpha, alpha पराबर कितना हो जाएगा, इन दोनों रेशोर्स के alpha यह वह उपर जाएगा, जाएगा, a dash c minus का e c dash बते में आ जाएगा, a b dash minus का b 8 यह हो गया, चले, इसके बाद, इसी तरह से alpha square पराबर कितना हो जाएगा, जाएगा, क्या से आजाएगा, अगर हम first और third वाला ratio जाएगा, तो alpha square पराबर आजाएगा, इतना, यह हो जाएगा, b c dash minus b dash c divided by k b dash minus b a dash, अग्ये वाला alpha कि मैं भी हम पूट कर दीगी, कितना हो जाएगा, a dash c minus a c dash बटे, a b dash minus b a dash, इसका b square हो जाएगा और इसका b square हो जाएगा, इसको जुट कितना है, b dash minus b dash c, बसे इस पर स्वेगार आपको हल नहीं करना है, याद रखना अगर आता है, अगर आता है तो आपको याद रखना है, अब जब को यहां पर यह दो पावर हैं इसके पावर कट जाएगा इसका क्वास पॉटिटिकेशन हो जाएगा और यह A-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C बिल्कु करेक्ट हो जाएगा ठीके चल्ए अच्छा पॉस नमबर 24 देखेगा 24 तुझे कहरा है आपको एक त्रिभुद A-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C- मैं आपको हैं एक पर हल करना नहीं शुखाऊंगा आपको इस्टेट्पिट याद रहना चाहिए चाहिए हैं आपको एक तट्ड़ करने में पुच्छी नहीं यह 90 दिग्री हो जाएगा ति यह क्या हो जाएगा यह जै की 90 दिग्री का क्या देदिया ? एंगल बन गया अप गोलों को जोड़ दीजिएगा बिदी बराबर सीडी है क्योंकि मद्द बिंदू है तो यह आजाएगा 2 कोई निश्चित बढ़ना को प्रगति और त्रिप्ति द्वारा हल किया जाने की प्राइक्ता नहीं दी गई है और ना हल करने की प्राइक्ता कितनी हो जाएगी कोमदा प्रगति आने ठर्गति प्राइक्ता कोई इस प्राइक्ता कोई प्राइक्ता नहीं प्राइक्ता कितनी होजाती hey उनके प्रोडेक्ट के एक पॉल हो जाती है, यानि कि ना तो त्रप्ती के द्वारा हल होने की प्राइकता और ना प्रगती के द्वारा, वो कितनी हो जाएगी भाई, एक बटे, दो गुड़े, दो बटा तीन, जाना, दोनों क्या सुतंद्र घटना आएगा, तो कितना आजा कौन सा अप्सिन हो जाएगा, सीओं आप्सिन करेक्टर तू न ठकेगा कभी, तू न रुकेगा कभी, तू न मुलेगा कभी, कर सपत, कर सपत, कर सपत, अगनिपत, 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 यूपी TGT-PGT के अगनिपत बैच पे, मैं उदय सिंग, आप सभी का हाथ का question paper जिसमें question number 26 से 50 तक्य प्रश्णों को हम लोग swallow करें question number 26 आपके सामने है कह रहा है कि एक परवले की हमें फोकी दी गई है वो focus दिया गया minus का 8 comma minus का 2 और directus दी गई है यानि कि नियता दी गई है y is equal to 2x minus 9 तो कह रहा है उस परवले का समी करड़ ग्याती जी है हम क्या करेंगे हमने यहां पर फोकी को मान लिया है यह हमारी फोकी S है और S का दिया गया है हमें S S दिया गया है किपना minus का 8 comma minus का 2 और हमने एक point परवले पर ले लिया है P जिसके coordinate है x comma y और इस point P से इस नियता पर number डाल दिया गया है नियता हमारी है 2x यह line जो है यह नियता है 2x minus y minus 9 is equal to 0 हमने क्या किया यह भी लिखा हुआ था y is equal to 2x minus 9 y को इधर ले लिया 2x minus y minus 9 is equal to 0 हो गया अब हमें निकालना है इस परवले का समी करड़ और परवले का समी करड़ परवले की भाशा क्या कहती है ps बराबर होगा e pm है ना क्या होगा ps बराबर होगा e pm यह क्या होती है eccentricity होती है इसकी यानि कि ps और pm दोनो equal होते हैं चुछ कि क्या होता इसकी जो eccentricity होती होती है 1 होती है ना यानि कि ps और pm यहाँ पर क्या है दोनों equal है यानि कि हम सीधा ले ले लेते हैं यहाँ पर क्या ps बराबर epm ps बराबर pm हो गये परवले की परिभासा से लिए ले लिए अब देखेगा ps कितना हो जाएगा distance between two points यहाँ पर लगा दीजिए ps1 क्या करना है हमें distance between two points लगाना दो बिंदों के वीच की दूरी का formula लगाना वो क्या होता है under root x2 minus x1 यानि कि हो जाएगा x plus a whole square plus y2 minus y1 whole square यानि कि y plus 2 का whole square is equal to pm pm मतलब की क्या हो जाएगा x, y से 2x minus y minus 9 is equal to 0 पर डाले गया perpendicular की लेंच कितनी हो जाएगी है 2x minus y minus 9 divided by under root 2 का square 4 plus 1 अब क्या करेंगे दोनों तरफ square कर देंगे दोनों तरफ क्या करेंगे square कर देंगे इसे चुप चाप वही रहने ड़िए x plus a whole square plus हमारे पास अब यहां से आगे बढ़ने का दो रास्ते हैं एक को हम x square y square और constant term को मिला ले और दूसरा क्या हो जाएगा दूसरा तरीका यह है कि हम इसे पूरा open करेंगे अब चुकि एक्जाम में हम करने जा रहे हैं तो हमारा एक smart way होना चाहिए एक smart way होना चाहिए काम करने का smart सा तरीका होना चाहिए parts multiply हो जाएगा root pipe है work करेंगे both sides तो five बचेएगा multiply कर लिए अच्छा अब हम क्या करें वही smart सा तरीका इस्तिमाल करने जा रहे है पहले हम क्या करेंगे गोलां को मिला लो या पहले आपकर लो पहले constant में डा लेती है यह कि जो अचर पाद दिया गया है जिसके साथ x और y नहीं है पहले हम हो वह मिलाना है देखते हैं मिला के देखिए कि сюда पे कितना आजाएगा इस पदमें हम बात करें आट का स्क्वैर आएगा, 64 आएगा और इसमें बात करें तो 4 आएगा, डोटलमपांच का गुड़ा है यह यहां पे 5 हो जाएगा और यह 64 आजाएगा और यह 4 हो जाएगा अच्छा इधर क्या हो जाएगा भाई constant में? सिर्फ 9 आ जाएगा है इस गड़ीश में प्रूटी सब प्सीश गड़ाइगा एक्यासी हो जाएगा अच्छा ये कितना हो जाएगा 5 गुले 68 हो जाएगा और माइनस का 81 हो जाएगा पांज बूले 68 करेंगा गट पन चालिस की 0, 6, 35, 34, 34, 34 में 81 गट आ देगी तो कि इतना आ जाएगा यह 269 प्लस के आएगे मतलब कि यहाँ पर पहला आप्शन नहीं होगा दूसरा आप्शन नहीं होगा अब करते हैं हम गुडानकों के है न गुडानक कि इतना हो जाएगा 5x2 और इधर बात करें तो इधर x2 गुडान कितना आएगा 4x2 हो जाएगा 2x का इसकोर कितना हो जाएगा 4x2 गोनों को घटा दीजेगा x2 आ जाएगा यह ना यानि कि सिर्फ x2 वाला टम बचेगा ऐसा कौन से देख़ए 4x2 यह वाला नहीं होगा तो ABC की भुजाओं ABC और CA के अनुदिश लगे हुई यहाँ पर हमने लगा दिया है AB में P है और BC भुजा पर 2P लगा हुआ है और CA भुजा पर 3P लगा हुआ है अब देखिए चो कि एक ऐसा त्रिफुज है यह एक शम बाहुत रिफुज है एक्क्यूलेटरल ट्राइंगल है और हमें पता है कि एक्यूलेटरल ट्राइंगल का जो इच एंगल होता है इंटीरियर एंगल कृतना होता है 60 डिगरी का होता है देखो यह P AB यहाँ तक है आगे भी यहाँ भी पी ही है और यह क्या है 2P है तो P और 2P के बीच में कितने का अंगल बन रहा है 120 है ना कितने का यहां आप हमने रख लिया है x के साथ यह p है यह 2p है और 3p है यह P से कितना बना रहा है फी और 2p के बीच के अंगल वण टॉंटी आपके सामने हैं यह रखा हुआ 120 है ना इसके बाद फिर क्या करा है कि 2p और 3p के बीच के dauern konnte कितना होगा तो ये कहां से बना रहा है 2P और 3P के बीच का 320 है तो हम अगर X-axis से लेना चाहेंगे तो कितना आ जाएगा 120 प्लस 120, 240 यानि कि अब हमें पता चल चुका है कि X-axis से जो P बना रहा है वो 0 बना रहा है और 2P जो बना रहा है 120 बना रहा है और कितना angle तो ये हो जाएगा cos 0 plus फिर कितना दिया गया है 2p दिया गया है और कितना हो जाएगा ये cos 120 है ना x-axis से 2p कितना बना रहा है 120 का plus 3p और x-axis से 3p कितना बना रहा है देखो यहां से 240 तो ये cos 240 अब एक काम करें काल्कुलेट करो cos 0 की value 1 होती, plus का 1 हो जाएगा, है न, P बन जाएगे, plus 2 गुड़े 2P है, और 120, cos 120 की value होती, minus का 1 बटा 2, इस 2 से 2 काट देंगे, चलेगा, plus 3P, और ये कितना हो जाएगा, into, ये भी हो जाएगा, minus का 1 बटा 2, calculate करेंगे, ये कितना हो जाएगा, P, minus P, minus का 3 बटा 2P, P से P, cancel कर दीजे, ये आजाएगा, minus का 3 बटा 2P, minus का 3 बटे 2P, X आ गया, है न, Y निकाल दीजे, Y भी सेम निकालना होगा, ये कितना हो जाएगा, P, ये, वह साइन हो जाता है, उर्धुआदर घटक में क्या होता है, शाइन हो जाता है, ये 36 घटक था, और इसे क्या बोलते हैं, हम लो, उर्धुआदर घटक बोलते हैं, है न, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, P, शाइन 0, P, साइन 0, प्लस, 2P, शाइन 120, प्लस, 3P, शाइन 240, है न, अच्छा, साइन 0 की वैलू तो 0 हो गया, ये पूरा 0 हो गया, प्लस, 2P, साइन 120, साइन 120 की वैलू होती है, अंड अंडर रूट 3 बटे 2 हो जाएगी, तो ये 2P हो जाएगे, और ये हो जाएगा, अंडर रूट 3 बटा 2, प्लस, ये कितना हो जाएगा, 3P हो जाएगा, और इसकी वैलू होती है, माइनस का, अंडर रूट 3 बटा 2, माइनस का, अंडर रूट 3 बटा 2, निकाल लीजेगा, आ 3 under root 3 बटा 2P LCM लेंगे 2 under root 3P minus 3 under root 3P फिर under root 3P तो घल्टाने पी कितना बने बचेगा minus का under root 3 बटा 2P अब हमें क्या निकालना है हमें निकालना है परिडामी भल का परिमाण तो क्या होता है R is equal to होता है root x square plus y square यानि कि 36 घटक और 12 घटक के स्कोयर कर दीजे भाई ये कितना हो जाएगा रूट में आ जाएगा कितना हो जाएगा रूट में ये आ जाएगा माइनस का 3 बटा 2 इनका करेंगे 3 बटा 2 P का स्कोयर आ जाएगा प्लस कितना जाएगा माइनस का अंडर रूट 3 बटा 2 P का स्कुर ये कितना हो जाएगा भाई अब ये हो जाएगा रूट के अंदर हो जाएगा हमारा ये हो जाएगा 9P स्कुर बाई 4 9P स्कुर बाई 4 प्लस ये कितना हो जाएगा 3P स्कुर बाई 4 calculate करेंगे नौ तीन कितने होते हैं बारह पी स्क्वाइर बाई फोर काड़ दीजिए तीन बच्च आएगा यहां पर क्या बच जाएगा तीन पी स्क्वाइर और यह लगेगा रूट तो पी आ जाएगा बाहर पी अंडर रूट तीन कितना होगा पी अंडर रूट तीन होगा और कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा यहां पर ए ओप्षन करेक्ट हो जाएगा चलेगा चलेंगे इसके बाद हम लोग नेस्ट कॉर्शन नमर टूटी सेवर के साथ पाई कर मिला सकते हैं बाती ओप्षन अलग हो गया है तो हमें टाइम बेस्ट करने की ज़रूबत नहीं है चलेगा टूटी सेवर के गाईएगा प्षन नमर टूटी सेवर में करा है कि यह कुछ डेटा दिया गया है इसकी हमें मीडियन निकाल लेंगे बहुत ही आसानी के स तो बढ़ते कर दूट अलगले लिखने लिख ही अर उसके बाद डेटा सबसे 2020 में होता है वही क्या होता है? मीडियन होता है यहांणों तो दो कंडिशन पर डिपंड करेगा अगास यहांने हम लिखना नहीं हम लिखना शुरू करते है dataset Depend inhib 1 प्षाप देखना संकी बढ़ 32 से बड़ी कौन सी है, 37 है, 37 के बाद कौन है, 39 है, 39 के बाद है, 40 तो है नहीं, ठीक है 41 भी नहीं है, 42 है, 42 है, 43 है, 43 के बाद 45 है, 46 है, अलब बस अभी होगे, 4 और 5 और 9, यहां पर भी कितने हैं, अब देखेगा, वैसे तो 9 है, यानि कि number of time क्या है, 10 by 2, 10 plus 1 by 2 तुरंट कर देते हैं, 9 दिये गए हैं, तो कितना हो जाएगा, 9 plus 1 by 2, यानि कि 5, कितना हो जाएगा, 5, 5 होगा, तो ही क्या होगा, इसकी median होगी, और simple भी था, इधर चार इधर अटा देते, चार इधर अटा देते, तो भीच में बद जाता, यहीं हो इसकी median हो जा जाएगी, चलिएगा इसके बाद देखां कि question number 28, एक बहतरीन question है, यहाँ पर दिया गया है कि अवक्र इतना और इतना, वो बिंदू पर इस पर्स करता है, तो P बिंदू होगा, अब ऐसा point उफा लीजिए, जो दोनों को satisfied करें, इसे भी satisfied करें, इसे भी satisfied करें, तो मुझे देख ले रहा है, मुझे लग रहा है कि अगर इसके जिगफ ए रखा जाए, तो यह बना जाएगा, और यह भी बना जाएगा, दोनों दोनों बना जाएंगे, तो मामला सेट हो जाएगा, आराम सिखर लेंगे, चलिएक हम पहला भी point ट्राई कर रहे हैं यहाँ पर, क्या है अगर जाएगा बे की पावर एंड, बटे व की पावर एंड, दोनों कैंसिल होगे, तो जाएगा, जाओगे न कितना जाएगा, वन क्लस वन मतलब कि टू, यह तेहले वाले को साटिस्वाइट कर गया, अगर यह थुथ पॉंट bijvoorbeeld को भी को स्टिस्वाइट कर देगा, तो म साइड कर रहा है इसका मतलब को जो अभीस्ट विंदू होगा हमारा है तो क्या होगा ए कॉमा भी होगा इन्हीं कॉन्स आप्शन सही होगा ए सही होगा चलेगा इसके बाद देखें क्वेस्टन नमर 29 के जहतरीन क्वेस्टन देखें यहाँ पे दिया गया है लॉग एक्स प् प्लास इफ फॉष एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा कंप यह एक प्वाइग साइन्ड दूकर प्मूले को रखेंगे लॉष ए यहांपर आइवाई skipping क्यों इसके घर आट यहांपर और और है क्वॉइं फॉट्स अließen्ड आइवाई यह हो जाएगा I sin hyperbolic y, यहाँ पर रख दीजिए, सारी values को पूट कर दीजिए, लेखेगे, यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, लोग और sin x, पॉस hyperbolic y, प्लस, यह आई बन जाएगा, और cos x, आई बहार आजाएगा, cos x, और यह आजाएगा, sin hyperbolic y, अब हमें क्या निकालना है, इसका imaginary part निकालना है, किसका, किस्टम का, log sin x, cos hyperbolic y, प्लस, आई, cos x, sin hyperbolic y, हम आपको बता दे, थोड़ा सा एक पॉइंट है, इससे याद रख दिएगा, cos, sorry, log x, प्लस i y, जो कोल्टू होता, इसका formula होता है, एक बटे दो, 1 by 2, log x square, प्लस y square, प्लस i tan inverse y by x, है ना, i tan inverse y by x, y by x काक मतलब क्या हुआ, y क्या है, i के coefficient, और x क्या है, जिसमें free है, जो i से है, तो देखे, इस टर्म में, ये तो हमारा real part हो जाएगा, ये वाला जो होगा, ये होगा imaginary part, है ना, tan inverse y by x, तो ये हो जाएगा, tan inverse y, देखो कितना है आपके, i के साथ है, imaginary part जो है, इसका, कितना है, cos x, cos x, sin hyperbolic y, divided by, real part कितना है, इसके अंदर वालेगा, sin x, cos hyperbolic y, जाना, sin x, और cos hyperbolic y, चलिएगा, ये बन जाएगा, आप, tan inverse, देखो, cos x, बटे, sin x, शभी को पता है, कि सर, ये क्या होता, cortex होता, into, sin hyperbolic y, बटे, cos hyperbolic y, ये हो जाएगा, tan hyperbolic y, कौन सा option सा ही हो रहा, ऐसा कोई option है, क्या, cortex ये देखे, यहाँ पर c वाला option जो होगा, correct हो जाएगा, याद रखेंगे, बहुत ही बहतरी इन question था, ये, चलिएगो, next question चलेंगे, question number 30, question number 30 में न, इसके बहुत ही बहतरी इन देखे लिए, अच्छा question है, npr और ncr, आप जानते हैं कि npr is equal to, क्या होता है, n factorial divided by, n minus r factorial, य होता है, और यहीं कि अगर हम बात करें, ncr की ncr क्या होता है, n factorial divided by, r factorial into n minus r factorial, हम क्या करेंगे, दोनों को भाग देजी, आपश में दोनों का भाग देजी, देखेंगे, ये, बटक रहे हैं, तो ये इस से कट जाएगा, और n minus r factorial, n minus r factorial से कट जाएगा, यानि कि हमारे पास ब इस से कटे में, ncr is equal to 1 by r factorial, बाकि आपको ये relation याद रखना है, ncr is equal to 2 होता है, r factorial into, यहां पर r factorial उपर पहुच जाएगा, और ये r factorial अंदर उड़ा होता बाहर, ये उपर पहुच जाएगा, अब देखेगा, यहां पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, npr बराबर हो जा ncr, बराबर हो जाएगा, r factorial ncr, ये relation ही direct याद रखेंगे, ये आपको याद रहना चाहिए, कौन बढ़ा कौन होता है, यहां पर npr बढ़ा होता है, और ये r factorial, और ये ncr, चलेगा, npr का value आपको 720 दिया गया है, 720 equal to हो जाएगा, r factorial into, ncr का value 120 दिया गया है, देख लिएगे, यहां पर सबको सेम सेम है न, सेम सेम है न, देखो npr 720 है और यहां पर कितना है, 120 है, कौन बढ़ा होता है, यहां पर बढ़ा होता है, हमारे पास npr और ncr क्या होता है, छोता होता है, 12 से काट देंगे, है न, 120 था यहां पर, 12 से काटेंगे, 12 चंद 72 होगा, r factorial बराबर 6 आए बहुत पता होना चाहिए देखेगा इसमें छोटा वहला आता है और इसमें छोटा कौन सा है और इसका एलसीयम भी पूछा जाता है यानि कि एनशीयार और इनशीयम क्या होगा इनका जो लसेम होगा बड़ा वाला आता है एन पी आर लसेम हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा इसमें पॉछा जा गया है प्रश्ण ठीक वस्टन नमबर 31 को देखिए गा एक बहतरीन कोस कारीन को मुस्टन हें चेकण उडिप सब्सके करें और यहां प्र का हूं और यहां सि Yum या में दीजन ढूंग यह ःओी दिए और शेकड new frame इसका में चलिक होगा यह जीरू होगे कि। तो हमारे पास होता है T में सेकेंड में चली गई दूरी का फार्मूला होता है S T is equal to U plus half G into 2T minus 1 तो यहाँ पर कितने में निकालना है? S 5 पर निकालना है, तो U to 0 हो जाएगा, 1 by 2, अच्छा, G है, तो G का value भी रख लेंगे, R into G ही रहने दीजे, 2 की हो जाएगा 5 दूरी 10, 5 दूरी 10 minus 1 यहाँ पर बचेगा 9, पुल मिला कि यह आजाएगा 9 by 2 into G, G का पुमान रख दीजे, 9.8 जी का अनमान कितना होता है? 9 दूरी 10 minus 8, G का है मारा? गुर्ट्व अकर्ष्ण बल ग्रेविटी है, गुर्ट्व अकर्ष्ण तोरण है, गुर्ट्व तोरण है, यह काट देंगे, और यह कितना आजाएगा? चाब इसम्बलो, 9, दोनों का multiply करेंगे, यह multiply करके जो हमारी distance आजाएगी, तीम सेकंड में चली गए distance, 9 का multiply करेंगे, 1 हो जाएगा 36 और यह 44 हो जाएगा, 44.1 meter, यह हो गया, हमारे पास यह distance हो गई, S5, अच्छा, इसके बाद हमें निकालना क्या है? कार्य निकालना है, का व बराबर क्या होता? F into B, कहने का मतलब यह है कि हमें बल भी चाहिए, अच्छा, फोर्स आएगा कहां से, पोर्स कहां से आएगा भाई, देखेगा, फोर्स, हमें क्या दिया गया है, इसका द्रिब्रमान दिया गया है, और यह gravity पे work कर रहा है, तो फोर्स जो होगा, Q, G, M क्या है? मास, आप प्रोड़क्ट जो भी हमारे पास है, वो कितना है? Q के जी दिया गया है, और G क्या है? G होता है 9.8, कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा 19.6 Newton, है ना, 19.6 Newton, अच्छा, अब निकाल दो, आपको निकालना है, वर्क डन, वर्क डन, ये तो multiply करने पर आएगा, 864.36 J, है ना, J, कौन्स option सही हो जाएगा? भाई, यहाँ पर option B करेक्ट हो जाएगा, चलेगा, इसके बाद देखेंगे, question number 32, एक बहतरीन question, है ना, बहुत ही बहतरीन question है, और इसे उतना ही बहतरीन method से, हम लोग swallow भी करेंगे, जितना बहतरीन question है, देखेगा, यहाँ पर हमें धुरूवी निर्देशांग को दिये गए हैं, इसी त्रिभूज के, यह त्रिभूज हमार लीजे हैं हमारे पास, और इसके धुरूवी निर्देशांग को दिये गए हैं, और अगर हम इसे coordinate में बदलना चाहें, तो कि हमें निकालना क्या है कि और किस प्रकार का triangle होगा, राइट अंगल triangle है, ऐसी त्राइंगल है, या इक्तु लेटरल triangle है, किस टाइप पर triangle है, तो हमें यह coordinate चाहिए, हैना, A का भी coordinate चाहिए, बी का भी coordinate चाहिए, और सी का भी coordinate चाहिए, और Cartesian form में चाहिए, हैना, यहाँ पर यह रखे हुए हैं, किस form में रखे हुए, धुरूबी यानि कि polar form में रखे हुए, हमें convert करना है इने, पहले देखो, जैसे ही convert करो कि धुरूबी रूप क्या होता है, तो धुरूबी रूप जो होता है, हमारा x cos theta प्लस r cos theta प्लस i sin theta होता है, है न, तो r को multiply चाहिए, चब दो r cos theta प्लस i r sin theta, यानि कि कहने का मतलब कि x बराबर जो होता, वो होता r cos theta, और यहीं पर y बराबर जो होता, वो होता r sin theta, तो मैं x और y में convert करना है, पहले हम पहले point लो कर रहे है, x की जगा पर 0, y की जगा पर 0, तो रखेंगे तो भाई, यहाँ पे, जो r की जगा पर 0, r की जगा पर 0, और theta की जगा पर 0, भाई, पहले वाले point के लिए तो यह भी 0 आ जाएगा, और यह भी 0 आ जाएगा, यानि पहले वाले point में no change, कोई भी change होनी की संभावना नहीं है, यानि कि a के जो coordinate हो जाएगे, वो 0, 0 ही रहे है, चैनि कि दूसरे वाले point के पास चलते हैं, दूसरा वाला point है, x is equal to rr की value है 3, और sin theta, sin theta की sin 90 है, तो 1 हो जाएगा, यानि कि x बराबर कितना आ गया 1, और यहां पे कितना आ जाएगा भाई, इसी point में r sin theta, यह तो cos theta में निकाल रहे हैं, sorry, यानि कि पास चलते हैं, y बराबर r sin theta, r है 3 sin 90, यानि कि यह 0, 3 हो गया, अब चलते हैं point c के पास, तो यह हो जाएगा, x is equal to, x is equal to r cos theta, r होता 3, cos theta बराबर कितना होता, 5 by 6, यानि कि यह हो जाएगा, under root 3 बटे 2, under root 3 बटे 2, यानि कि यह point आ गया हमारे पास, 3 under root 3 बटा 2, कॉमा, और y के लिए क्या हो जाएगा, y बराबर हो जाएगा, r sin theta, और r का value कितना है, और sin theta, यानि कि sin, 36, गठाबर हो जाएगा, 30 sin 30 की value कितनी हो जाएगा, 3 बटा 2, ये आ जाएगा, 3 बटा 2, अब हमें क्या करना है, सब ही भूजाए निकाल लेनी, अब निकाले, ये दो बिल्दों की बीच की दूरी का formula लगाऊगे, ये वाली लिगाऊगे, तो कितना हो जाएगा, 0-0, 0-3 का square, यानि कि 9 का square हो जाएगा, तो अब 3 का square, यानि कि 9, यानि कि 3 आ जाएगी, अच्छा, BC देखने हैं, कितनी है आएगी, BC कितनी है जाएगी, BC देखना पड़ेगा, सारी वाली में, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, अंडर रूट, 3 अंडर रूट 3, माइनस, 3 अंडर रूट 3, बट्टा 2 का square, माइनस 0 का square, यानि कि या जाएगा, 9 3 27 बट्टे 4, प्लस, ये कितना हो जाएगा, भाई, ये हो जाएगा, 3 बट्टे 2, माइनस का 3, कितना हो जाएगा, इंडर रूट 36, यानि कि ये भी हो जाएगा, अंडर रूट 9, यानि कि ये भी आ जाएगी 3, ये जाएगी 3 आके, चलिए भी निकाल लीजे, सिए बराबर कितना हो जाएगा सी एसी और एके भी इसकी दूरी है यह हो जाएगा भाई 27 बट्टे 4 और प्लैस यह हो जाएगा 9 बट्टे 4 कल्पूलेट करेंगे तो यह भी आजाएगी 3 से मालिया जो तीनों जाएगा बराबर आ गई है और किसी प्रिभूष की अगर 3 साइट सिक्वल होती है तो ऐसे ट्राइंगल को जब आप AB भी इक्वल है BC और CA तीनों साइट सिक्वल है और अगर ऐसा कहीं होता है तो यह इक्विलेटरल ट्राइंगल में होता है चलिएगा इसके बाद next question तो focus करते है 33 33 में बोला गया है कि x plus 2 x minus 2 किस बैंजक दिया गया है x cube plus 10 x square के गुड़ल ट्राइंगल फैक्टर है तो of course इसे satisfied करेंगे x plus 2 is equal to 0 given है तो x is equal to हो जाएगा minus का 2 रखते है इसमें इसे satisfied करेंगा तो जैसे ही minus 2 रखेंगे इसकी value 0 हो जाएगी रखें भाई x cube रखोगे x cube की जबाद के minus 2 रखोगे तो कितना हो जाएगा भाई ये minus 8 हो जाएगा plus 10 गुड़े minus 2 की power यनि की 1040 हो जाएगा minus का 2m हो जाएगा plus का n हो जाएगा equal to 0 हो जाएगा है ना चलिएगा इसके बाद क्या करना है में इसे solve करना है अगला वाला point भी इसका हम रखी लेते हैं देखेगा हम उदर ले जा रहा है इसे ये हो जाएगा 2m minus का n is equal to ये अपनी जगा पर हो 32 हो जाएगा यानि की 32 हो जाएगा दूसरे वाले में भी अगर दूसरा वाला point रख लो इसी तरह से x minus 1 is equal to 2 x minus 1 is equal to 0 होगा x बराबर 1 होगा x बराबर 1 यहाँ पर रखोगे 1 plus 10 plus m plus 10 is equal to 0 यानि की यहाँ से आजाएगा m plus 1 is equal to minus का 11 अब दोनों को हमें swallow कर लेना है अगले एक equation हमें और दी गई थी वो equation क्या है वो दी गई है 2m minus का n is equal to 34 दोनों को हल कर लेते हैं same difference है जोड़ जाएगे m और 2m मिला कितने हो जाएगे 3m हो जाएगे और इन्हें हम लेंगे घटा तो कितना आजाएगा यहाँ एक बच्चेगा और यहाँ पर 2 बच्चेगा काड़ देंगे 3 सत्य कीश होगा m का value कितना आजाएगा 7 आजाएगा अगर हम m बराबर 7 रख दें इस वाली equation में n बराबर आजाएगा minus का 18 m minus का 18 आया m 7 आया है और n जो आया minus का 18 आया है m और n करम से तुशेगे तो 7 आजाएगा यानि की option से correct होगा चलेगा question number 34 एक बहतरीन question है है ना देखेगा हम यहाँ पर elements let कर लेते हैं और इसे आराम से identify कर देंगे कि कौन से option सही होगा element let करके करना सब से अच्छा दिकल कोड़ा है 1,2,3 हमने 3 के element ले लिए है और Q के element हमने ले लिए है 3,4,5 एक कम से कम common रखिया गरो है ना हमें कोई दिक्तर थोड़ी है देखेगा हमें कई terms की जरूरत है एक को चाहिए P-2 दूसरा चाहिए Q-P और तिसरा चाहिए P-2 निकाल लेती है फिर सब का union निकाल देंगे है ना P-Q जयानि कि P में से Q के element रखा दो तो Q के element कौन सा common है सिर्फ 3 common रख जाएगा जयानि कि कितना बचा 1,2 बचा फिर क्या है Q-P Q में से P के element रखा दो जो common हो 4,5 बचेगा है 4,5 बचेगा फिर हमें निकालना है P intersection की जयानि कि P और 2 में जो दोनों में common हो वो निकालन sigui अब देखो पर 3 में common क्या है 3 है 3 निकल गया अब क्या करना है इन सब का union निकालना है P-Q union निकालना है Q-P और union इनका निकालना है retrieve P intersection Q सब का union मतलब कि इन चारों में पैस चारों 3 उनियन, देखो 1 भी आ जाएगा, 2 भी आ जाएगा, 3 भी आ जाएगा, 4 भी आ जाएगा, 5 भी आ जाएगा. अब देख लेते हैं, भाई, P से तो नहीं आएगा, ये सारे 1, 2, 3, 4, 5 नहीं आएगा. औरो, especially Q से भी नहीं आएगा. इंटरसेक्शन से बिल्कुल नहीं आएंगे, कोई इंटरसेक्शन हम निकाल चुके हैं, तो कौन साफ़पन, D साही हो गया, और निकालना, चाहो तो निकाल लो, नहीं तो अलग होई गया है, दोनों का इंटरसेक्शन निकाल तो, एक, दो, तीन, चार, पाँच आ जाए है, कोई element दो बार है, तो उसे दो बार में लिखते हैं, पेकी बार लिखते हैं, curly bracket के अंदर, तो यहां से रोलों मैच-मैच कर रहे हैं, कौन साफ़पन से ही हो जाएगा, D हो जाएगा, आगे चलिए, यहां पर 35 है, बहुत ही बहतरीन question है, देखेगा, यहां पर करने के दो त दूसरा अगर आप सोचों की सर कैसा है, जब अर्जस्तिक ऐसे सोच नहीं है, तो आप इसे कर सकते हो, 1 प्लस xy बराबर दो दिया गया है, आप लीजिए LCM, 1 प्लस 1 divided by x is equal to 2 हो जाएगा, और x square minus का 2x plus का 1 is equal to 0 हो जाएगा, x minus का 1, x minus का 1 का whole square हो जाएगा, और x बराबर जाएगा 1, और x बराबर 1 उठा गरें दीचे इसकी value निकल जाएगी और वो कितनी आएगी, 2 आएगी, है न, चलेगे, इसके बाद चलेगे 36, बहुत ही बहतरीन question, अच्छा question, देखे, क्याना दो बल प्योर क्यों एक कड़पे लगे होगी, हमारे पास दो बल है, दूनों बल जो है, तो ये बल होगी, ये दोनों बल जो है, नहां पर लगे हुए है, तो ये बल यहां लगा दिया, दो बल है, एक बल पी दिया गया है, ये हमारा वेक्टर पी हो गया, और दूसरा बल हम थोड़ा साइसे, समानतर चपर मुझकी, बहुजाओं पे लिखे, दूसरा प्रस्मों बता रहा है, ये दोनों के एंगल बना रहे है, वो थीटा एंगल बना रहे है, यानि कि दोनों के बीच का पोल है, वो थीटा है, तो इन दोनों के बीच का पोल में लिखे है, थीटा, अच्छा, ये हो जाएगा इनका रिजल्टाइम, इसका हो जाएगा, रिज पीसा से alpha का pole बनाता है, अब इस triangle को पड़ विए इसको parallelogram को complete रहेते हैं इस फिरलोग्राम हो जाएगा, चलेगा, इसके सारे points के नाम दे देते हैं और और चलेगे, इसके points के नाम दे देते हैं, इसका नाम L दे देते हैं और इसका नाम MDG, यहाँ पर perpendicular blocker दीजी, यहाँ पर perpendicular जो भी एटाइलोग्राम पर पहले आपने नहीं सना है, यह M इस पॉइंट को नाम MDG, और यह N हो गया, यह T हो गया, सरे चीजे हमारे पास आ गई है, हमें निकालना शुरू करना है, हमसे कह रहा है कि जो R का वियोजित और आप है, R का वियोजित भाग T की विसा से 2P मिथी, हैना, R का वियोजित भाग क्या हो जाएगा, यहाँ पर, इस R का वियोजित भाग होगा, वह जाएगा, P को जाएगा, R कॉस अल्फा, वो किसके बराबर है, 2P के बराबर, चलिए कह हम पहले, स्टार्ट करेंगे, यह यहां पर हम सबसे पहले यह वाला ट्राइंगल उठा रहे हैं बड़ा वाला ट्राइंगल ओ ट्रिबुद उठा लीजिए आप O O M N इस ट्रिबुद में आप पॉस अलफा लगाजीजी आधार बटे करण दो इधर बड़ा वाला ट्रिबुद यह हो जाएगा करण A Но अधार कितना है यहां पर P O O O C A C अकु एंगु यह चोड़ दीजिए एक नया ट्राइंगल आप लिए चोटा वाला ट्रेंगल लेकर दिघर आयह इधा देखे एक ट्राइंगल दुट आए यह जहां पर 90 अंस होगा वही को अपले पाऊगी अब देखेगा यहां पर 90 अंस है इस वाले में हम उठा लेना है ट्राइंगल L M N में इस ट्राइंगल को उठाईए और यहां पर लगाते हैं पॉस्थीटा पॉस्थीटा बराबर कितना हो जाएगा वही आधार बट्षे करन यानि कि Base Bly Hypotenosed और base कितना दिया गया है keep base LM दिया गया है. और hypocotinus कितना दिया गया है? Hypotinus यानि कि 90 के सामने वाली यानि LM हो जाएगी, कुन सी? LM, LM तो आज़ींगी, base LM हो जाएगा, 90 के सामने वाली, LN है, LN दिया गया, एक्कित साय clarity, so LM पराबर हो जाएगा, अब LM, LM देखते हैं क्या दिया गया है यहाँ पे अब आप निकाल लीजी LM यह आ जाएगा भाई LM बराबर आजाएगा मुल्टिप्राई कर देंगे LM को रोक दीजिए LM दिया गया है LM परसान नहीं होना है देखेगा अब एक साइड है यहाँ पर दी गई है OM में क्या चीज़े है OL है और LM है यहाँ पे हमें क्या करना OL अगर निकालना हो यानि कि OL निकाल ली है तो हम क्या करेंगे पूरी साइड में LM वाला पार्ट घटा दिया तो OL बचेगी है ना चलिएगा OL क्योंकि OL का हमें बियोजित भाग दिया है ना उसका R का OL बराबर कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा OM माइनस का LM देखे LM हमें दिया गया है LN कॉस थीटा है और LN कितना है भाई LN पर यह दिखा क्यू दिया गया है चाहें को यहीं रख दीजिए आप Q पॉस थीटा हो जाएगा है है ना Q पॉस थीटा अब OL कितना दिया गया भाई यहां पर OL दिया गया है वेक्टर P वेक्टर P OM हम निकाल चुके है R कॉस अल्फा और पॉस अल्फा माइनस LM कितना चुका है Q पॉस थीटा अब देखे गा यह क्या है भाई आर का बियोजित भाग है, है ना, आर का P की दिशा में बियोजित भाग है, और वो क्या दिया गया है, हमें 2P दिया गया है, देखेगा, यह कितना दिया गया है, 2P, यानि कि यह हो जाएगा, वेक्टर P is equal to 2P, और माइनस का Q cos theta, अब देखें, सब्ट्रेक्ट करतें, P को हो जाएगा, भाई, cos theta का कौनसा option सही है, B वाला, जो option होगा, P is equal to Q, cos theta वो correct होगा, इसमें कुछ था नहीं, हमें क्या करना था, हम एक बार पूरे इस कि यूज कर लेंगे, बड़े वाले को एक बार है इसको यूज कर लेंगे, है ना, यहां से बड़े वाले यहां पर 37 है, एक मसहूर question है, देखेगा, बहुत famous question यह है, इंटर्यूप भी हम लोगों ने पढ़ा है, जब 2010 में यहां उससे पहले वाली किताब है, अगर आपने पढ़ी नई वाली में भी यह समझनी थे question, अंदरूप, यहां पर C रखा हुआ है, अंदरूप, यह हो कर देना, माइनस आई से यह कह सकते हैं, फिकांजूगेट निगाल लेने, A माइनस का IB divided Y हो जाएगा, C माइनस का ID, अब क्या करो, इन दोनों को मल्टिप्लाइ करो, LHS का मल्टिप्लाइ, LHS से, RHS का मल्टिप्लाइ, RHS से, तो यह X स्क्वेर माइनस आई स्क्वेर, Y बैकेट में, A plus IB एक बैकेट में, दूसरे बैकेट ऊपर कितना आजाएगा, A minus IB आजाएगा, divided by, यह हो जाएगा, C plus ID एक बैकेट में, अच्छे विजुवल्टी के लिए, आप मोबाइल को न, हमेशा, लेंड स्केप मोड पे रखके देखा करें, यह Portrait पे न देखा करें यह कितना आजाएगा, A square plus B square हो जाएगा, और यह C square plus C square plus B square हो जाएगा, ऐसा कौन सो option सही है, हमसे कह रहा है, C square plus Y square की value, क्या होगी, अंदर रूट हो जाएगा, A square plus B square divided by C square plus B square, चलेगा 38 देखेगा, यह भी बहुत ही बहतरीन question है, 38 प्रस्ट में हमसे बोला है, कि P और क्य दो समुच्चे है, देखो यहां पर P union Q, पहले कि सिंपल ही एक्दम बहुत यासान, P union Q यह कह रहे है, P के बराबर है, अब देखो P और Q का union का मतलब क्या है, कि क्या कोई Q का एक ऐसा element होगा, ऐसे elements इसमें होगे, जो P में भी होगे, इसलिए सिर्फ P आ गया है, हैना, अब अगर हमें दोनों में intersection निकालना हो, भाई, जो element Q में हो, P में भी है, हैना, लेकिन जो P में हो, Q में नहीं है, तो क्या आएगा intersection में, क्यों आएगा, या दूसरा method अगर आप देखना चाहें, इसलिए तो समझने कमारा, कैसे हैं मितना सोचना नहीं, चलो, सोचने से कहां मि लेना, 3,4, बस, 3,4 चल लेना, हमें क्या करना पहले, यूनियन निकालना है, यूनियन निकालना हो, अच्छा, हमें ऐसा लेना कि P आजाए, चीखें, अब देखो, P और Q का यूनियन लेना, अब यूनियन लोगे तो भाई, कितना आ जाएगा, वहीं आएगा, एक, दो, त इंटरसेक्शन, तो दोनों का इंटरसेक्शन निकालोगे, तो पॉमन वाला आएगा, तीन आ जाएगा, यूनियन किस क्या है, यूनियन क्यूं है, कौन सा अपन चीखें, बहतरीन कोश्चन, हमसे कह रहा है कि सामर्थ का मात्रक क्या होगा, अब देखिएगा, सामर्थ बर अरे में पूरी जानकारी होना चीख, सामर्थ होती ही क्या है, यानि कि P बराबर जो होता है, वो होता है, वर्थ अपन ताइम, वर्थ अपन ताइम, तो वर्थ क्या होता है, इसका मात्रा क्या होता है, जूल होता है, तो जूल पर सेकंड, एक जूल पर सेकंड को बोलते है 1Wat , क्या बोलते हैं Watt , जो कौन सा उक्शन सही होगा , C option सही होगा , यहनि कि जो समर्त है यहनि कि जो power है इसका मात्रा क्या होग वाट होता है , यहनि कि यह भी कह सकते हैं, कि एक Watt बराबर होता है 1Joule पर सेकंड , उक जूल पर सेकंड , अच्छा , 1KW घ्ठा मेना यार चुख कोस्चन में फोटनी एक वहतरीन कोस्चन है, यहां पर इंस्टॉल्मेंट की बाकी गए, यह एक में डारेक का फॉर्मूला है, कि एक एंड किस्तों में, R % व्याज किदर से किसी धंडासी A की डिड अदाएगी है को वार्षिक किस्त गयाद करने का फॉर्मूला, यह फर्मूला याद रखेंगे, जो हमारी किस्ट होती है, गो क्या होती है, a by divided by 1 minus 100 by 100 plus r, यह कुछा गया था, commercial mathematics से हैं, अब किस लेवर्स के part से हैं, चलेगा, तो यह किस्ट होती है, यहाँ पर पहला option जो होगा, 41 देखेंगे, अच्छा 41 एक बहतरीन question देखेंगा, यहाँ तो दिया गया है, x, यदि कह रहा है कि x y is equal to a square, और s is equal to b square x plus c square y, जहाँ a और b c अचर है, और s का का क्याना निम्निस्ट मान निकालना है, इसका निम्निस्ट मान निकालना है, यह हो जाएगा, a square by x, और यहाँ पर s को उठा लीजिए, s दिया गया है, s is equal to दिया गया है, b square x plus c square y, y के value रख दीजिए यहाँ पर, यहाँ जाएगा, b square x plus c square y के value दी गई है, a square बठा में x, अब हमें क्या करना है, minimum और maximum निकालने के लिए न, क्या करना होता है, differentiate करो इसके, x के, x के, x के, आप respect में differentiate करेंगे, differentiating with respect to x, x हो जाएगा, इस goal to do, को इस x का तो 1 हो जाएगा, यहाँ पी स्कूर बचलेगा, plus, यह हो जाएगा, c square है, यह 1 by x है, 1 by x को ले जाओ, x के पावर, minus 1 हो जाएगा, और इसका differentiation के के हो जाएगा, minus 1, into x की पावर, n minus 1, यानि कि, minus 1, minus 1, minus 1 की पावर, x square हो जाएगा, यानि कि, इसे हम क्या करते हैं, यहाँ पे, यह हठा देते हैं, तो इस minus का हो जाएगा, c square, a square, और बटे में आजाएगा, x square, यह ना, चलिएगा, एक बार और निकाल लेते हैं, इसे differentiate करके, differentiate करोगे, एक टाइम्स और इसे differentiate करेंगे, तो 0 हो जाएगा, और यह plus में हो जाएगा, x कावर, minus 2 है, तो minus 2 निकल के आजाएगा, यहाँ पे, minus, minus का 2, x की पावर, minus का 3 हो जाएगा, यहीं कि 2 बटे, x cube हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा, 2 बटा में, x cube, तो यह, c square, a square, इसको पलेसी कर देगा, वो, x cube आजाएगा, अच्छा, अब क्या करना है, हमें एक काम यह करना है, कि पर, minima, or maxima, minima, or maxima के लिए हम क्या करते हैं, यहां पर, ds, dx, यहीं को first derivative को, 0 के इकवाल करते हैं, first derivative भी यहां पर दिया गए, हमें, जा, b square, minus, c square, a square, बटा, x square, is equal to, 0, यानि कि, यह आजाएगा, b square, x square, is equal to, c square, a square, यानि कि, x is equal to, आजाएगा, plus, minus, c, a, बटा, b, अच्छा, x की यह value आगई, अब हमें यहां पर, इसमें रखके देखना होता है, अब यहां पर रखके देख लीजी, यहां पर रखोगे, x की जगह पर, c, a, by, b, आनि, c, a, by, b, रखोगे, तो positive value मिलेगी, और अगर, d square, b, square, s, और d, x, 2 की value positive होती है, तो minima होता है, तो minima किस पर होगा, minima हो जाएगा हमारा, x is equal to, कितना, c, a, by, b, पर, तो हम से function में पूछा है, minimum value ही पूछा है, यहां पर minimum value निकालेंगे, देखेगा, किस पर minima हो रहा है, x is equal to, c, a, by, b, पर function minima हो रहा है, तो minima की value निकाल दीजिए, क्या दिया गया है, function हमारा, क्या दिया गया है, s is equal to, b, square, b, square, x, plus, c, square, into, a, square, by, x, था यह, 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 एक्स की जगह पर, क्या रखना है, आपको, c, a, by, b, यह हो जाएगा, b, square, into, c, a, by, b, plus, c, square, a, square, बटें, यह, c, a, अगुडे में क्या जाएगा, b, जाएगा, start देते हैं, b, से b कर जाएगा, और, c, a, c, a, c, a, की power कर जाएगी, यह, क्या बचा भाई, b, c, a, यह, कह दो, a, b, c, plus, a, b, c, मिला के कितने बन जाएगा, 2, a, b, c, कौन सा अप्षन से हो जाएगा, b अप्षन क्या हो जाएगा, 41 में, correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, 42 देखेंगे, प्रस्टेशन चाफ, 42 में हमें, निकालना है, range, क्या था, range आप दा, real valued function, effects is equal to, 9 minus x square, root 9 minus x square, इसकी हमें निकालना है, range और domain आपको में इसकी दोनों निकालना बताएंगे, तो function में क्या दिया गया है, function दिया गया है, function जो दिया गया है, वो दिया गया, effects is equal to 9 minus x square, effects is equal to 9 minus x square, नेके, function दिया गया है, effects is equal to, effects is equal to दिया गया है, effects is equal to दिया गया है, root 9 minus x square, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है, पहले इसकी निकालेंगे, range फिर हम आपको इसमें domain बताएंगे, तो तो परासी पूछा गया है, चले कम इसे y लेट कर ले रहे हैं, तो y is equal to हो जाएगा, root 9 minus x square, y is equal to हो जाएगा, root 9 minus x square, अच्छा ये बताएगे, ये क्या है, 9 minus x square है, और root निकल के आएगा, वर्गमूल निकल के आएगा, यानिकि एक को पॉजिटिव नंबर निकल के आएगी, कहने को मतलब ये है, जो y होगा, हमारा वो क्या होगा, greater than equal to क्या होगा, 0 होगा, इसे याद लगते, यानिकि जो y के value होगी, वो greater than equal to 0 होगी, आप देखेगा यहाँ पर, वर्ग कर लीजे, ये कितना हो जाएगा, y square is equal to हो जाएगा, 9 minus x square, 9 minus x square, और x square is equal to कितना हो जाएगा, 9 minus y square, 9 minus y square, अब पताओ, अगर हमारे पास, ये x square है, वो positive है, mean x square अगर positive है, तो क्या होगा भाई, यहाँ पर, x greater than equal to zero होगा, की नढ़ी, x square x square है positive होगा, ये na, क्योंकि x square लगा हुआ, ये positive होगा, अगर ये positive होगा, तो क्या होगा, एक्स ग्रेटर दैन इक्वल तो जीरो होगा एक्स स्क्वार ग्रेटर दैन इक्वल तो जीरो होगा तो रख दीजें यहाँ पर यह हो जाएगा 9 माइनस का y स्क्वार ग्रेटर दैन इक्वल तो जीरो हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा य की जो value आ जाएगी, वो कितनी आ जाएगी, minus 3 से क्या होगी, greater than equal, less than equal to होगा, but greater than equal to होगा y, हमारा किससे minus 3 से, और इससे क्या होगा, less होगा, चलिएगा, यानि कि अब हमारे पास point आ चुके हैं, जिसे number line पर लिख देते हैं, number line पर लिखेंगे, यह हमारा 0 है, और यहाँ 3 है, और यहाँ पर, minus 3 है, और यहाँ फिस समी करण, एक ती condition क्या है, समी करण, एक की condition, यह करें, range में वो आएगा, जो कहा होगा, greater than, equal to 0 है, जैना, greater than equal to 0 रहे, तो यहां पर minus 3 से 3 तक यह कह रहे हैं, लेकिन यहां पर उपर वाला condition क्या लगा रहा है, तो सिर्फ एतना area, जो common area वो आएगा, यह तो कह रहे हैं, पूरा आएगा, लेकिन यह क्या कह रहे है, उपर समी करार 1 क्या कह रहा है, यह वाला common वाला area आएगा, क देखे गए आपने, तो 0,3 हो जाएगा, 0 से लेकिन तक 3 तक, मतलब के include होगा इसमें 0 और 3 भी, अच्छा, आप इसके हम domain के भी बात करेंगे, domain के भी बात करेंगे, हमने range की बात चित्कर लीगे, domain की बात भी करेंगे, देखे, domain, domain के लिए हम क्या करेंगे, यह fx दिया ग fx is equal to, दिया गया है, fx is equal to, 9 minus x square तो तो सोचना नहीं है, direct ही निकाल लेना है, करना हो जाएगा, यह 9 minus x square होगा, भाई, अंडर root गेंदर है, तो क्या होगा, मैंसा positive भी होगा, यह किसे क्या होगा, positive to 9 इतना जाएगा, यह हो जाएगा, x square यह हम कहां सब्सक्राइगा, less than, equal to 9, तो x की यहांकर दो value निकल के आजाएगी, क्या आजाएगा, minus 3 से, x जो होगा, minus 3 से, greater than, equal to, but less than, equal to होगा, तुसके 3 से, तो domain कितनी हो जाएगी, domain में कोई दिक्ष्टत नहीं, minus 3 से 3 लेना, minus 3 से 3 domains जाएगी, यार रखेंगे, बहुत यह hit question है, domain यह होगा, और range क्या ह 0,3 होगी, यारी कि 0 से लेके 3 तक होगी, चलेगा, इसके बाद आगे चलेंगे, question number, यारी कि यहां पर अगर हम से domain पूछा गया, तो यह होगा, अगर range पूछी गई होती, तो 0,3 होती, और domain अगर पूछता, यह हो जाता है, domain के लिए, 43, question number 43, एक बहतरीन question है, आपको बार बार ओर लगातार स्काइब के प्रस्ट मिल रहे है, देखें कि मैंने आपको एक बार बताई थी कि, x की पावर अलफा, प्लस माइनस, x की पावर अलफा, प्लस माइनस, 1 बाई, x की पावर बीटा, और इसकी पावर n के प्रसार में, अ अंसे कभी भी पूचा जाए, x की पावर m का मान, है न, x की पावर m का मान, इसके लिए r जो होता है, वो होता है, n अलफा, माइनस का m, डिवाइड़ बाई, अलफा प्लस बीटा, चलेगा, compare कर दो, n कितना है आपके, देखों, आपके 11 है, न, r निकालना है, 11, और अलफा कितना 2 है, माइनस, m कितना है, अरे, n कितना है, n, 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 10 दिया गया, 10, 10, और ये 11 दिया गया है, m, बटे, अलफा प्लस बीटा, अलफा कितना 2 है, और बीटा कितना 1, ये वाली वैलू होगी, अलफा, और ये वाली वैलू होगी, बीटा की न, पावर दोगी, ठीक है, कर तो कोई दिक्कत नहीं हमें सेधा में कहा निकाल देना है X ď 11 का गुळांक है कि लिए हमने निकाल दिया r किचस्टा होगा 3 होगा है ना 3o यानि की 3 settled 1 तो कितना हो जायेगा 10c3 बाकि जाए रेकों कोई दिक्कती नहीं है reimbursement नहीं है लुह oncent 10c3 ही हो जाए इसे 3 को expand करना तो कैसे expand करेंगे 10 गुड़े 9 गुड़े नीचे जितना होता उतने बार पीछे चरेगा और उसके बाद आप ले लो इस 3 को आप ले लो इस 2 को इस ले लो 1 को काड़ दीचे इसे 2 पंचे 10 हो जाएगा इंट्रिक 9 हो जाएगा फांत यह 15 और 15 अठ्थे कितना ह होता है यहां पर 120 है यह वाला डी वाला option क्या हो जाएगा भाई correct हो जाएगा option d क्या होगा correct हो जाएगा गीकिएगा कुस्चन नमवर 44 में मापांक निकालना त injust दिया गया है c बेक्टर दिया गया है c तो में बेक्टर का मापांक निकालना है याणि कि यह हो जाएगा 4i – का 5j क्लस का 11 के गैला इसका मापांक निकालने का सिस्टर्ब यही होता है आई के गुडांग का स्क्वेर, चार का स्क्वेर 16, माइनस पांच का स्क्वेर 25, और ग्यारा का स्क्वेर 121, कितने आ जाएंगे भाई, ये आ जाएंगे 162, 162 हो जाएगा, और 162 को हम लिखेंगे क्या, मुझे लगदा 18, नईया 122 होता है, ये हो जाएगा 9 बुडे 9 में क्या होता, जिसकी साधी हो जाती है, उससे बाहर निकाल देते हैं, और जिसकी नहीं होती है, उससे अंदर फसा देते हैं, 9 अंदर रोट 2, यानि कि जिसका बन जाएगा, उससे बाहर निकालेंगे, और जिसका नहीं बनेगा, उससे बाहर निकालेंगे, और जिसका नही आई, जे, के, आई, जे, के हो गया, पहले बी को रखना है, बी के देखो, बी के कमपोनेंट क्या दियेगे, आई के कोफिशियन्ट तू, और ये फोर, और ये थ्री, और फिर के में आ जाओ, सिट्स है, फोर है, फोर है, याना, कड़ते हैं, आई, इंटो, ये छूट चार हो गया, माइनस का जो, फिर ये छोट जाएगा, और ये छोट जाएगा, कितना हो जाएगा, यानी कि 4 दूनी 8 माइनस 18, 8 माइनस 18 का मतलब कितना हो गया, 8 माइनस 18 माइनस का 10 हो गया, प्लस के इंटो, ये छूटेगा, ये छूटेगा, चार दूनी 8 माइनस 24, 8 माइन और प्लस के टेंजे, माइनस के 16, इसके कुछ बहुत है, पहला option परेक्ट होगा, इसमें ज्यादा बात नहीं जारेंगे, कुछ भी नहीं है, चलिएगे, अब देखिए, वैसे को आपको याद होना चाहिए, कि y स्कूर पोर एक्स का जो प्राचलिक समी करण है, उसके जो प् यही होते हैं, लेकिन अगर आपको तब भी भरोसा नहीं हो रहा, तो आप वो option रख दीजिए, यहाँ पर satisfied करवा दीजिए, जो option satisfied करेगा, वही इसका हल होगा, तो हम इसी को satisfied करवा रहे है, क्योंकि हमें पता है, नका लिमान लेते हैं, 480 का स्कूर हो जाएगा, और इधर 4a into x, x कितना भाई, a t square है, यह कितना हो जाएगा, 4a square t square is equal to 4a square t square, दोनों equal आ रहे है, इसका मतलब क्या है, option b क्या होगा भाई, वो एक्डम सही होगा, चैनिये, 47 देखिएगा, 47 में एक बैतल कोस्टन है, 47 में कहना यह चाह रहा है, कि एक फॉलन दिया गया है, हमें, करहा है, is defined as the fault, जना ऐसे defined किया गया है, करहा है, वो continuous है, x is equal to 0 पे भी है, x is equal to 1 पे है, या दोनों के है करा है, या x is equal to 0 पे है, और इस continuous is equal to 1 पे, option दिया गया है, फि है, अब कहाँ चलेंगे, x is equal to 0 के लिए, हम निकालेंगे, LHL, जना, फिर चल क्या होगा, यह होता है, limit, यह हो जाएगा, h tends to 0 minus x, जना, फिर क्या करते है, limit को change कर देते है, h tends to 0 कर देते है, और जहाँ function होता है, वहाँ पे रख देते है, 0 minus x, जना, अब देखिएगा, 0 minus, जनी कि 0 छोटा हो, 0 से क्या हो छोटा हो, उसके लिए कौन सा function है, जना, यहाँ पे 0 से छोटा है, minus x है, तब क्या use किया गया है, इस कोरान use किया गया है, minus x, यह ही पर रख दीजिए, कितना रख दोगे, min, limit, limit, h tends to 0, और function में रख देना, minus x है, minus x इस function है, यह हो जाएगा, minus का, 0 minus h, रखेंगे, तो कितना आ जाएगा भाई, यह आ जाएगा, 0 हो जाएगा, इसकी value कितनी आ जाएगी, 0, और h, वो कितना हो जाएगा, limit हो जाएगी, x tends to 0 plus fx, और limit हो आप change कर दीजिए, limit हो जाएगी, x tends to 0, और function की जगा पर रख देना है, 0 plus h, यह हो जाएगा, 0 plus h, मतलब 0 से बढ़ा हो, यानि कि यह वाला आ जाएगा, x, यह आ जाएगी, limit x tends to 0, 0 plus x रखेंगे, 0 plus h, और इसकी value कितना लेगी, 0, अब जेखो यहाँ पर lhl और rhl तो दोनों equal आगे, मतलब कि x is equal to 0 पर यह continuous है, x is equal to 0 पर यह continuous है, हमें क्या करना है, थोड़ा सा और आग x is equal to 1, अच्छा हम x is equal to 1 लेके चलना है, lhl लेके चलना है, lhl निकालेंगे, तो वही हो जाएगा, limit x tends to 1 minus fx, अब क्या करा, x से छोटा, अब दो को यहाँ पर 1 से छोटा function कौनता, यही वाला है, x, अब रख देंगे, x रख देंगे, x रख देंगे यहाँ, x रख देंगे limit apply करोगे, तो यह 1 आ जाएगा, और इसी तरह आप निकालेंगे, rhl, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, x tends to 1 plus fx, और limit h tends to 0, यह 1 minus h है, तो इसकी जगह पर अप्या रख देंगे, 1 plus h हो जाएगा, 1 plus h रख देंगे, अब देखेंगे, कोन सा function आएगा, 1 से बढ़ा हो जा हो जाएगा, limit, limit h tends to 0, और हो जाएगा, 2 minus h रख देंगे, 2 minus x की जगह पर रख देंगे, x की जगह पर क्या रख देंगे, x जगह पर देंगे, 1 plus h रख देंगे, 1 plus h, limit apply करेंगे, 0, plus 1 हो जाएगा, यह जाएगा, यह जाएगा, यह आ जाएगा, यह जाएगा, यह जाएग पर भी है लहल पर बराबर लहल पर पर भी है इसका मस्तर क्या है यह दोनों continuous होगा दोनों values पर है ना चलेगा 48 देखते हैं question no.48 है दिया गया है हमें यहाँ पर वेग निकालना velocity निकालना देखेगा velocity जो होती है वो हो जाएगी i i dx dt d dx of t tx of x चलिएगा plus j यह हो जाएगा d dt of y y वालप्रिम चलिएगा plus k d dt of z हमें क्या करना है यहाँ से निकालो x का देखो d dx यहाँ पहले वाले निकालो dx upon dt dx by d dt of x यह कितना हो जाएगा minus k e t power minus t हो जाएगा और यहाँ से निकाल लीजिए आप d dt of y निकाल लीजिए तो कितना जाएगा minus k 2 sin x हो जाएगा अरे differentiating तो करना है d z dt यह कितना हो जाएगा sin t है तो यह post ही हो जाएगा अब यह सारी value उठाके रख दीजिए यहाँ पर यह कितना हो जाएगा minus already दिया गया है तो minus का जाएगा i e t power minus t plus प्लस को हटाओ तो t यहाँ पर already minus है तो कितना हो जाएगा जाएगा j है यहाँ पर कितना हो जाएगा 2 2 sin t j प्लस एक अवैलू चुछ आपके को रहने को और यह कितना दिया गया है d z dt यह post t दिया गया है यानि कि minus का जाएगा minus t i है कौनसा option से यह पहला वाला option correct हो जाएगा तो चलिए अगला देखेंगे question number 14 question number 49 भी बहुत जाएगा question है जब कोई question नहीं है जब आपके यह सीरा दिया गया है कि post hyperbolic square z minus sign hyperbolic square z की यह होता है हमारा 1 के equal to होता है इसके equal to होता है 1 के equal to होता तो हम यहाँ पे कुछ math for formulae सारे discuss कर लेंगे हैना देखते हैं हम यहाँ पे formulae एक question हमारे पास और बच्चा हुआ है इसका आज की class का वह हम पहले formulae देखते हैं फिर उसके बाद उस प्रशल के हम वापस आ जाएगी ठीक है चलिएगा formulae सारे discuss करेंगे लेखेंगे यहाँ पे जितने भी important formulae है सब का discussion करेंगे देखेंगे यहाँ पे पहला formula को हम sin hyperbolic से सुरू कर रहे है sin hyperbolic 2x sin hyperbolic 2x का जो formula होता है वो क्या होता है यह आ जाएगा 2 sin hyperbolic 2x का sin hyperbolic 2x और यह पिना हो जाएगा पॉस hyperbolic x हो जाता है इसके बाद हम बात करते हैं पॉस hyperbolic 2x की तो पॉस hyperbolic 2x जो होता है वो क्या हो जाएगा यह होता है पॉस hyperbolic square x प्लस sin hyperbolic square x एक तो यह formula हो जाएगा और दूसरा formula हो जाएगा हमारे पास यह हो जाएगा तो यह जाता है बन प्लस 2 sin hyperbolic x और एक formula और हो जाएगा अगर हम इसे pos की term में रखते हैं तो यह हो जाएगा 2 pos hyperbolic square x minus y यह formula हो जाते हैं अगर हम hyperbolic identity की बात करें तो देखिएगा एक identity इसकी होती है pos जो आपसे प्रस्म में पूछी गई है hyperbolic pos hyperbolic square x minus sin hyperbolic square x की value जो होती 1 जो हम लोग pos square theta plus sin square theta बावर बन पढ़ते थे न वो यहाँ पर यह identity इस तरह से होती hyperbolic में दूसरी identity हम लोग 10 और sec में पढ़ते थे यहाँ पर होती है identity वो 10 hyperbolic square x plus sec hyperbolic square x is equal to 1 तीसरी हम pos sec और pot में पढ़ते थे यह होती है pot hyperbolic square x minus pos sec hyperbolic square x is equal to 1 यह तीनों identities होती है इन्हें हमें ध्यान रखना है तो रहा सा inverse pension के formula की बात भी करेंगे इसमें क्योंकि बहुत important है formula ही directly पूछ लिया जाता है देखिएगा एक बिनार अब देखिएगा अब देखिएगा हम inverse बात रखते हैं हम साइन इन्वर्स यह formula की आप लिख लीजेगा आपके लिए बहुत ही important है log और exam में एक प्रस्ट direct आ जाता है इनसे अभी कोई तो सीधा प्रस्ट नहीं पूछ लेता है x square plus 1 के बराबर होता है sin hyperbolic inverse x जो होता है log x plus root x square plus 1 के बराबर होता है cos inverse x is equal to होता है cos hyperbolic inverse x is equal to होता है log x plus और यहां के थोड़ा सा change हो जाता है यह हो जाता है x square minus का 1 और tan hyperbolic inverse x की अगर बात करें tan hyperbolic inverse x is equal to होता है यह formula बहुत important है पूछा गया था log यहां कोट hyperbolic inverse x में आया था देखेगा एक बार यह होता है उपर हो जाएगा 1 plus x divided by 1 minus x कोई दिखेगा अच्छा का भी देखी लीजिए और hyperbolic inverse x is equal to क्या हो जाता है एक बटे दो यह रहेगा ही थोला सा यहां पर इवर्तन आपको देखने को मिलेगा यह हो जाएगा log और यह हो जाता है यहां पर पलड़ जाता है x plus 1 हो जाएगा divided by हो जाएगा एक्स माइनस 1 याद रखेंगे ना यह याद रखेंगे यह याद रखेंगे कफ़ी important formula है चारो formula आपके इनसे प्रस बें पूछे जाते है या तो कभी कभी direct नीप कूछ लिए जाते है तो कफ़ी important है दोनों को यह इन सभी को याद रखेंगे अच्छा अगर कहें तो बता देते हैं चलो दिससे लेते हैं सेक अभी देखेगा सेक का फर्मूला क्या बनेगा जाते हैं यहां पर सेक सेक हाइपर्बोलिक इनवर्स एक्स इजगोल टू होता है लोग बन प्लस रूट बन माइन अफ एक्स स्क्वाइर डिवाइड़ बाइ एक्स और एक और बचा उसको भी डिसक्शन करी लेते हैं पॉस से हाइपर्बोलिक इनवर्स एक्स इजगोल टू यह होता है वन बाइ एक्स प्लस यह लोग आ जाएगा है लोग आता है वन बाइ एक्स प्लस रूट वन माइन अफ एक्स स्क्वार डिवाइड़ बाइड इन्हें लर्न होने चाहिए आपकी जुबान में रटे होने चाहिए जब भी काम आए तो आप इन्हें लिप सको ठीक है चलेगा इसके बाद हम चलते ही अपनी पुराने क्वेस्टन पर यहां पर कॉन्स आप्शन सही हो गया था भाई यह तो आइडेंटिटी ही दी गई थ अब हमें निकालना है यहां पर प्रोडक्त आफ रूट्स दोनों का गुडण फल यानि की a-d a और a प्लस d equal to हो जाएगा minus d भाई यहां की 28 यानि की 28 हो जाएगा आप देखेगा यहां पर 4 हो जाएगा यह हो जाएगा a square minus d square इस दोनों का मल्टिप्लाई कि यह ले रहे हैं और इसकी value 4 रख रहे हैं यह 27 है 428 है काट दीजे 7 आजाएगा यह रखनेंगे आजाएगा 16-7 यानि की 9 आजाएगा d is equal to कितना आजाएगा plus minus 3 तो यहां पर d की जो value दी जई है और plus की 3 दी जई है यानि की option d correct होगा अच्छे जिंदगी वो नहीं जो हमें मिली है जिंदगी तो वो है जो हम बनाते हैं सामने के question number 51 में बात आपको बता दें यहां पर आजाएगा 3 minus का root 8 है न हमारे पास जो answer आ रहे है वो तभी क्या है देखें यहां पर किसमें भी denominator नहीं है मतलब कि हमें क्या करना होगा इसका rationalization किया जाए rationalization करेंगे तो यह हो जाएगा plus का 8 हाना conjugate का गोड़ा करते हैं यानि कि संजुल्मी का गोड़ा करते हैं तीन प्लस root का 8 कितना आ जाएगा भाई यह आ जाएगा 3 plus root 8 नीचे देखेगा a plus b a minus b a square minus b square 3 square minus 8 root 8 square यानि कि 9 minus 8 नीचे कितना बचा एक फुल इलाके हम यह देख रहे हैं कि उपर क्या है अगर यहां पर minus था चिन बदल के plus में आ गया है और नीचे को दोनों को multiply करने पर दोनों को a plus b और a minus b करने पर कितना आ रहा 1 आ रहा यहां भी देख लेते हैं यह कितना आएगđ 8 minus 7 आएगा यह भी 1 हो जाएगा 7 minus 6 आगह भी 1 हो जाएगा root 6 minus 5 आएगा यह भी 1 हो जाएगा और यह 5 minus 2 का चोर नीची 4 आएगा यह भी 1 हो जाएगा मतलब हमें कुछ नहीं करना है इसकी जगब सिर्फ प्लस-प्लस वाले ले ले लेना है देखके गा इस जगह पर क्या रखना है हमें root 3 sorry root 3 नहीं कितना है 3 plus root 8 है फिर क्या है minus bracket में यह कितना हो जाएगा root 8 plus root 7 plus लगा हुआ है फिर 1 by लिखा हुआ है root 7 minus root 6 इसकी जगह कितना आ जाएगा इसके जगह पर आ जाएगा root 7 plus root 6 आगे चलते हैं यहाँ पर minus लगा हुआ है root 6 plus root 5 हो जाएगा और यहाँ पर plus लगा हुआ है यह हो जाएगा root 5 plus 2 अब देखेगा multiply कर लेते हैं से पहले एक बर sign गान तर multiply कर दो root 8 minus यह हो जाएगा root 8 minus root 7 plus root 7 plus root 6 minus का root 6 minus का root 5 plus cancel out करते हैं काटेंगे जो जो कट जाएगा तो ठीक है जो बच जाएगा देखेगा root 8 plus का है और यह minus का यह माइनस का रूट 7 प्लस का रूट 7 यह दोनों कर जाएंगे यह दोनों कर जाएंगे बचा कितना यहां पर 3 बचा और यहां पर 2 बचा यहां पर कितना है फाइप आगे कौन सोपन से रोग जाएगे दो को बट्टे में रखते लेकिन एक आ गया तो रखने कोई जोरत नहीं है कौन कोफ़ों से ही होगा यहाँ पर ए ओप्शन के रिख होगा चलिएगा यहाँ पर पॉस्टन नमबर 52 देखेगा थो हंब्स नमबर 52 देखों multiply करेंगे हैं नहीं हमारे पास कि मैट्वाइस दिए गये गए धो multiply करेंगे सो क्या होता है किस कोलनको इसकी रोस्य होगा है नहीं थिर compare कर देंगे default matrix बन जाएगा देखेगा यहाँ पर कहने को मतलब यह है कि मैं इसे अगर रख लूँ यहाँ पर किसको multiply करना है एकस वाई जड का multiply करना है देखेगा यहाँ पर यह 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 यहाँ यह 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 हो गया इसी तरह second row में जब multiply करेंगे तो कितना जाएगा एकस वाई प्लस जड बराबर कितना दिया भाई 6 दिया है और उसके बाद अब देख लिजे कौन सा मान इसको satisfied कर रहा है जो satisfied कर रहा होगा वही क्या हो जाएगा हमारा correct answer हो जाएगा पहले option से ही शुरू करते है एकस बराबर 1 रखिये वहाँ पे लिखा हुआ है एकस बराबर 1 वाई बराबर 2 और जड बराबर 3 तीनों रखके देख लिए तीनों क अगर satisfied करेगा तो यही answer हो जाएगा चलिए गा रखते हैं यहां पर हो जाएगा 2-2-3 कितना हो जाएगा पहली वैलू हम रखेंगे कितना 2x-2-y-3 तो देखें यहां पर 2x हो गया, मैंस का y हो गया, 3z है यहां पर, यह 3z था, ठीक, 3z हो गया, कोई दिक्तत नहीं, यह हो जाएगा 3, 9, बना पहले वाले कुछ सा डिस्वाइट कर रहा, दूसरे को चेक कर लो, दूसरे चेक करो के 1, 2, 3, कितना जाएगा 6, यह भी आ रहा है, यह भी आ रहा है, चलिएगा, तीसरा सेक करिए, तीसरे में क्या हो जाएगा, 1-2, 3, 1-2 हो जाएगा, प्लस का 3, multiply करेंगे, तो x-y, z हो जाएगा, तो अब देखेगा, यहां पर 3x4 में 2 गया, 2, यहां पर यह भी आ रहा है, 2 यहां भी आ रहा है, यहां साटिस्वाइट क कि यदि बृत्य दिया गया है, बृत्य दिया गया है, कोई बात इस बृत्य के बारे बात करते हैं, दो यहां पर बृत्य दिया गया है, बृत्य की क्योश्चन लिखते हैं पहले हम, ax² प्लस 2a-xy²-4x-1 is equal to 0, वो कि रहा है, यह बृत्य का सम्ही करण है, अब आपको पता है कि जब भी बृत्य का सम्ही करण होगा, बृत्य की जो फॉर्म होती, x²-y²-2gx-2fy-2c is equal to 0 होती है, हम यहां पर यह देखते हैं, कि x² और y² के गुलांग के हमें साब बराबर होना चाहिए, यहां पर x² यह बृत्य कब होगा, जब x² और y² के गुलांग के क्या हो, बर होगे, यहां पर 2 रखोगे, यहां पर 2 रखोगे, 3 दूरी 6, minus 3, यहने कि 3 यह भी हो जाएगा, 3 दूरी 6, minus 3, यह भी हो जाएगा, 3 दूरी 6, minus 3, यह भी हो जाएगा, 3 दूरी 6, minus 4, minus 1 is equal to 0, अब ग्या करें, यह से standard form में convert करें, मतलग कि यह जो 3 है, इन common लेके बाहर यह कितना आजाएगा, x square, plus का y square, minus का 4 बटे 3, x, minus का 1 बटे 3, is equal to 0, यह कितना हो जाएगा, x square, plus का y square, minus का 3, को दो दिवाइट कर दें, 4 बटे 3, minus का 1 बटे 3, आप देखिए, हमें क्या करना है, compare करना है, किस से, इसकी standard form से, इसका जो माना कुरूप होता है, यानि कि इसक standard form होता है, वो क्या होता है, x square, plus का y square, plus 2g, x, plus 2fy, plus c, is equal to 0, अब देखिए, यहाँ पे y वाला टर्म तो है नहीं, है न, y वाला है नहीं, तो x वाले को में दालो, 2g, is equal to दिया गया, minus का 4 बटे 3, minus का 4 बटे 3, 2 second दो, 2 दूनी 4 हो जाएगा, यह आजाएगा, g का मान कितना जाएगा, minus का 2 बटे 3, अच्छा, f वाला टर्म है नहीं, तो f कितना आजाएगा, 0, हमसे पूछा है केंडर, यानि कि center है, हमसे पूछा है, center, केंडर पूछा है, तो केंडर क्या होता है, भाई, वो होता है, minus का g, minus का f, g अगभाईलू कितना है, minus का 2 बटे 3, तो यह 2 अब देखेगा हम साइन थीटा और पॉस्ट थीटा के लिए क्या रख दें जिससे वैलू दो आ जाए यह दिया गया हमें अच्छा एक तो यह तरीका दूतरा क्या है आप इसे चेंज कर सकते हो साइन में चेंज करके दुछात समी चरण बनेगा अपने आप पता चल जाएग प्या होगी ठीक में चेह रहे हैं अगर थीटा पराबर 90 रख दें अपराफिक इतना रखने नब्बर कितना है द नब्बग हो जाएगी और कॉससे चरण नब्बय के वैलू कितनी हो जायगी और कोस्वावर एट थीटा मिला कितना हो जाएगा साइ नबे की फावर एट यmen की एक कócओ सेक नबे यенि 1 और एक क्युत्त हो जाएगा? दो हो जाएगा कौन स् अप्सम से हो जाएगा? ॉप्शन बी यहां पर ढी करेक्ट हो जाएगा चलिएगा इसके बाद दिख पंट कॉश्य वंब возм twenty प्रुपए पारा सो पच्चास पर आठ परसेंट वर्षिक ब्याच की दर से कह रहा है। यहां पर हमें दिया गया है कि CIE और SI है ना यानि कि सक्विद्दी ब्याच और साधाराण ब्याच का जो अंतर है वो निकालना है। इसके लिए डारेक्ट फॉर्मूला होता है पी इसकोल पी इन्टू आर बाई हैंड्रेड की पावर में न। जब भी कभी ऐसा कोस्चेन आएगा जहां पर हमें CIE और SI का डिफरेंस दिया गया होगा डारेक्ट ये फॉर्मूला गीच करेंगी। देखिए कब P क्या है हमारा मूल देन है कितना है प्रिंस्पल कितना है बारह सो पच्यास और आर कितना है आठ बटा सो हो गया और N का वेलू कितना है दो वर्स है ये कितना हो जाएगा बारह सो पच्यास इसे काट दीजिए भाई ये कितना दिया गया है काट देते हैं दो स सरी चार से काट नहीं एल सो कि सब्सक्क्राइब करते हैं बाई आठ रुपए आ गये कौन तो आप्षन सरी हो गया ए उप्षन करेक्ट हो जाए गया यहां पर जब भी डिफरेंस दिया जाएगा तो पी इंटू आर्भाई हैंडट की पावरेंड लगाएंगे चलिए तो यहां पर दिया गया दो वक्र दिये गए हमें एक वक्र दिय कावंता उपर की ओर वो कुछ इस कदर बन जाएगा है यह हो गया हमारा y is equal to x square अच्छा इसके बाद देखो जो y is equal to 4 है माल लेते हैं यह प्रस की 4 है यहां पर कहीं पर आएगी यह लाइन चार यूलिट को प्रॉस करते हैं यह हो जाएगा हमारा 0,0 और यह कित्री दूई यह कौन सी लाइन है y is equal to 4 है ना अब देखिए हम क्या करेंगे सबसे पहला काम हमारा होगा इनके point of intersection निकाल ले है ना जो यहां पर एक कर्व और लाइन एक दूसरे को intersect कर रहे हैं वो point of intersection यानि कि प्रति छेदन बिंदू निकाल ले तो वही दोनों को हल करना होता है है ना y बराबर 4 दिया गया y बराबर 4 यहां पे रख दो 4 बराबर कितना हो जाएगा x square तो x is equal to कितना आजाएगा y plus minus का 2 आजाएगा x is equal to plus minus 2 आ गया y is equal to 4 ही है एक point बन जाएगा 2,4 दूसरा point बन जाएगा minus 2,4 तो यह कितना बन गया है? इधर minus वाला आ जाएगा minus 2,4 और इधर कितना आ जाएगा? यह आ जाएगा 2,4 है ना? अब यह बन गए सारा, अब हमें क्या करना है? अब देखेगा, हमें क्या करना है? इसका area निकालना है, area चुक से प्लस का दो जा रही है चीए ओजै ये लिमट माइनस 2 प्लस 2 है ना और कितना हो जाएगा यह six ना यह वाईक्स में बन रहा है यह तो एक्स बिख चलेगा डिट यह अ जिकालेंगे हाँ पर X, D, X, D, A होता है, हम इसे क्या करते हैं, इसे क्या करते हैं, हम limit कर देते, 2 को लेते हैं, बाहर, 2 को गया लेते हैं, बाहर ले लेंगे, और यह क्या हो जाएगी, limit 0 से A हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, limit हो जाएगी, 0 से 2A, 0 से 2A हो जाएगी, अब देखियेगा, इसके और यह एक्स की जगह पर रखते हैं गे root y और यह हो जाएगा d y यह 2 इंटू अब y का कितना हो जाएगा यह जाएगा दो बटा 3 बन जाएगा limit को apply कर देते हैं, limit को apply कर देते हैं, कितना आ जाएगा यह, यह हो जाएगा, 4 बटा 3, 4 बटा 3, into में रहेगा, और यह हम पर y की जगह पर कितना रखना है, 4 रखना है, 4 रख दो भाई, y की जगह पर 4 रखोगे, तो 4 को क्या लिख सकते हैं, 2 की power दो और इसकी power में क्या है, 3 बटे दो, minus, फिर से क्या रखना, 0, यह हो जाएगा, 4 बटा 3, और into में आ जाएगा, देखो, यह दो लों कर जाएगा, 2 की power कितना हो जाएगा, 8, 8 बटा 1, 8 चोग कितना हो जाएगा, 32 बटा 3, 32 बटा 3 स्क्वेर योनिट है, कौन सा option से ही हो जाएगा, C option यहाँ पे correct हो ज क्या लेंगे हम लोग dot products है, a dot b बरावर कितना होता है, a b cos theta, where a and b are modulus of vector a and vector b, चलिएगा, दोनों को dot रखिये, दोनों को रख लेते हैं, फिर दोनों को dot निकालते है, plus j plus k, 3, dot, फिर कितना है, 3i minus 2j plus k, फिर इसका modulus 2i plus j plus 3k, और modulus लगाना है, b कितना हो जाएगा, 3i minus 2j plus k, और है यहाँ पे positive, इस दोनों को dot product, dot product भी क्या होता है, ii का गुड़ा हो जाता, i square 2 की 1 होता है, और वाट्टे के सारे 0 हो जाएगे, यह हो जाएगा, 6, j volume कितना हो जाएगा, minus 2 आ जाएगा, plus 3 आ जा जाएगा, under root, 4 plus 8, plus, यह हो जाएगा, 9, और यह हो जाएगा, under root, 9, plus 4, plus 8, cos theta, अब देखेंगे, 6, 3, 9, 9 में 2 जाएगे, कितना हो जाएगा, 7 आ जाएगा, equal to, इधर कितना हो जाएगा, 9, 5, 14, 14, 14, गुड़े 14, यानि कि सिर्थ नहां से 14 आ जाएगी, 14 cos theta, शाथ एकन्नम साथ, साथ दुनी 14, यानि कि cos theta पराबर कितना आ जाएगा, 1 by 2, और cos में किसकी value 1 by 2 होती है, यह होती है, cos 60 की value, theta पराबर कितना आ जाएगा, 60 degree, यह न, कौन साफ़न सही होगा, 2 options सही होगा, यहां पर, चलेगा question number 58, question number 58 का answer आप comment करिएगा, क्या आएगा, हम से करते हैं त फटाक से वीडियो का pause करिए, और इसका answer निकालिए, comment section में comment करिए, question number 58 का answer क्या होगा, ठीक है, अपने आपको यह हैं रोपते हुए, पहले से करिए, यह दिया गया है, sin 7 pi 18, हम चाहते हैं कि पाई का value जो है, वो रख दिया जाए, पाई का value कितना होता है, एक्सवासियंस एक स्वासियंस रखोगे, तो 18, 16 कर जाएगा, यहांपे कितना आपको से 10 आएगा, यह बन जाएगा हमारा कितना, sin 10, और यह कितना हो जाएगा, यह बन जाएगा sin 50, और यह बन जाएगा sin 70, अब हम ट्यार हैं कि इनको pause में change कर लिए लिए, क्योंकि हमारे पास pause theta, pause 2 theta, pause 3 लिए theta का जुगार होता है और जुगार से करेंगे तो बहुत आसाल हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा, भई, अगर हम इसे change करेंगे, तो कितना है अगर 90-10, यानि हम इसे कहले लिए, operators, boss 80, यह boss 80 हो जाएगा, और इसे 50-40 90, change जोगा तो, 30 हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा चेंज होगा तो यह 20 हो जाएगा दोरों जोडने पर 90 आना चाहिए अब आप चेंज कर देना जैसे कि 10 है उसको लिखेंगे 90-80, 90-80, 90-80, 90-80 हो जाएगा अब देखेंगा इने फिर से और 2-30 लिख लो, पहरे चोटा वाला लिखो, फिर लिखें कोस 40 और फिर लिखें कोस 80 अब देखें, यहाँ पर पहले वह रहा है ठीटा था फिर यहाँ पर डबल हो गया तो थीटा यहां पर फिर से डबल हो गया, और जब भी कभी हमारे साथ ऐसी situation आएगी, क्या, कि कॉस्स थीटा इन्टू, फिर कॉस्स थीटा हो जाए, इन्टू, कॉस्स फॉर थीटा हो जाए, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, वन बाइ टू की पावर एन, एन का मतलब कितन कितने terms हैं, कितने terms हैं यहां पर, तीन term है हैं न, वन बाइ टू की पावर थीटा हैं, कितना आएगा, एट एंगल क्या है, बिल्डो, डजन्ट मैटर, हैंना, एंगल कितना मैटर ही नहीं है, कोई भी है, कितना आ जाएगा भाई, यह आजाएगा, एक बट्टे दो की पर पहले दो तरीके हैं हमारे पास, एक तो यह है कि कॉस x को, क्रॉस x का जो मान होता है यानिकि जो का expansion होता वो रग दे और log x का expansion रख दे दोनों को calculate कर ले फिर h2 वागे टम को लेके common लेके काट दे, value रग दे, answer आ जाएगे. अच्छा दूसरा तरीका है यह है कि उसे रखेंगे, इतना रखेंगे, calculation करेंगे, उससे अच्छा होगा कि हम क्या करें, check करते हैं यहापे क्या, il hospital की condition तो नहीं बन सकती, है ना, चुकि बहुत ही आसान होता है, ज्यादा तर question na, il hospital base ही होते हैं, है ना, x cos x minus का, यह दिया गय जीरो, cos 0 की value 1, minus log 1, अच्छा, log 1 भी कितना होता है, log 1 कितना होता भाई, यह भी 0 हो जाएगा, बटे 0, यानि कि बन गया 0 बटे 0 फार्म, और जहां भी 0 बटे 0 फार्म बनता है, वहाँ पे हम लगाएंगे, क्या, il hospital लगाएंगी, है ना, चलिए लगाईएगा, देखेंग limit x tends to 0, इसका कितना हो जाएगा, पहले तो 1st second से होगा, x, cos x का कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, continuous, cos x चुप जाव आ जाएगा, sin x, cos x का कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, माइनस का लॉग X से क्या हो जाएगा 1 लफ X हो जाएगा divided by 2X हो जाएगा अब देखेंगा हमने एक बार यूज कर लिया और फिर से लगाते हैं यहाँ पे यहाँ पर यहाँ पर यह तो 0 ही हो जाएगा यह वाला टर्म 1 हो जाएगा यह भी 1 हो जाएगा 1-1 मतलब उपर 0 मिल नीचे देखो नीचे भी 0 मिल जाएगा 0 बटे 0 की फार्म अभी भी मिल रही है मतलब कि हमें लगाना फिर से लॉस्पिटल रूल लगाईएगा फिर से लॉस्पिटल रूल यह कितना हो जाएगा माइनस सुपचाप रहने दीजिएगा है लिए लिमिट एक्स टैंस टू 0 अब एक्स में लगाओगे भै पहले साईन एक्स में लगा दो स्ιαन एक्स में लगाएंगे सध्या सबने डिफरेंट केरेंगे यह हो जाएगा ऑर यह हो जाएगा कॉस्सी और प्लस्सिन करना है इसका differentiation करोगी कि कितना पहन जाएगा 1 plus x की पावर में minus का 1 हो जाएगा तो minus का 1 और यह हो जाएगा 1 minus x की पावर minus 1 minus 1 minus 1 into 1 minus x की पावर minus 2 यानि कि minus 1 by कितना हो जाएगा minus का 1 by हो जाएगा minus का 1 by हो जाएगा कितना यह हो जाएगा 1 minus x का square है तो यह आ जाएगा minus को plus कर देगा इसे 1 by 1 plus x का square आ गया है अभी आपके सामद ही किए divided by कितना 2x अब एक काम करना है मैं यहां पर limit को apply करना है limit apply कर दो यह को limit apply करोगे यह वाला time क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा और यह वाला भी पूरा 0 हो जाएगा इधर देखेगा minus यह भी 0 हो जाएगा plus यह बच जाएगा एक बच बच जाएगा यहां पर बच्छा सिर्फ 1 है ना divided by नीचे क्या बच्छा यह हो जाएगा 2x है यहां भी तो differentiation करोगे कितना हो जाएगा आगे चलेंगे 60 तेरा एक बिंदू पर लगने वाले तीन बल है ना तीन बल संतुलन में है अगर तीन पॉइंट्स जो होते हैं तीनों पॉइंट्स क्या होते हैं अगर एक पुली ब्रियम स्टेज में होते हैं ऐसे तीनों पॉइंट्स कैसे हैं कहरा है कि तीनों पॉइंट्स जो है एक पुली ब्रियम स्टेज में है ऐसे तीनों पॉइंट्स हैं तीनों बल जो है वो कैसे हैं शाम में आवश्था में हैं अगर वो तीनों शाम में आवश्था में हैं तो यहां पर पॉइंट्स हो गया यह क्यूं कर पर चूर हो गया और यह आ जिक होग ik ke सामने जो दोनों बन हुए OUR उनके भीच काफ़ पो विचा है और यहां पे क्यूं के सामने बल यहां बड़比較 गामा तो पर जाल c Wasn't दोल बनवन पच रहे कि जाके समानपाति यहां फो जाएगा साइन बीत आ और बटा हो जाएगा, बटा हो जाएगा, साइन गामा, यानि कि यह कहते हैं कि प्रत्यक बल जोगा नथे दो बलों के दिए इसके कोण की जयाक है, यानि कि साइन के प्रोपोर्शन नल होता है, और यह रूल क्या है, इस रूल का ही तो नम है लामी स्थ्चोरम, एक यह 2013 में कि प्रश्ट चले घसे बाइघ रखेसं और 2021 को प्रशन पूछा गया था ही te वीडियो को पॉस्ट करिए और कमेंट सेक्षन में कमेंट करके बताइए कि इसका एंसर क्या होगा 10 inverse x plus y 1 minus xy बहुत आसान है बहुत फेमस क्वेस्टन है इसलिए आपको तुरंट आ जाना चाहिए आप तो कमेंट करके तुरंट बताइए चलेगा यह कितना हो जाएगा भाई यहाँ पर वैलू दी गई है इसकी जगह पर x की जगह पर 1 बटे 2 है और y की जगह पर 1 बटे 3 है 10 inverse है ना 3 प्लस 2 बटा 6 divided by कितना हो जाएगा 6 minus 1 बटा 6 6 से 6 कट जाएगा कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 10 inverse एंसर आपका आ चुका होगा 6 minus 5 कट जाएगे दोनों है ना कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 10 inverse 1 यानि कि 10 inverse 5 by 4 यानि कितना जाएगा 45 आ जाएगा कौन सा आप्टन से यह हो जाएगा 2 option यहाँ पे correct हो जाएगा 62 देखेंगे 62 भी एक अच्छा बहुत ही अच्छा प्रश्न है यहाँ पर fx दिया गया है 3 cos square x plus यह है 4 sin square x plus cos x by 2 plus sin x by 2 तो रहाँ से modify करेंगे question को यह कितना हो जाएगा देखो यहां से इसको अगर हम लिख दें तीन plus sin square theta तो तीन इन दोनों में common आ जाएगा हाना यह जाएगा cos square x plus का sin square x अलग किया था एक ना एक sin square theta बच जाएगा theta नहीं x है हाना theta की तो भी से यादद 3 plus और यह हो जाएगा cos x by 2 plus यह हो जाएगा sin x by 2 अब देखें यहां पर इसकी value कितनी हो जाएगी तीन हो गई तीन उड़े एक हाना तीन बचेगी ना सिर्फ प्लस यह हो जाएगा sin square x plus यह हो जाएगी cos y2 और यह हो जाएगा sin x y2 अब देखेंगा यहां पर समझेगा चीजों को जो sin square x की जो इसकी maximum value होगी इसकी maximum value होगी 1 होगी इसकी maximum value किसको होगी 90 बे होगी 1 हो जाएगी अब बात करते हैं इनकी maximum value की यहां पर भी इन दोनों की value होगी ना xy2 है तो cos xy2 चुकि हम एक्षी जगर पर 90 रखेंगे 90 में ही होती ही maximum value तो यहां पर 90 रखेंगे तो 45 हो जाएगा यानि कि इनकी maximum value हो जाएगी वो कितना हो जाएगा यहां पर इसकी maximum value कितनी हो जाएगी 1 हो गई 3 plus a plus under root 2 इतना हो जाएगा 4 plus under root 2 कौन सा अपर जाएगा c option यहां पर correct हो जाएगा चलिएगा next question तिरसर तिरसर यह कह रहा है कि यदि एक बस इतने किलो मीटर की अभ़म से क्या कह रहा है दोनों की चालों में अनुपात निकालना है दोनों की speed का ratio निकालना है अच्छा speed बराबर क्या होता है speed बराबर होता है distance upon time distance upon time तो हम क्या करें दोनों की speed निकालना है पहले की निकालों speed s1 बराबर किसने आ जाएगा कितने distance है 195 किलो मीटर है कितने time में चल रहा है यह चल रहा है तीन घंटे में है ना और s2 दूसरी distance दूसरी वाली रेल गाली की distance कितने चल रही है वो 300 किलो मीटर चल रही कितने time में चार घंटे में अब हम से कह रहा है कि दोनों का ratio निकालो एक सो पंचानवे बटा तीन रेशियो निकालना इसके साथ इसका पहले से यह आजाएगा धीन पंद्रा 17, 25, 32, 24, 25, 25. पैसाथ अनुपाते कि चतर अब पांस से काड़ेंगे तेरा आएगा पंदरा आएगा यानिक यह इतना आगया तेरा अनुपाते पंदरा को साई होगा श्री ओप्सन जोगा वो करेक्ट हो जाएगा है ना दोनों की स्पीड में रिश्यो पुछा था निकाल लिए कोस्टन न देखेंगे चलिएगा यहां पर दिया गया है एक्स स्कूर देखें मासा है पहले हमें क्या करना होगा इसके प्रेक्टर करने होगा इसके प्रेक्टर करना होगा इसके प्रेक्टर करना होगा इसके प्रेक्टर करते हैं यह हो जाग एक्स स्कूर मुल्टिप्लाई करेंगे ब्रहाइर को 2 यहां पर कितना आ जाए गए बीच वाले पद को मतलब को में तोड़ना है यह मैनस का 2xy ले ले हैं मैनस का 2xy ले मल्टिप्लाइकर ने मैनस का 2xy का 2 y. कटीक राओज का 2xy ले. लेजर बथπα भीच को 2x Bagvory ले. यहाँ पर x-2y पॉमन ले लो यह हो जाएगा x plus y अच्छा इसके गुड़न खंड हो गए x-2y और x plus y दूसरे वाले के फेक्टर भी कीजिए इसी तरह 2x स्कूर माइनस का xy और माइनस का y स्कूर मॉंटिपलाई करते हैं देखों यहाँ पर यह हो जाएगा 2x स्कूर यहाँ पर भी माइनस का 2xy रखेंगे प्लस का xy रखेंगे माइनस का y square multiply करो भाई 2 common ले लो यहाँ पर 2 x common ना x minus का 2 y यहाँ बचेगा और उसके बाद plus का y common लेगे x minus का y यहाँ बचेगा अच्छा तो यह 2 तो निगल जाएगा ना भाई 2 तो यहाँ भी है ना यह कितना हो जाएगा बन जाएगा 2x प्लस y और x minus y अब देखे इन दोनों में क्या common है बोगो यहाँ पर x minus y के अगर बात करें क्या common है x minus y यहाँ तो है यहाँ भी यहाँ नहीं है 2x plus y वहाँ नहीं है x plus y यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है यहां है वहां में वह कोई भी ऐसा पद नहीं है जो कॉमन ही जब कुछ भी नहीं होता तो उसका स्व क्या होता है वन कितना होता है वन और वन ऑप्शन में है नहीं तो क्यों सबसेट पूछे गया अब देखेगा यह सिंगल्टन सेट है सिंगल्टन सेट है और इसके हमें नीकालने है उप्शमुच्य गंधि उप्शमुच्य सभी होता है वं लनों होते है और इसके अलाबा को यहां आयगा नहीं तो कौन सबसेटन सहीं हो जाएगा बी ओप्शन सहीं हो जाएगा इसके बाद देखेगा question number 66, इसका answer comment section में comment दर के बताईए कि क्या है, लेकर यहाँ पर दो बिंदू दिये गए है, और रखते हैं है एक point है P, और एक point है Q, P के coordinate दिये गए है 1, 1, minus 1, Q के coordinate दिये गए है 2, 3, 1, हमें क्या करना होता है, इसका흡़ सबसे पहले हम निकालेंगे यहाँ पर direction ratio, सबसे पहले हमनिकालेंगे यहाँ पर direction ratio, तो देखेगा, A क्या हो जाता है वो होता है, यहां पर रखेंगे, सारी वैलूस दी गई है, हमें X1, Y1, X1, यह हो गई, X1, Y1, Z1, और यह हो गई, X2, Y2, Z2, रखेंगा, यह कितना हो जाएगा, X2, minus X1, 2 minus 1, 1 आ जाएगा, एक इतना आ गया, एक, भी पराबर कितना हो जाएगा, y2 minus y1, 3 minus 1, 2 आ जाएगा, और c का मान कितना हो जाएगा, z2 minus z1, z2 minus z1, 1 minus plus 1 हो जाएगा, 2 आ जाएगा, अब हमें निकाल लें, direction cosine, तो direction cosine का तरीका क्या है, निकाल लें, direction cosine, जिन्दिम बोलते हैं, दिक पोच जाएग, दिक पोच जाएग, क्या होती है, वो होती है, a by root a square plus b square plus c square, comma, b by, कितना हो जाएगा, a square plus b square plus c square, और कितना हो जाएगा, c by root a square plus b square plus c square, है न, चलिएगे, सारी value रखेंगे, यह कितना हो जाएगा, अब थोड़ा सब्सक्राइगे, देखें, एक value कितना हो जाएगा, एक value एक है, बटे, अंडर root, एक का square, प्लस दो का square, प्लस तीन का square, दो का square, चार, चार, आठ, एक नौ, root, तीन आ जाएगा, यह 3 हो जाएगा, बीटा value, दो बटे तीन, यह भी हो जाएगा, दो बटा तीन, है न, यानि कि क्या आगई, यह आगई हमारी, एक बटा तीन, को मा, दो बटा तीन, को मा, दो बटा तीन, कौन सा option सही हो गया, सी option यहाँ पर correct हो जाएगा, चलिएगा यहाँ पर 67 करते हैं, यह 67 को करने के दो तरीके, एक तो क्या है, हम सभी को वहीं simple सा लो लगा के इसे करें, है न, determinant का rule यूज करके जोड़ दे, R1 is equal to R1 tends to R1 plus R2 plus R3, फिर कॉमल ले, यह करें, दूसरा एक तरीका में आपको बताता हूँ, जो आपके अज़ाम की द्रश्टी से बहुत अच्छा होता है, देखेंगा, हमें यहाँ पर put कर देना A बराबर 1, अगर A बराबर 1 से option नहीं आते हैं, तो फिर B बराबर 2 और C बराबर 3 रखना है, वैसे A बराबर 1 से confirm हो जाता है, 90% cases में solve हो जाते हैं, लेकिन अगर नहीं पसते हैं, यानि 80% तो solve भी हो जाते हैं, 20% की case में आप A की value 1, B की value 2 और C की value 3 अपलाई करके देखिएगा, चलिएगा, यहाँ पर रखते हैं, देखो यह हो जाएगा 1, minus 1, minus 1, तो कितना बचेगा, minus का 1 बचेगा, और यह तो एक ही जगह पर 2, 1 रखते हैं, 2 हो जाएगा, यह भी 2 हो जाएगा, और यहाँ पर कितना बचेगा, minus का 1 बचेगा, और यह भी 2 हो जाएगा, फिर यह 2 हो जाएगा, यह 2 हो जाएगा, यह 2 हो जाएगा, हल करते ही दो लोगो, हल करो भाई, यह कितना हो जाएगा, माइनस का 1, और यह छोड़ जाएगी, यह छोड़ जाएगी, कितना हो जाएगा, 1 माइनस का 4, प्लस का 1 हो जाएगा, माइनस का 4, माइनस 2, फिर यह छोड़ जाएगी, यह छोड़ जाएगी, कितना बचेगा, फिर माइनस का 2, माइनस का 4, माइनस का 2, माइनस का 4, माइनस का 2, माइनस का 4, माइनस का 6 हो जाएगा, फिर प्लस का 2, अब क्या होगा, अब क्या होगा, यह चोल जाएगा, यह चोल जाएगा, यह हो जाएगा, 4 प्लस 2, चल्कुलेट करेंगे इसे, देखो यहां पर माइनस का 1 है और यहां पर minus का 3 बचेगा, ति यह 3 हो जाएगा, और plus के 12 हो जाएगा, plus के 12 हो जाएगा, 12 दूनी 24, 24 तीम कि इतने हो गए 27, अब देखे, इसे हल करने पर कितना है, determinant को solve करने पर इसकी value कितनी आगे, पर किसे हो गएगा, अब वो option try करेंगे, जहां पर a बराबर 1, b बराबर 1 और c बराबर 1, a बराबर 1, b बराबर 1, c बराबर 1, सबकी जगह पर 1 रखता है, आपने, जहां पर वो option try करेंगे, जहां पर 27 आजाएगा, इज़ों को यहां पर कितना आजाएगा, 1 प्लस 1 प्लस 1, यह तीन आएगा, पहला नहीं हो सकता, जूसरा option try करेंगे, यह कितना हो जाएगा, भाई, 1 प्लस 1 प्लस 1, का square 9 आजाएगा, यह भी नहीं हो सकता, इसे करो, 1 प्लस 1 प्लस 1 का cube, यह आजाएगा सकता, इससे न, कौन साफ्टर से हो जाएगा, यहां पर, C option, correct हो जाएगा, C option क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, चलिएगा, इसके बाद 68 देखते हैं, 68 में factor खोजने, कि कौन सा इसके factor दियेगी, तो हमें क्या करना है, खोजने का सबसे बेस्ट तरीका है, इसमें आप पहले उपर, X is equal to 1 रखे देख लो, फिर नीचे जिस option में X is equal to 1 रखने पर वो आ जाएगा, रखे देखे, यहां पर रखे, कितना हो जाएगा, X बराबर आप 1 पुट करो, देखेगा, इसकी value कितनी हो जाएगी, X की power 4, plus X square, plus 25, तो आप कितना हो जाएगा, 1 plus 1 plus 25, 22, 27, अब देखे, जिस option में रखने पर, चुकि इसके factor ही तो है, भाई अगर यह 27 है, 27 है, 27 है, 27 है, 9 गुड़े, 3 लिख दो, चाहिए, 3 गुड़े, 9 लिख दो, जो भी आप लिखना चाहो, यह आएगा, 7 I C, तो यहाँ पर दोलो factor गलाग कर दिये गए है, factor गलाग कर दिये गए है, देखते हैं, आप एक करते हैं, पहले वाले option को try करो, पहले option, option A को try करो, यह कितना हो जाएगा, 1 plus 3 plus 5, यानि कि यह हो जाएगा, पांस ती ना ठीक, 9, कितना हो गया, 9, बुड़े, और यह कितना हो जाएगा, 1 minus 3 plus 5, 6 मितने हैं, यानि कितनी 27 आ रहा है, पहले option से ही आ रहा है, तो यह option कर रिख हो जाएगा, आप आगे चेक कर लीजेगा, उनमें से किसी में नहीं आएगा, चाहते हम आपको चेकर रवा जाएगा, यह तो सेम है, यह तो 9 ही रहेगा, और यह कितना हो जाएगा, 1 plus 3 minus 5, तो minus 1 आ जाएगा, यह minus 9 आ रहा है, यह नहीं हो सकता, यह option नहीं हो जाएगा, क्याना चाहिए, यह तो डायेक्ट रखे आपकर सकते हो, दूसरा इसने थोड़ा सो सोचा जाए, सोचा क्या जा सकता है, अब चुक्किन देखो, इसमें अगर अलफा की वैलू मालनो, कि आप पहुंद उसर 60 और 30 लेनो, चोलो मैं थोड़ी देरी के लिए, 60 मैंने ले लिए अलफा और यह ले लिए 30, 60 माइनस 30 कितना हो जाएगा, 15, फिर वो 10 15 वाला जाम ख़ला होगा, हम कोई ऐसी वैलू रखना चाहते हैं, जिसे वाइटू करने पर भी कोई 10 साग नहों, आराम सा उसकी वैलू हमें पता, तो अगर बताओ, अलफा बराबर हम यहां पर 90 रखें, कितना रखें, 90 रखें, बीटा की वैलू 0 रखें, नब्बे अंस रखें और इसकी वैलू, बीटा की वैलू 0 रखें, तो पैंटा, 90 माइनस 0, 90 बते 2, 45 आ जाएगा, यानि कि काम किया जा सकता है, आसानी से, यानि कि कितना रख लें भाई, अलफा बराबर रखें, 90 रखें, थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, कि क्या रख आ जाए, अब जबो यहां पर मुझे पबाद चल गया, कि 90 माइनस 0, 45 आगर टेंस नहीं पा लेंगे, यानि कि यार वो बाई टू में आ जाए, फिर 15 बटे दो आ जाए, इस तरह के कुछ नहीं लेगे, हम अलफा बराबर 90 रखें, पहले एक्स कामान निकाल ले, बीटा बराबर 0 रखें, य कामान निकाल ले, फिर यहां पर एक्स और य कामान रख दे, फिर जो अप्सन से सैटिस्माइट करेगा, उससे ले लेंगे, चलियेगा, एक्स इक्स इगोल्टू कितना हो जाएगा, भाई, यह हो जाएगा, कॉश नब्वे प्लस आई साइन नब्वे, कॉश नब्वे की वैलू 0, साइन नब्वे की वैलू 1, हो गई यानि कि अब हमें निकालना है x minus y बटा में x plus y क्यों हो जाएगा i minus 1 divided by i plus 1 उपर निचे multiply कर दीजिए i minus 1 conjugate का multiply करते हैं i minus 1 उपर कितना हो जाएगा यह हो जाएगा i square minus का 1 divided by निचे कितना हो जाएगा भाई आए पोल स्क्वेर बन जाएगा उत्तर ना plus 1 हो जाएगा माइनस का 2i माइनस का 2i हो जाएगा divided by नीचे कितना हो जाएगा i square minus 1 यह निकि यह दखो plus 1 और minus 1 cancel हो जाएगा i square की value आप minus 1 रख़ेगा दोनों cancel हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा, इसकी value आई अब ऐसा option ट्राइगा जिसे रखने पर i आ जाएगा, अब देखो यहां पर, यह हो जाएगा 90 बटा 0, यहां से यहां से आईगा ही नहीं, यहां से देखो 90-0, यहां से देखो 90-0, 45 यानि कि 1 आ रहा है लेकिन i नहीं आ रहा है, यानि यहां पर देखो अरे इसका value तो एक निकाल चुके है, i गुड़े 1, i आ जाएगा, यहां से आ जाएगा, यहां से आ जाएगा, यहां से आप्टन तरही हो जाएगा, शी आप्टन करेक्ट हो जाएगा, अलफा का value आप 90 रखो 90-0, 45 आएगा 10, 45 के value 1 हो जाएगी, i गुड सक, root 3 by 2, x minus 1 by 2, यहां दिया गया है, कोई बात नहीं, हम चाहते हैं कि, हमसे इन्होंने कह दिया है कि यह belong कर रहा है, minus 1 by 2 से 1 तकी belong कर रहा है, मतलब कि x की value 1 भी ली जा सकती है, एक बार x is equal to 1 लेके, हम option को decide करते ही, पहले, देखेगे, अगर हम f1 लेना चाहें, f1 रखते क्योंकि minus 1 बटे 2 से 1 की value acceptable है, हम x की value 1 बटके देख रहे हैं कि क्या आएगा, ठीक है, shine inverse, वैसे हम पहले और भी और भी देख सकते हैं, क्यों को under root 3 हो जाएगा, और यह तो 1 हो जाएगा, x into 1 minus 1 बटे 2, root 1 minus 1, यह तो 0 हो जाएगा, यह नहीं कि इतना आ गया, shine inverse, under root 3 बटे दो बस बचेगा, इधर कमान पूरा 0 हो जाएगा, under root 3 बटे 2, यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, shine inverse, shine, 60 कमान उता, under root 3 बटे 2, यह नहीं कि f1 कितना आ गया, 60 अंस आ गया, f1 कितना आया, भाई, 60 अंस आ गया, देखें, यहां पर थोड़ी से प्रूटी है, यह जो bracket inverse x minus 5 by 3 है, sine inverse x minus 5 by 2 है, sine inverse x minus 5 by 4 है, यह bracket नहीं होना चाहिए था, देखेंगा, option satisfied करवाद है, जिसमें x is equal to 1 रखने पर 60 आ जाए, वो answer सही हो जाएगा, यहां रखो, तो 1 रखेंगे, sine inverse 1 minus 5 by 2, 90 minus 90, 0 हो जाएगा, पहला option नहीं होगा, फिर 1 रखो हो यहां पर, sine inverse 1, 1 का मतलब होगा है, 90, 90 और minus का कितना 60, 30 आएगा, यह भी नहीं होगा, sine inverse 1 minus 5, 30 है ना, यह तो हो जाएगा, 90 minus 30, 60 हो जाएगा, देखेंगा, इस option का अपर बाद लिखा देखेंगे, sine inverse 1, यह लिखा हुआ, sine inverse x minus 5 by 6 लिखा हुआ है, गल्ती है, इसमें typing mistake है, sine inverse 1 हो जाएगा, minus 5 by 6 हो जाएगा, कि कितना हो जाएगा, sine inverse sine 90, 90 का मतलब 5 by 2, minus 5 by 6, यहनी कि 90 minus 30 कितना हो जाएगा, साथ हाँ जाएगा, तो साथ यहाँ भी आ रहा, साथ यहाँ भी आ रहा, आप्सी साइगा, चलेगा, कौन सा option सही होगा है, आप्सी सही होगा, जब कि यह नहीं हो जाएगा, 3 का sine inverse x minus 5 by 6, चलेगा, next देख, question number, तेखते हम लोग 71, question number 71 में करा, x square के साथ एक से समा कलन कीजिए, बहुत ही बहतरिन question हो, यहना अच्छा question होगा, देखेगा, integration करना है, integration करना है, अब देखें, integration करेंगे, कर लेंगे integration, इसकी x square के साथ h, हैना, जब x के साथ h करते हैं, तो dx होता है, जब x square के साथ h करेंगे, तो dx square हो जाएगा, हैना, चलेगा, यह हो जाएगा, f को x, और यह हो जाएगा, dx square, रखेंगे, integration, fx का value रखते हैं, fx का value दूना है, root 1 plus x square, dx square अब देखिए इस प्रशन के बारे में बिल्कुल नहीं सोचता है यहां भी x square है और x square के साफ़ के एची कर रहे हैं मतलब कि एकदम संपल यह 1 plus under root t type का है under root t है ना कोई दिखते हैं देखिएगा तो इत्व हो जाएगा यह जाएगा इंटीग्रेशन ही से लिख सकते है एक बास एकड़े दो ix square की पावर बीकितना यह sudah 1 plus का x square की पावर कितना हो जाएगा nу plus 1 हूता है एक बाटे 2 प्लस 1 जोएड बढAttे बाई To beaster 2 plus c. यह बन जायगा, convert होके कितना आ जायगा? यह convert होके आ जायगा 2 बटा 3 2 बटा 3 और 1 plus x2 की power 3 बटा 2 को बटा 3 आपको सही वो जायगा अब जो जैना इना भी वाल आस्के दो आतुले नहीं नहीं आ यह आगया एंगे चले और दो चरो के रैकिक समी करान का ग्राफ करना दो चरों के रैकिक वाले डैकिट वाले रैकिक समी के रण का एय उसटेंडर फाद्रिन इसके सब्सका अगराफ हमें एक स्टेंडर लाइं इसका आप्सील्गा मिली है एक स्टेंडर लैन इसका ग्राफ मिलता उर यह उसके स्टेंडर फाद्र क्वार्म होता है एक सारल रेखा होगी कुर्ष्टन नमर 73 में हमसे कह रहा है कि अब आल इस प्रोजेक्टेट लीड़ देगे इसकी अपुटि-णीटर पर सेकेंड एड़ दा एंगल जानी कि एंगल प्रोजेक्शन दिया गया है थर्टी प्राम दा वर्जन तर एक इस से तर्का गया को जिट इस रेंज आना होरिजन प्लेंट इसकी रेंज क्या होगी यह हमें बताना है तो देखेंगा यहां पर हमें यू दिया गया है तो रेंज इस गोल टू आर इस गोल टू होता है यू स्क्वायर साइन कू थीटा अपान जी अच्छा यू का वैलु रखेंगे कितना है 49 गुने 49 अजाएगा थीटा कितना है भाई 30 से 60 हो जाएगा साइन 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 की वैलु मी रख दो नैन पॉइंठ अब देखते हैं हमें तसमलों घटा देना है तो दस एक जीरो पर पर पखुँद जाएगा ना अब तो चली का डेते। 4949494992 992 2 से काट दीज़े 2 5 10 है आप कितना आ गया multiply कर लिज़े 49 गुढ पांस करेंगे 245 आ जाएगा under root 3 अपी जगा पे नीचे 2 बचा 245 under root 2 हैना कितने meter आ जाएगी इतनी meter आ जाएगी और आप तूं कौन से सभी हो जाएगा सिर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगर रेंज पूछी गई थी तो आपने बता दिया अगर हमसे फ्लाइंग टाइम पूछा गया होता तो फार्मूला क्या यूज करते हो ती इस पॉल्टू होता है 2u sin theta upon g अगर हमसे height पूछा गया होता तो maximum height वो क्या होता है u square sin square theta upon 2g यह तो तीन फॉर्मूले याद रखेंगे इन फॉर्मूले से बेश डेट क्वेश्टन फ़रगा रहता है एक दो question आपको मिल ही जाएंगे देखिएगा यहां पर इन्होंने दिया है कि x is equal to इतना है तो x की power n कितना हो जाएगा यह हो जाएगा cos theta plus i sin theta अच्छा ही से हम क्या बोलें कि इसकी power में n है इसकी power i theta तो गोलते है ना आई-लर तो आई-लर फिवर्म के साब क्या हो जाएगा e की power i n theta यह बन जाएगा और 1y x की power n कितना हो जाएगा यह हो जाएगा x की power minus n आप x की power में कितना हो जाएगा e की पावर में i theta होगा x और उसकी पावर में minus n है ये बन जाएगा e की पावर में minus i n theta हमें क्या करना है करा दोनों को जोड दीजिए कितना हो जाएगा ये x की पावर n plus 1 by x की पावर n ये हो जाएगा e की पावर i n theta plus e की पावर minus i n theta कि य क्या लिखेंगे यह लिखा जाएगा कॉश एन थीटा प्लस आई फिरसे वही उक्राणे वाले रोप में रखना है तो यहां पर माइनस हो जाएगा यह जाएगा कॉश एन थीटा- का आई साइन एंड थीटा यह दोनों कैंसिल हो जाएंगे वैसे प्रश्ण आपको करने जोरुत हैं कि प्रश्ण आपको याद होना चाहिए यह याद टाइप का प्रश्ण है यह आपका टाइम बचाएगा यह याद रहेगा इसमें कुछ नहीं करना होता है औरली हो जाता है अगहाँ करने प्लस आई साइन ठीटा यहाँ तो कोई टेंसन नहीं है नीचे से काम रहना पड़े गदा पता है कि अगर हम इसे e की पावर i theta में बनाना चाहे तो नीचे से i common लेना पड़ेंगा नीचे से i common लेते हैं तो यहां पे common है वहां तो ठीक है निकल जाएगा जहां पर नहीं है वहां से divided हो जाएगा साइन थीटा हो जाएगा पूरे की पावर में कितना है ऊपर उपर वाले को थीटा होगा ये स्क्वयर हो जाएगा e i square हो जाएगा, minus 4 यानि कितना आ जाएगा, minus का i, रख लीजए यहां पर, यह हो जाएगा, cos theta minus का i, sin theta, यह पूरे की power में जितना है, 4 है, पूरे की power में 4 है, तो यह आ जाएगा, e की power में, i theta divided by, i की power 4 होगी तो उसकी value बना जाएगी, फिरहाल अभी में उससे कोई मतलब नहीं, e की power minus 8 theta, e की power में कितना है, 4 है, अब देखेगा, e की power में i theta, नीचे क्या हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, इसे हम लिख सकते हैं, i की power 4 बाहर निगाल दे, i की power 4 बहुत देर से उसी चक्तर उनों पर है, और इसे उपर ले जाओ, e की power i theta हो जाएगा, इसकी power में कितना, 4, अच्छा, i की power 4 की value कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, 1 हो जाएगी, e की power कितना हो जाएगा, यह i theta, i theta दोनों जुड जाएगे, 2 i theta हो जाएगा, आप पावर सिचुछन में दोलों पावर का मल्टिफलाई, टीची पावर में कितना हो जाएगा, I 8 थीटा, I 8 थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, Cos 8 थीटा प्लस I sin 8 थीटा है ना, कितना ? यह आ जाएगा, Cos 8 थीटा प्लस I sin 8 थीटा, सेडियां मुभारक हो उन्हें जिने च्छत तक जाना है हम मुसाफिर है यारो हमें अपना रास्ता खुद बना नमस्कार दोस्तों मैं उदैशिंग मैफ्स गूरू यूटूब चैनल पर आप सभी का हादिक स्वागत करता हूं और आज हम लोग दुस्तस करेंगे क्रिविटी मैथमेटिस 2013 का पेपर जिसमें क्वेश्चन नमबर 76 से हेंडेट तक के प्रश्णों को समलिक किया गया है क्वेश्चन नमबर 77 में मैं डिस्कस करूँ उससे पहले आप से बता देता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम और वाट्सअप ग्रूप जॉइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है हम चाहेंगे कि आप उसे जॉइन कर लें जो कि वहाँ पे आ एक पर्टिकल पर कारे कर रहे हैं ऐसे चिट्वेशन हमें क्या करना होता है तो डोनों फोर्स को हम जोड देंगे तो जोड देंगे 3i प्लस जे माइनस 3K में जोड़ना है 3I प्लस जे माइनस के जोड़ने पर कितना आ जाएगा 7I प्लस 2J माइनस का 4K फिर क्या करना हमें displacement निकालना है displacement के लिए वो क्या कर रहा है अब देखेगा point A था A से कहां तक display किया गया दिस्प्लेड़ किया गया P m. पॉजिसन वेक्टर दिया गया था 2I प्लस का 3K और B के पॉजिसन वेक्टर दिये गये था 5I प्लस का 4J प्लस का ट है हमें निकालना किए हम पर Hydra A B वेक्टर G यहां पर दोनों को क्या करेंगे हमें डाट्ट प्रोडक्ट निकाल देना अब आपको पता है कि जो डॉट्ट प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है इसके बाद हम को डिस्कस करेंगे यहां पर question number 77, एक जहतरीन question is 77 देखेगा, इस question में हमें क्या करना है, सबसे पहले न, घरा दरस्द, हमें क्या करना है, सबसे पहले में क्या करना है, उपर वाला जो वृत्ति दिया गया है, क्या x square plus y square minus 6x plus minus 14y plus 48 is equal to 0, हमें क्या करना है, इसके center और इसके radius निकाल लेनी है, चुकि हमें पता है कि हमें यह पता करना होगा, कि दोनों के केंद्रों के बीच की दूरी है, और तरिज्जव के योग का क्या चक्कर है, तो यह दोनों बराबर है, अगर दोनों बराबर होंगे, तो क्या होगा, दोनों 72 परसि करेंगी, ल c1 c2 c1 c2 जो है को कम होगी यानि कि त्रिजाएं को योग ज्यादा होगा तो क्या होगा फिर एक दूसरे को प्रतिचेद करेंगे तो फिर हम क्या करेंगे यहां पर हमने क्या किया को प्रतिचेद कि एक होगा तो दो चली सकतिक दोकि तूस अधाल चुर्म्य टो जीरो का जाएंगे माइनस्कर 6 जूसरे कि घ्म्दा अधर अभूस है और सथरी आपके चाहरोच होगा है क्या इसन या गप्रमाइनसा फिर तो slash dot लिए हम क्या करेंगे पर आ्रवन निकालेंगे उससे पहले मिसके पास दिया जाते है तो क्या हो गया है यहाँ करेंगे दूसरे बिति की समिकनट दी जए इसफे वह क्या दी गई है हमें क्या करना है यहाँ पर अब निकालना है दो ढम के वीच की डूरी गोल स्फेंस बेलिह बी देगन के घौरे सट पर जाएगटि पहले बाली कि ट्रिज्य निकालो प्रज्ज्य का फर्मूला क्या होगा है अंडर رूग जी स्कूर कि पहले वाले के लिए G कितना है 3 है F कितना है 7 है 48 है तो कितना हो जाएगा 9 याने 3 का कि स्क्वेर नाइन प्लस 7 का स्कूर रूइन 4 मैं सब्सक्राइब अरूट 10 का मान कितना आएगा 3 का मान कितना हो जाएगा G square यहां पर से खेकीः ना बार से सारे 0 है तो कितना हो जाएगा 9 का square तो कितना हो जाएगा root 9 को तर 2 हो जाएगा अब देखें यहां पर करके देख दोनों को त्रिज्जाओं का yog जो आएगा वह 6 रिसमलों कुछ आएगा लेकिन केंदरों के बीच की दूरी क्या है साथ है, है न, मतलब कि दोनों प्रिज्याओं का योग साथ तो नहीं आएगा, साथ से क्या आएगा, छोटा ही आएगा, कहने कि मतलब जब भी ये ऐसी सिच्वेशन होगी, कि केंद्रों के वीच की दूरी क्या हो, बड़ी हो और प्रिज्याओं के वीच का योग जो हो, पर्स रेखा हो जाएजी, एक ये कॉमन वाली हो जाएजी, ये तरयाक इसपर्सी बोलते हैं इसे, और ये भी तरयाक इसपर्सी, इस तरह से चार इसपर्स रेखा हैं हमारे पास, खीची जा सकती है, कब इस सिच्वेशन में, जब क्या हो, दोनों वित्त एक दूसरे को बि और ये तरयाक इसपर्सी होगी, तिरी अक्षर इचा चुटे होगी, ये गई और इस तरह से चार इसपर्स रेखा हैं क्युछी जाएगी, अच्छा, एक और बात करते हैं हमारे लीजे कि इस पर्स ना करते हैं, इस सिच्वेशन में क्या होता हमारे पास, ये दूर दूर कर रहे तो एक situation यह हो सकती थी कि दोनों एक दूसरे को किस पर्स करते हैं यह और यह इस दौरान कितनी common, common parts की पुझा की जा सकती है जी डखते हैं, एक तो इन दोनों को touch करती हुई कि 20 से निकल जाएगी common part, दूसरी यानि कि जब एक दूसरे को बाहता external touches करेंगे, तब यह क्या होगा, तीन इसपर्स रखाएं, हिची जाएंगे, अच्छा अगर एक दूसरे को क्या हो, यह अंदर इसपर्स करें, सिर्फ और सिर्फ ओनली one common part की जा सकती है, लेकिन अगर दो गृत्त, एक दूसरे को फिटी छेद करते हैं, इस situation में सिर्फ और सिर्फ दो इस पर्स रखाएं की जा सकती है, अगर दोनों गृत्त, एक दूसरे को इस पर नहीं करते हैं, यानि कि दूसरा गृत्त, एक गृत्त दूसरे गृत्त के अंदर है, इस situation में कोई भी common tangent नहीं क पीची जा सकती है, क्योंकि ऐसा कुछ area ही नहीं जहां तो दोनों common हो, ठीक है, तो दोनों में common tangent नहीं पीची जा सकती, चलिएगा करेंगे next question, question number 78, 78, के रहा कि if the height of the 5 percent, 5 percent की height है, वो दी गई हमें, हमें यहां पर mean निकालना है, mean का simple सा फंडा होता है, mean क्या होता है, mean is equal to sum of come, but number of come, कितना हो जाएगा, 144 plus, 152 plus, कितना है, 151 plus 158 plus 155 divided by, कितने number of come, कितने 5, अब देखेंगे, इन सभी को क्या करेंगे, add कर लेंगे, जैसे ही आप add करेंगे, तो add करने पे आएगा, इनको, यह हो जाएगा, पहरें तो dead dead so, सबसे निकाल लेंगे, देखें, अगर यहां पर कितना दिया हमारे पास 152 नहीं होता है, 152 plus 151, यह क्या 165 है, और एक से, पर हम क्या करें, सबसे dead dead so, निकाल लो तो 5 बार निकल जाएगा, 155 शाड़े साथ सो आ जाएगा, अब देखो इसके पास 6 कम पढ जाएगा, पुछा है हमने इसके इस से दे दिया, इसके पास 2 बचे और इसके पास 1 बचे 2, 1, 3, 3, 2, 5, 5, 5, 5, 10, 10 और जोड़ दीजिए, एन अब बक्टा में 5, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, साथ, तो, साथ, बक्टा में 5, स्कार्ट दीजिएगा, 152 शाड़े सा 79 में कह रहा है कि, ओमेगा जो है न, इस ओमेगा is a cube root of unity, अच्छा, ओमेगा अगर cube root of unity होता है, आपके बात पता होनी चाहिए, कि ओमेगा cube is going to क्यों होता है, 1 होता है, और 1 प्लस ओमेगा, फ्लस ओमेगा square is going to क्यों होता है, 0 होता है, अच्छा, एक बात और आपके पता ह एक दूसरे के वर्ग होते हैं। अगर आप इसका वर्ग करो डोगे इसका स्क्वाईर करोगे पहले वाले का पिको दूसरे वाले क시면 regular खेना वाला आजाएगा। यह दोलों के वर्ग होते हैं और यह भी कह सकते हैं तो दोलों एक क्विच्ट के व्यूति रिखारशं होते हैं एक दूसरे दिख्टा होते हैं यह वूत्रम होते हैं समझ गए ना omega is equal to 1 by omega square और omega square is equal to 1 by omega यह दूसरा को वूत्रम भी होते हैं अगर question करें पूछा जाए तो question जरूर attempt करिएगा इसमें किसी भी तरह की गल्थी के chance नहीं होने चाहिए दोनों जो होते हैं omega और omega square एक दूसरे की दूसरे की दूसरे को वर्ज करने पर एक से दूसरा और दूसरे से पहला प्राक्ति किया जा सकता है चलिएगा यहां पर शुरुबात करते हैं यहां पर हमसे पूछा गया है कि 1 minus omega है ना किसकी value निकालनी है 1 minus omega bracket में रखते हैं कि इत जिखे हम इसे थोड़ा से maintain करेंगे 1 plus omega square minus omega तो एक जगा रख दो 1 plus omega की जगह पर हम रख सकते हैं कितना minus omega square minus omega square और वहां पर minus omega square पहले से 1 plus omega square की जगह पर हम यहां से रख सकते हैं minus omega तो यह minus omega minus omega और इसे multiple add कर लेंगे minus के 2 omega square हो जाएंगे यह minus का 2 omega हो जाएगा into कर देंगे minus के 2 omega square minus minus कितना हो जाएगा plus का हो जाएगा 4 omega cube omega cube की value आपके सामने 1 है इसके बाद चलेंगे हम लो 79 होगे हाँ 80 तो आएगा 80 एक बहुत ही famous question है यह आपको बिलकुर रटा होना चाहिए के 1 plus R plus R square plus R cube dot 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 planet तक यह क्या होती है जो series होती है यह क्या होती है you plus R less than 1 पर क्या होती ही Convergent होती ही Convergent होती ही R greater than equivalent 1 पर की hij σ liegen होती है और this is a letter-ability है यह for R less than equal to minus 1 क्या होती है यो نिकित तीनोष हो भी है कि उसमें कॉल सब्सक्राइब हो जाएगा और लग भी एबब हो जाएगा तन्वर्जेंट भी है और यह उसलेटर भी है चले कोश्चन नमबर एक्टीवन देखिएगा इस बहुत से चीज़े बहुत से कोश्चन बनते हैं कि कह रहा है कि अगर मान लिए कि हमारे पां इसको यह एक ऐसा सेट है जिसके पास एंट तो कह रहा है उसमें नमबर आप सफेट कितने होगी रहा है तो मैं आपको इसकी सारे फॉर्मूलों का डिस्किसल भी करूगा आप सारे फॉर्मूल में इसके लोड करते जाएगा बहुत ही इंपॉर् नंबर अब सबसेंगी, हमाने अगर N elements दिये गए हैं, और Number of Reflexive tapahts बताना है यानि, श्हणुल य शंग्या प्रफिर्ठी Aber नमबर आप डेफ्लेक्सिल रिलेशन बताना है जब कि n elements दिये गए हैं यह होता है 2 की पावर n स्क्वाइर माइनस n 2 की पावर n स्क्वाइर माइनस n दूसरा पॉइंट क्या है दूसरा पॉइंट मालीजे कि यह दि हमारे पास a और b दो परमित समुच्चे हैं क्या है कि a है और b परमित मगलब कि number of thumbs यह limited' है दो परमित समुच्चे हैं जिनमें a में जो elements ह Sharkman और m और be में जो elements है n है तो अब हमें बताना है यहाँ पहला point देखेगा पहला point हमें यह उसरा यहां पर कि जो number of a x b में अवयों की शंख्या होगी है ना देखें यहां पर मैंने क्या बता है कि a और b क्या है हमारे पास परमित समुच्चे है यानि कि finite समुच्चे है तो a x b में जो अवयों की शंख्या होगी ना में अवयों की शंख्या यानि कि number of element होगे अवयों की शंख्या जो होगी वो हो जाएगी M into N, कितनी हो जाएगी M into N, है न, A cross B में अवयों की जो शंख्या होगी वो कितनी हो जाएगी M into N जो जाएगी अवयों की शंख्या हो गई, शेकंड पार्ट हमसे यह पूच किया जाए कि A cross B, M, फुप समच्यों की संख्या की तुमें चक्व में नम्मरय आएको समुच्या के संख्या कैसी होगी? प्लिघ नम्मर आप जो टुमेंन्स और होगी M R work ,i parts B say see only इसके बात अब वो बात करेंगे एसे पी में संबंधों की संधा होगा और अगर हम बात करें अरिक्त उपसमुच्चों की संधा कितने हो जाएगी यह क्या हो जानी कि जो रिक्त ना हो एक ही रिक्त समुच्चे होगा उसे हम क्या करेंगे घाटा देंगे ठीक है चलेगे अब माल लीजिए कि और एक पॉइंट देख लेते हैं यहां पर फॉर्थ पॉइंट यह देख लीजिए यहां पर टोटल नंबर आप सिमेट्रिक रिलेशन अगर आमाल पास N एलिमेंट दिये गए हैं तो टोटल नंबर नंबर आप सिमेट्रिक रिलेशन यह हो जाते हैं तो गी पावर वन बाइटू एन इन प्लस एन प्लस एक पॉइंट और देखी जिए गा लास्ट आप्माल लीजिए कि हमसे यह कहा जाएं यदि यह कह दिया जाएं कि ए तथा भी में एन आप्ट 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 अभी में कितने आप्टे आप्ट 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 आतक हैं नो कितने हों इन नमेंट्स कितने गोंगे यह हो जाएंगे एन इसराई अगर a और b में n elements क्या है common है तो a cross b और b cross a में n square elements जो होगे यानि n की power 2 elements जो होगे common होगे तो इसमें option सही हो गया b, चलेंगे हम आगे, question नमर देखेंगे 82, प्रसन संख्या 82, 82 में हमसे कहा गया है कि एक परवले दिया गया है, कि परवले x is equal to ky square plus by plus c के ना भी लंब की हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इसको इसके standard form में convert करना होगा, तो कितना हो जाएगा यह, इसे कर लो आपको a y square plus by is equal to x की तरफ c को बेते हो, बेज दिया हमें, यहाँ पर y square जो coefficient उसे हटा दो, y square इस गोल्टी पर आ जाएगा, y square plus आ जाएगा, by a, y दर into में आगा, a को दिया है, अब देखो हमें क्या करना है, इसको complete square बनाना है, full work बनाना है, तो देखिएगा, to a, b वाला टर्म यहाँ पर कौन सा है, b बट्टे a, y, b की value आई है, y सबाई काटो, to a बराबर आ जाएगा, b बराबर आ जाएगा, by to a, full मिला के यहाँ पर हमें क्या करना जोड़ दें, और दोनों तरफ क्या करें, जोड़ दीजे, चलिएगा, आप जोड़ दीजे, a square मतलब, a square मतलब क्या हो गया, b square बटे में 4a square, कितना हो जाएगा, जोड़ो, y square प्लस, यह हो जाएगा, b square बटे में 4a square, प्लस, यहाँ पर पहले से हमारे पास, b, y, a, y, is equal to हो जाएगा, x-c, बटा में, a, प्लस का हो जाएगा, b square बटे में 4a square, अब यह बन चुका है, हमारे पास, y plus b by a, y plus b by 2a का square बन गया, और इधर क्या करो, 1 by a, आप ले लो, common, यह हो जाएगा, x-c, x-c, plus b square by 4a, यह हो जाएगा, अब हमें क्या करना है, हमेरे standard form में अपने आ चुका है, y square ब्रावगर 4a x, y square ब्रावगर 4a x, जहां पर 4a क्या होता है, ना भी लंब होता है, compare कर दीजी, इसे हम पुरे को x माल लेंगे, बड़ा वाला x माल लेंगे, ठीक है, 4a is equal to इतना आजाएगा, 1 by a, 1 by a, 1 by a, 1 by a, यानि कि 4a ही क्या होता है, latest rectum होता है, length of rectum, यानि कि ना भी लंब की लंबाई होती है, 1 by a, 4a की value कितनी है, 1 by a, कौन्स आप्टों से हो जाएगा, d option यहां पर correct हो जाएगा, चले के question में रेक्टी 3 देखेंगे, तो क्योंकि प्रसिस संख्या 83 में बहुत आपने कि जो fx है और f-x है इसको जोडने तो कितना आ रहा है, 0, अब यह ऐसा तब ही हुआ होगा, जब हमने f-x रखा होगा, और यहां पर minus x आया होगा, यानि कि फंसन में x की जगह पर हमने minus x रखा होगा, और वो minus x के बराबर आ गया होगा, और ऐसा तब होता है, जब टो f dear function कि या होता, odd f side होता है, जब हम आपको किसी odd function का integration करेंगे हमेशा हमें even function मिलेगा, जब भी को इंटीग्रेशन करोगे, तो आपको Even function मिलेगा, यहां पर कॉर्स्था ज़ाए जैसा ही हमें पता चला कि और पंशन होता है एक इवेंट इंसाम होता है चलिए कर देखेंगे क्वेस्ट नबर 84 कह रहा है तो सब्सक्राइब बना लो ना भी बनाना चाहो तो अब यहां प्रेटर कोई ज़रुवरत नहीं है आप नॉर्मली प्रेटिस में ला चुके होते हैं यह आपको रटा होता है चलेगा यह होता है आच इसका और यह इसकी नाभी है नाभी के कोडिनेट हमें दिये गये हैं इसे हम एस से डिनोट करते हैं एक पॉइंट यहां पर पी के निर्देसांध हम फुर ले लेंगे एक स्कॉमा वाई और यहां पर हमारी नियता यानि डाइक्ट्रिस्ट वह कितनी हो जाएगी यह दिए यह हैं यह कितनी हो जाएगी से एम पी एम बना दें तो ही और यह है लिग जते हैं इसका एक्स प्लस वाई प्लस तू इस ग करती है चाहती है पींस के लिख के लिख इस परमूला लगे याँ यहां पर तो कि मांश आज एगा और यह दो इज गोल टू आप क्या करो पी अम निकालो है ना इस एंट्री सिटी कितनी दी ज़िए यह यह आ जाएगी एक बटे अंडर भूप तीन पी अम निकालो फटन्डी कुलर डाल दो किसी रेखा पर डालना है एकस प्लस वाई प्लस टू कहां से यह अब क्या करो हमको दोनों तरफ वर्ग करना है यह वर्ग मूल यह वर्ग स्टाना कहला का हो गाईक यह मैननस सेवन का स्कॐर हो जाएगा और जब दो यहां पर 3 है और यहां पर 2 है, मिलाके कितना हो जाएगा, रूट 6 हो जाएगा, इस्वार करोगे तो सिर्फ 6 बचेगा, कितना बचेगा? 6, एक बटे में 6 रहेगा, तो 6 इधर multiply में आ जाएगा, एक बटा इधर 6 होगा इधर 6 multiply में आ जाएगा, यहां पर कितना बचेएगा हमारे पास बचेएगा एक्स प्लस य प्लस तू का फोल स्क्वेर है ना तो इस दिख्यत नहीं सिफ हमने बढ़ किया बढ़ करके आप संप्लिफाई करिएगा थोड़ा से जंदी करती है अब देखें हम इसे कैलकुलेट नहीं करेंगे हम यहां प यहां पिफ़ और स्क्राइब दच्वेर न फाफंध करके तकट्वाट फेनले की जरुरत नहीं है आप सिर्फ चपद चपने दिखिएगा पलस यहां पे कितना आएगा और इधर कितना आजाएगा अचर्पद एक्स प्लस यह दो का इस्वेर आचर पद इधर चार ही आएगा है ना चलिए गन दोनों को मल्टिप्लाई करते हैं फेले एड करिए नो छे पंदरा की पांच असी लाएं एक और यह हो जाएगा बल्कुचासी गोड़े च्छे माइनस चार प्लस का चार इधर घटा के देख उप्लस का पांच उच्छा जिस ऑप्सन में सही होगा वही क्रेक्ट होगा देखको यहां पर पांच उच्छा प्लस का दिया गया है अब आप तो हो गएक करेक्ट और इसे कांटने वाला कोई नहीं है चलिएगा लगी ना वरण आपने फिगर उगर ना बनाया हो तो भु अब देखेंगे यहां पर यहां परोष्पाइब सब्सक्ति अधरें प्रिट्ट Princess है गळप्लों के ईक्राइब में हम क्या करें यहां कि अगर हम इसमें R1 में R2 जोड़ दे तो यहां पर भी 0 मिल जाएगा और यहां पर जोड़ दो भाई R1 क्या करना है हमें यहां करना क्या है यहां करना है कि आर उटेंश तु आर वण प्लस R2 कर लेते हैं देखो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 6i plas 4 माइनस का 3i प्लस का 3 आई यह 0 हो जाएगा और यह हो जाएगा चार, यह हो जाएगा 3 आई यह हो जाएगा माइनस का बन और यह हो जाएगा 20 है यह 3 है यहाँ फिरी जिजिज नहीं होगे गी कॉल्टु हमने किया गया है x plus i y जब यह भी 0 हो जाएगा इसके लांग आप क्या करो इसे open कर लोग इसके लांग यानि कि 6i plus 4 के लांग आप से open कर लीचे यह छोट जाएगा यह छोट जाएगा 3i square 3i square plus 3 हो जाएगा equal to आजाएगा x plus i y अब देखो 6i plus 4 को हम बाद में लिफ्टाएगे यह हो जाएगा minus 3 plus 3 is equal to आजाएगा x plus i y जब पूरा 0 हो गया minus 3 plus 3 0 हो जाएगा जोने से multiply करों 0 आजाएगा यानि कि यह हो गया x plus i y हमें क्या करना इसे हम लिख सकते हैं 0 plus i 0 is equal to x plus i y compare करिए comparing both side real and imaginary part दोनों पक्सों में वास्तविक और खाल्पनिक भागों की तुलना करने पर कितना मिल जाएगा यहां मिलेगा x is one to zero और मिल जाएगा हमें y is going to zero तो कौन से option सही हो जाएगा option a जो होगा वो क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा चलेगा इसके बाद हम देखें पॉस्टर में 86 86 पॉस्टर नमबर 86 दिया गया है कि अगर मालीजी की करा कि यह क्या होता है हमारे पास अगर क्या होती है नंबर यह होती है स्वरी एक प्वेशन यह होता है ax2 plus 2hy plus b y square is equal to zero इसके लंब करने का प्रतिबन यानि कि perpendicular चेंडिक और कंडिशन वो क्या होती है a plus b is equal to zero यानि कि coefficient of x square plus coefficient of y square is equal to zero होना चाहिए coefficient of x square तीन है coefficient of yk is equal to zero k is equal to कितना आ जाएगा minus 3 इत्ते में क्या होना होना चाहिए यहां पर माइनस का 3 होना चाहिए कौन साफ्पन सही हो जाएगा दी ऑप्सन सही हो जाएगा question number 87 देखेंगे question 87 87 में कह रहा है कि मैं आपको बता चुका हूँ कि संभाहूत रिभूज जो होता है जखो यहां पर यहां पर यह संभाहूत रिभूज हो साफ ही साफ्पॉल होती हूए mayoría इन्सके इसके हाईण की बता कि बात हो तो यह इसके हैड की बात करो क हो या सब हम हाइड के बात करें वो सभी में सेम होता है और फार्फोला क्या होता है इसका a प्षमाफ 5000 यह ना यह नी कि मैं बात पर आओ इसके सीर से लंब की यानि कि इसके हाइड की बात करूँ तो वो क्या होता ए मतलब भूजा यानि कि side under root 3 बटा में 2 ए कितना दिया गया है 2 a under root 3 बटा 2 तो उसे 2 काट दीजिएगा कितना जाएगा a under root 3 a under root 3 बटा में भाइड हो जाएगा उसके बार देखे गा 88 प्रस्ची संख्या 88 तो कहीं बार हम कर चुके हैं लेकिन फिर से कर लेते हैं चुक्ति कुछ आया ही है चुक्ति कर चुके हैं देखे इससे पहले भी कही बार कर चुके हैं यहां पर दिया गया 1 plus में हो जाएगा कॉसे माइनस का कॉसे से कितना हो जाएगा यह जब को यह 1-1 बन जाएगा नीचे क्या बन जाएगा और अलग अलग बटे कर देंगे तो यह हो जाएगा साइन एक नहां दे दो और एक को चुछाप अकेला चुछाएगा यानि कि यह हो जाएगा हमारे कि पास और फेट स्क्वाइरे एक्सर यह हो जाएगा माइनस का 1 साइन एक सरक और यह हो जाएगा व क्या करना है हमें यहां परिंटीघ्रेशन कर देना नगेim integration कर लेकिन integration dx. यह को cosec square x का do integration हो जाएगा, क्या हो जाएगा? मैनिस का 4 x हो जाएगा? इसमें किसी भी तरह की कोई doubt नहीं होना चाहिए. यह अब कितना हो जाएगा? यह minus का 4 x होता है. और यहाँ पर minus पहले से है, यह भी क्या होता? मैनिस का cosec x होता है. सब्सक्राइब कर देगा और यह कितना हो जाएगा और लिमिट चुप चाप रखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कितना माइनस का दिया गया है तो खीर जाएगा तो उसकी बैल जो गया लिए फ़कुस्ट के साफ तो कितना में यहां पर ऑप्शन भी और चलेगा इसके बाद हम देखें को स्टीनाइम एक बिलतरीन को स्टीनाइम किराएकि यदि साइन अलफा प्लस साइन भीकेल यदि लगा दीजें 2 into, आप कहोगे सर साइन c plus d, बटा 2, साइन alpha plus d का बटा 2 into, साइन c plus d into क्या होता है, cos c minus d, यानि यह alpha minus d का बटा 2, यह हो गया, उसके बाद देखोंगे, आप पे cos c minus cos d है, cos c minus का cos d, तो यह कितना हो जाएगा, cos c minus cos d क्या होता है, इस formula में आ जाएगा, minus का 2, sin c plus d, वही आ जाएगा, y2 minus आता है, minus null आना होता है, यहाँ पे हमें क्या करना होता, d minus c करते, d minus c करते, लेकर d minus c नहीं कर लेंगे, c minus d ही लिखा है, अब प्रश्न में हमसे कह रहा है कि tan alpha minus beta y2, अब देखो tan alpha minus beta y2 का बटा, ज हम क्या करें, हम क्या करें, हम क्या करें, बहले divide कर जाएगे, cot निकालो, सीधा cot, दोनों को divide करते हैं, दोनों को divide करेंगे, इधर कितना आ जाएगा, a by b is equal to, cancel कर को, किस दो से दो को काट को, shine alpha plus beta by 2, shine alpha beta by 2 कट जाएगा, इधर चिप हमारे पास क्या बचा है, minus बचा है, और minus में क्या बचा है, ऊपर बचा है, cos alpha of alpha minus beta by 2, नीचे बचा है, sin alpha minus beta by 2, दोनों को पलड दीजिए, यह a by b है न, माइनस को इधर ले लेना, यह हो जाएगा, b by a, minus को इनके साथ कर दो, और यह हो जाएगा, sin alpha minus beta by 2, divided by कितना हो जाएगा, cos alpha minus beta by 2, जो हो जाएगा, tan alpha minus beta by 2, किस के बराबर हो गया, minus का b by, कौन सा option सरी हो जाएगा, b option यहाँ पर correct हो जाएगा, इसके बाद question number 90 देखेंगे, question 90, 90, question 90, question 90 में हम एक बात पता है कि में इसका फुरान केरे की domain निखना है, इसका domain निखना है, तो जोखिए यह जो अंदर value है root के, यह root के अंदर जो value है, यह दिया गया है, root के अंदर क्या है, यह root यह वाला यहाँ से, तो में पता है कि जो root के अंदर number हो क्या होगी, greater than equal to 0 होगी, तो root के अंदर number कौन से दीखे ही हो, यह दीखे ही, 1, 1 minus root, 1 minus root, 1 minus x square, greater than equal to क्या होगा, यह 0 होगा, अच्छा, अब हमें क्या करना है, यह greater than equal to 0 होगा, हमें क्या करना है, 1 को उधर बेज देने हैं, 1 उधर बेजेंगे, या इसको उधर बेज लिए, 1 is equal to कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, 1 is equal to, 1 को उधर बेजेंगे, root, root 1 minus, कितना बचाएगा, यह 1 minus x square, 1 इधर आ जाएगा, कोई दिख्यत हैं, इसके बाद क्या करोगा, दोनों तरफ आप वर्ग कर दीजिए, वर्ग करेंगे, 1 minus root, 1 minus x square, जब आप इससे वर्ग करेंगे, यह क्या हो जाएगा, अब 1, 1 दोनों क्या हो जाएगे, cancel हो जाएगे, 1, 1 दोनों हो जाएगे, cancel, आप फिर से कर दीजिए, इसका वर्ग, कि कितना आ जाएगा, 1 minus x square, greater than equal to 0, है न, यह इसे हम क्या कर देंगे, minus common ले लेंगे, x square minus 1, less than equal to 0 हो जाएगा, x के factor, इसके factor कर देंगे, x minus 1, x plus 1, is equal to 0, x की value क्या आ गई है, एक बना गई, एक क्या हो जाएगे, इससे क्या करेंगे, number line के रख देंगे, यह होती है हमारी number line, इधर होता है हमारा minus infinite, और इधर क्या होता है, plus का infinite होता है, और यह हो जाएगा, और यह हो जाएगा, minus का 1, और यह कुतना हो जाएगा, plus का 1 हो जाएगा, और यह होता है, इधर का plus हो जाएगा, और यह होता है, plus, minus, plus, आफ देखें आफ ने क्या कही रहा है रॉठ प्रप्त ठीच प्रप्ष्टियद भी पहुती कठी पूर्च नहीं यहां पे यहां पर आई जड़ की प्लस जड़िए इन दोनों में जड़ का स्क्वाइर पॉमन ले लो यह हो जाएगा आई जड़िए प्लस वन एड़िए अन और आगर इजट्फें ऐंपर ij common लेना है जbnए स्क्रूंध एगर ज में i ख्यक्स का जलिखना है अब देख यहांपने का जड्सक्स्ट्वार है इसकंना के अजक्सायद लिख सकते हैं ज इसके माली unus मैंटपनों जाएगी विथेवर इन दोलों में i common आ जाएगा इतना common आ जाएगा आई अब अच्छेगा कि इतना i z plus 1 इसकल को 0 यहां पर माइनस z लिखा था न माइनस की जगह हम आई स्कूर रहता है कि i z plus 1 is 0, z बराबर कितना आ जाएगा ? माइनस का एक बक्ता i, i का उपर नीचे multiple आ जाएगा ? कितना आ जाएगा ? माइनस का i divided by नीचे कितना आ जाएगा ? i square i square की value minus 1, card दीजे, z बराबर कितना आ गया ? i आ गया, फिर हमें प्रस्ट में निकालना क्या था ? माइनस का i का i mod क्या होगा ? i का i क उपर प्रस्ट में निकालना होगा ? पर संख्य 92, तो संख्य 92 में factorization करना है factor करने का मैंने एक टरीका आपको बताया था जब भी आपस इस तरा कोई निमबर आता है ? अब देखो हम मैंने आपको इक बताय था ? अगर आपने ऐसा किया यह इन्टू में सभी चाहिए सारे इन्टू में नहीं ही टाइपिंग स्टेग देखिए गए तो A-B, B-C, C- यह भी 0 आजाएगा और 1-1 रखो यह भी 0 यह भी 0 और यहां से भी 0 आजाएगा मतलत कि दो वो option सही हो सकते हैं इस situation में लेकिन अगर मुझे तुक्का मारना होता है क्या क्या तर्फा इस situation में यह तो यह option यह option लेके चलता है 3-3 रखाएंगे, B is equal to 2 रखाएंगे और C is equal to this रखाएंगे यहां पर इस ओर रखाएंगे 1 रख यह भाई, यह value आप रखो मुझे कि तका जाएगे 3 है यह रख लेकिए यहां पर रखो मुझे एक जल ज़गत क्या रखना 3, 3 हो जाएगा 3 और 2 और 8 एर तर कितना हो फी प्लस दोनों के क्या करना है ना जोड़ना है विप्लस थे आ जाएगा उन्हाव इस र में इस determinant को है ना चाहो कि इसको इसमें घटा देना इसको इसमें घटा देना फिर आप इसे open करने के बाद जिसकी value आएगी वो 12 है ठीक है कितने आएगी 12 अब हमें क्या करना वो option try करना जिसमें a is equal to 3, b is equal to 2 और c is equal to 1 रखने पर 12 आगा है हम पहला option यहाँ पर try करने है जोगों यहाँ पर a का value है 3 minus 2 है ना b का value कितना है 2 minus 1 c का value कितना है यह 1 minus का a है ना 3 और a plus b plus c यानिके 3 plus 2 plus 1 कि यहाँ पर कितना हो जाएगा 3 minus 2 कितना हों जाएगा 2 कितना हों जाएगा 3 minus 2 कितना होड़ा जाएगा माइस का बार का गार रहा है और यहां पर B-C, B-C, 2-A हो जाएगा, और यहां पर है A-B, यानि कि जो पहला वाला option था, यानि कि 12, उसके संभावना यह तो कम हो गई, है ना, देखेगा यहां पर minus 12 ही आ रहा है, यानि कि थोड़ा सा कही तोटी होगी, तोटी इसको हाल करने पर 12 ही या रहा है, यानि कि A-B हो सकता है, या A-C हो सकता है, इन में से किसी का एक का तराम अलग भी जाएगा, ठीक है, करिएगा, इस प्रसमे कोज़ बर आप भी ट्राइग करिएगा, पर आसे ही करना है, कोई दिक्तत नहीं है, option की दिक्यत आ रही है, correct option की, चलेगा, इसके बाद हम देखेंगे, यह कितना हो जाएगा, इसके बाद चलेगे, question 94 के पास, question 94, बहतरीन question है, कहरा है, कि एक लिबूद दिया गया है, ABC, चीट है, एक लिबूद हमारे पास है, ABC, और कहरा है, इसमें जो A है, यह A है, यह B है, और यह C है, इसके बाद कराई, AB और AC बराबर, equal sides, equal opposite angle, यहनि कि संगत संगत कोड भी संगत कोड भी संगत प्राबर होगे, अब यह 120 निकल गया, 120 हमारे पास कितना पच्छा, साथ, साथ में 2 नुक्ते हो जाएगे, 30 के हो जाएगे, 30 का AB, 30 का AB, पहला option पर एक हो जाएगे, में चलेगा question में देखेंगे 95 95 में भी बहुत ही मतलब कोई critical question नहीं है देखेगा कहरा कि a force acts at angle after 30 क्याना angle यानि कि theta में कितना दिया गया है 30 degree यानि कि angle अप projection जो दिया गया है वो कितना 30 ने कि दिया गया है इनकी 36 दिसा में भी योजित भाग है इसे हम क्या बनते यू पॉस थीटा इस गोल को दिया गया है कितना 10 रोग पर 3 क्यों करा then force इसे करा कि बल क्या होगा इनकों बताना है कि बल क्या होगा इसे बल पूछा गया कि बल कितना होगा अब देखिएगा हमें क्या करना है और सीटा इसने दे रख था है दूछ गोल कितना हो जाएगा पास साथ कितना बता है अंडर रूप 3 बता दो इस गोल कितना हो जाएगा कितना उप्षिंस यह जाएगा ओफ़न ए क्या हो जाएगा इसके बाद देखिए फूर्ष रहे ना है इसके लिए इस ने को लिखा हुआ है अब धूर्श इसे हम लिख सकते हैं अब देखिए अब देखिए अब बराबर कितना है बन अच्छा इन बता बताए इस बात यह सब्सक्राइब यह बन लोगती है तेखेगा इधर ऊपर वाले में यहां पर रखते हैं यह हो जाएगा यह बी-सी नीचे कितना हो जाएगा यह कितना हो जाएगा बी-सी ए यह कितना हो जाएगा ए बी-सी वेक्टर लगा देना कोई रिक्टर नहीं होती है ना हम एल्जाम है वेक्टर लगाने का काम रखते हैं वी-सी ए तेखेगा अब इस सभी बराबर है आपस में चाहँ तो सीधा काट दो वन इसकी वैलू आ ॲिए भुग साच पीशिशए संफ्न या पर राएका चाह HC को में और ना ना कि BLACK挑 अटिक संफ्न है से moss न में प्राक्टिक संक्वाण का योग कारा. हम एक काम करते हैं, हम इन प्राक्तिक संख्राओं को योग की बात कर रहा है, तो हम ले लेते हैं S1 को ले लिए, हमने एक ही पद लेके देख रहे हैं पर ले लिए, यह प्राक्तिक संख्राओं को जोड़ने पर एक ही आएगा, और करा है S2 जो है वो प्राक्तिक संख्राओं क कि ये value रख लेंगे, देखते हैं कि एक option में किसी काम चल जाएगा तो ठीक है, अगर सभी satisfied होगे तो फिर इसके बारी कुछ कि कितना हो जाएगा, 9 into 1, is equal to हो जाएगा, s3 यानी कि 1 into 1 plus 8 यानी कि 9, ये 9 गराबर 9 आ गया, satisfied कर दा है, कौन सा option, option A ही correct हो जाएगा, और कोई भी option satisfied नहीं करेगा, 98 देखेगा, पर सुसंख्या 98 भी एक वहत्रिंग पॉस्चन है, देखेगा, 98, एक triangle है हमारे पास, इस triangle का हमें, कैक करना के इस eclipse की मात डिका ग्याक कर देखें हें, कि क्या होगी, न sunny-te alter अब देखें इसकी मादिका को ग्याद करना है मादिका ही निकाली ही सेंट्राइड निकालना होतोब सेंट्राइड आराम से निकाल देते लेकिन यहां पर हमें निकालनी है मादिका को लुद्धर सांट इस बिंदी को लुद्धर सांट की निकालने है शामनी वाले बिंदी को है वह है जिरो कॉमा जीरो बीसी की ने जिट्वि Food at तो ही बात से इसकी side 2 दी गई है, side इसने माधिका चनेरदेसान के नहीं पूछा है यहाँ पर जो c के कोडिनेट हो जाएंगी, वह कितने हो जाएंगी, वीड़ पॉइंट दिया गया है, वीड़ पॉइंट वाले से आप क्या करना, x1 प्लस x2 बट्टे 2 से बराबर 2 करके निकाल लेना, यह आ जाएगा हमारा 4,0 मध्विंदू के निर्देसान का फार्मूला लगाना, और इसे x1, xy माल लेना, तो फिर क्या हो जाएगा, 0 प्लस बरिवर से इंगल फ्लस होता है, ठीठा होता है, हमें साथ हंत होता है, संbihenवा, 10 भूर्ध, पार करण अंगरो 1,2 डान्द ूवर ह doiventकि निकाल लेना, और दित्पास से इंगल, दिक्षाइग पार थे, फिर कोह जेएगा, 2 अश्राण से और लिर्दी है, अधर बरिषान से तो मतलब कुल मिलाके सीधे सी बात यह है कि हमें क्या करना है यह हमारे पास 90 अंस का कोड है यहां पर हम एक बार लगा देंगे कॉस 60 इस गोल को कितना आ जाएगा आधार बटे कर जो आधार हम इसे एच में रहे है अधार कितना है आधार हो जाएगा को अधार आपको दो दी आ गया है यहां से विडृ कितना आ जाएगा पर एक बटे दो रखो घृओ यक बटे गों कर जाएगा यहां पर साइनसाट भी लगागे, साइनसाट कितना हो जाएगा, वह होता है लंब बठेक पर है, यह कितना हो जाएगा, अंडरूट 3 बठेक दो होता है इसका वैलूट, यह हो जाएगा, यह तो हो जाएगा, जाएगा, अंडरूट 3, ना समयतनी हो जाएगा, अब देखे कि लिए अगे निर्जेसांग्क निकालना है, यहां तक कि दिस्ट्न्स कितनी आगए, आगए अंडरूट 3 यह जाएगा, यह जाए आगके, यह जाए, यह जाए 6 बिंदू 2, 1 अलब बठेक अब क्या करना है इन सभी को जोड के हमें केंद्रक निकालना है यानि की केंद्रक क्या होता है खैक जらी कितना हो जाएगा फेर प्लस थी् OFF-3, यह बन जांगा हमारा 5 भता थीन और व्यूता ब्रेंद फैक कितना है एक बन जाएगा हमारा 5 भता थी्म और ₹3 प्लामा फि होता है संट्राइब पूचाए इस निमादिका नहीं पूचाए कॉस्टर नमर 98 देखिए गए अठ्ठानवे कॉस्टर नमर 98 बहतरिन क्वेस्टन है देखेगा इसे देखेगा यहां पर दिया गया है कोश की पावर में है 7x 510HE प्लस इसकी यहां पर रखतेगे 1-9 यह हो जाएगा 6.1 वन, प्लस, फिट से हो जाएगा है, पॉस की पावर 4x हो जाएगा यह, माइनस का, और यह हो जाएगा, 2, पॉस, इस्वार एक्स, माइनस 1 is equal to 0, यह दूनों फैंसील आउट हो जाएएगे, अब देखें कि दोनों में, पूरे में हमारे पास, पॉस, स्वार एक्स को में, यह प्रेक्टर हो जाएगा पॉस स्क्वार एक्स इसगोल टू जीरो जाएगा यह हो जाएगा पॉस स्क्वार एक्स इसगोल टू पॉस स्क्वार पाई बाई टू ना इस दोरान एक्स इसगोल टू कितना हो जाएगा x is equal to हो जाएगा n pi plus minus pi by 2 यानि कि यहां से जो x की value निखल में आ जाएगी वने जो आ जाएगी 1 के आ जाएगा minus pi by 2 आ जाएगा तूसरा के आ जाएगा pi by 2 आ जाएगा अगला वाला part फिर से उठाएगा cos की power 5x plus cos square x minus 2 is equal to 0 अगर हम इसमें x बराबर 0 1 से रख दें तो देखिए का cos इसकी value 1 हो जाएगी और इसकी value भी 1 हो जाएगी 1 plus 1 minus 2 minus 2 plus 2 जोनी यानि कि 0 आ जाएगा यानि कि x is equal to 0 भी से satisfied कर रहा है यानि कि यहां पर हमारे पास 3 वास्तविखल हो जाएगा एक होजाएगा एक 5y2 हो-जाएगा और एक हो जाएगा x is equal to minus का 5y2 एक हो जाएगा ठीक है तो यहां पर plus 5y2 minus 5y2 हो जाएगा एक 10 हो जाएगी तीन मान हो जाएगा चलेए कर सकते हैं आप कोई पी के अलिमेंट मान लें आप पी के मान सकते हैं कि आर के मान सकते हैं यहां पर मैं आपको सीधा बता देता हूं इसमें जो हेंडेड होगा यह सी वाला जो क्या हो जाएगा देखो चलेघा बस अपनी रफ्तार धीमी ही सही, मगर उडान बहुत लंबी होगी नमस्कार दोस्तों, मैं उदै सिंग, मैथ्स गुरू यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ और आज हम लोग डिस्क्स करेंगे TGT Mathematics 2013 का पेपर जिसमें प्रश्ण संख्या 101 से लेके 125 तक के प्रश्णों का आज हल करेंगे आज यह 2013 का लाश्ट लेक्चर है, इससे पहले लेक्चर 1, लेक्चर 2, लेक्चर 3, लेक्चर 4 हो चुके हैं अगर आपने इन चारों को नहीं देखा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उससे देख लीजिए और उससे पहले हम लोगों ने complete paper कर लिया है, 2021 का, 2021 का, इसकी भी description में लिंक है, आप देख लेंगे और 2016, 2016 पा भी हमने पूरा paper कर लिया है, और आज हो जाएगा 2013, है ना, कल से करेंगे 2015, तो यह आप तिरों complete कर लिजिएगा, अच्छे तरीके से नोट, इनका नोट डाउन जरूर करेंगा, इनके नोट जरूर बनाईएगा, क्योंकि प्रिवियस यार आपके काम जरूर integer, देखते हैं, रूट टू कैसी नंबर है, यह बताना है, देखें, रूट टू का square root जो होता है, एक, दसंबलो, चार, एक, चार, दो, एक, डॉट, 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 करके ऐसे डिजिट आते जाते हैं, लगातार खतम नहीं होते हैं, तो जो इसका decimal expansion है, decimal expansion of real number है, वो क्या है, वो एक प्रकार की अशांत अनावर्ती है, कैसी संख्या है, अशांत अनावर्ती, अशांत अनावर्ती, अशांत अनावर्ती, अशांत अनावर्ती, वो इंगलिस में क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं, non-terminating, non-terminating, terminate का मतलब होता, खतम होना, है ना, non-terminate मतलब जो खतम ना हो। non repeating यानि कि repeating क्या हो repeat non terminating non repeating ना तो यह terminate हो लगी न खतम हो रही और repeat हो रही है ऐसी शंख्या को बोलते हैं अशांत अनावर्ति और जिन रियल numbers का decimal expansion non terminating non repeating होता है वो सभी क्या होती यह irrational numbers होती है कैसी number होती है इस type की जितनी भी number होती है वो इरेशनल यानि आपर मेंड रिमेंड संख्याएं होती है या सभी ही हो तो होता है यह ऑर यह चानुतоды पीसहां होता है यानि यह ईक होता है टर्मिनेटिंग यहां शक्षंध चंड और गतीक्षा कर दूसरा क्या होता है non-terminating decimal expansion non-terminating double type का होता है non-terminating repeating decimal expansion non-terminating non- repeating decimal expansion जिसमें number क्या होता है खतम हो जाती डिवाइड करने के बाद यानि कि decimal के कुछ digit से बाद अगर number क्या हो terminate zym SPEAKER यानि कि end हो जाए तो उसे हम क्या बोलते है terminating decimal expansion यानि कि santa the sãoलो प्रसार और जिसमें non-terminating repeating हो यानि कि दसंबलों के बाद कोई digit repeat होता है या कोई संख्याओं का group repeat होता है तो उसे हम बोलते हैं non-terminating repeating decimal expansion और जिसमें क्या होता है कोई भी digit कभी भी आ जा यानि कि आओ जाओ घर खाला का हैना मौसी के घर की तरह कर अंक आते हैं कहने का मतलब कि दसंबलों के बाद जैसे कि इस situation में आप देख रहे हैं एक दसंबलों चार एक चार दो मतलब कोई भी digit कभी भी कहीं भी आ जा रहा है तो इसे हम बोलते हैं अशांत अना वर्ति मतलब कि non-terminating non-repeating तो इसमें जो terminating decimal expansion होता है वो क्या होता है rational होता है है इसका जो इनके प्रसार terminating recur version होता है वो बोलते हैं और जिनका अवर्त नों-terminating repeating रिपीटिंग होता है तो रूट डिमा इइस हमतला बोलते हैं जिसमें जिनका agemal expansion 형et how to do rational numbers which is बोलते है तो रूट टू का जो डेशसमल extension fresh न्होर कैसा के बाद देखेंगे Question No. 102 , बहुत Prime Question है यहां पर ट्राइगल की 2 सीच के धी गई है हमें और लुन का फोछा गया है देखेगा , यह हमारे पास एक ट्राइगल है , ट्राइगल की दो साइट की धी गई है , महांग लेते हैं यह ए यह ए और यह C है यह दिया गया है हमें AB दिया गया है वेक्टर A दिया गया है आपको पता होना चाहिए कि ट्राइंगल ABC का जो एरिया होता है वो होता है एक बटे दो मॉडुलस AB क्रोश AC है ना दोनों एडिसेंस लाइन ली जाती है यानि कि दोनों असन भुजाए ली जाती है एक बटे दो AB का कितना दिया गया है यह दिया गया हमें AB वेक्टर A दिया गया है 2I-3J-K 2I-3J-K है ना क्रोश करना है किसके साथ I-4J-2K चलिएगा पहले क्रोश करके इस क्रास की वैलू निकालो पहले A-Cross B की पहले वैलू निकालो ऐसे निकालते हैं और यह हो जाएगा 2-3-1 और B वाला कितना है 1-4 और यह माइनस का 2 निकालते हैं इसकी वैलू I है ना I देखो यह छूट जाएगा यह छूट जाएगा यानिकी 3 दुनी 6-4 है ना कितना हो जाएगा 6-4 माइनस का J आजाएगा और यह छूटेगा यह छूटेगा यानि कि माइनस का चार प्लस का एक माइनस का चार प्लस का एक है ना प्लस का क है और कितना हो जाएगा प्लस का क है चार दुनी आठ प्लस तीन आठ तीन ग्यारह है ना ग्यारह हो जाएगा calculate करेंगे यह हो जाएगा 10 आई और माइनस का 4 है, प्लस का 1 है, माइनस के 3 बचेंगे, यानि की प्लस का 3J हो जाएगा, प्लस का 3J हो जाएगा, प्लस का 11K हो जाएगा, अब हमें क्या निकालना है, इसका मॉडुलस भी निकालना है, देखो यहां पर मॉडुलस लगा हुआ है, तो इसका मॉडुलस निकाले तो यहां निकाल देते हैं यह हो जाएगा वन बाइटू तो हई है हमारे पास और यह कितना हो जाएगा रूट यह 10 का कितना हो जाएगा फ्लस यह कितना हो जाएगा 9 प्लस यह कितना हो जाएगा वन हैंड ट्वब्टी-1 अब सबिको क्या करें एड कर लें देखो इसको देएंगे 130 हो जाएगा 130 के साथ एड होगा 230 हो जाएगा कितना हो जाएगा 1 by 2 2 30 square unit कौन सा अप्षोन सही हो जाएगा देखओ 1 बटे 2 under root 230 1 बटे 2 under root 230 square unit कौन सा अप्षण सही हो जाएगा d option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा चलेगा इसके बाद देखें President Sankhiya 103 John benefici संखिय क्या कह रहा है बहुत बढ़ी है q!, ऐसा question आपका एक्जाम में टपकता है एक question, देखेगा, जब भी कभी अगर ऐसे formative question मिल जाए, limit हमें n tends to infinite दिया जाए, और r की value 1 से कहां 4 n तक जाए, 0 तक जाए, जहां तक भी जाएगी, वो देख लिया जाएगा, 0 से 4 n तक जा सकती है, 1 by n प्लस r, तो हमें ना इसके अंदर बना की कोशिस करना है, एक बटे n कहीं से common आ जाए, और r by n बनाना है, r by n बनाना है, और इसके बाद काम स्टार्ट करना है, चलिएगा, देखते हैं, यहां पे दिया गया है, limit n tends to infinite, शमेशन दिया गया है, i is equal to 1 to 4 n, divided by n, 1 by n प्लस r, आप देखेगा, हमें क्या करना है, मैंने क्या बताया आपको, n बनाना, एक बटे n बनाना है, तो हम एक बटे n नीचे से common ले लें, एक बटे n आ जाएगा, और यह n डिवाइड होके r by n बन जाएगा, मतलब दोनों चुझे मिल जाएगी, r by n बनाने का प्रयास, उसके लिए एक बटे n हो सकता, बाहर दिया गया हो होता, यह r by n का ही format दे दिया गया होता, देखेगा, इसको बही रहने दीजिए अभी, limit n tends to infinite, और यह summation हमारा भी वही है, इसमें यहाँ पर कोई चेंज नहीं कर रहे हैं, और यह 4 n, और हमें क्या करना है, नीचे से 1 by n कामन लो, एक बटे n, नीचे से common, नीचे से common, नीचे लेना है, माना, माना क्या मान लेंगे हम, r by n जो दिया गया है, उसे हम मान लेंगे x, अब क्या करिए, आप इसे x के respect में differentiate कर दीजिए, तो 1 by n आ जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, dr by dx, तो यह dx, इधर इसका 1 हो जाएगा, और dx को इधर ले लो, यानिकि dx is equal to कितना आ ग करते हैं इसे, देखेगा, हाँ, यह कितना हो जाएगा भाई, आप इसे convert करना हमें integration में, integration के limit कहां से लेंगे, देखो यहाँ पे n का value कितना रखेंगे, जब हम value क्या रखेंगे, n का value क्या रखना है हमे, r का value कितना रखना है, 1 रखेंगे, और n का value कितना infinite, कितना आ जाए infinite दिया गया है, कोई दिक्क नहीं, वहाँ पर 1 रख दो R का वैलू, एक से सुरू है, 1 by infinite क्या होता, 0, यानि कि lower limit कितनी हो गई हमारी, 0 हो गई, upper limit की बात करें, देखो, R की जगा पर क्या रखना है, 4N, तो यहाँ पर रख दीजिए, क्या रखना है भाई, यह है R by N is equal to दिया गया X, और आपको R की जगा पर रखना 4N, 4N by N, N से N काड़ दीजिए, X is equal to कितना आ गया 4, यानि कि upper limit कितनी आ गई हमारे पास, 4, 0 से 4, अच्छा 1 by N, 1 by N, यह 1 by N जो DR होगा, है ना, यह वाला item जो होगा है, पूरा किसके परावर हो जाएगा, DX के परावर हो जाएगा, और इधर कितना हो जाएगा, 1 by 1 plus X, और यह बन गया हमारा DX, है ना, यानि कि limit convert हो गई, हमारे 0 से 4, 1 by 1 plus X, R by N को हमने X माना है, फिर हमने क्या किया, इसे, differentiate किया, तो 1 by N, DR is equal to DX हो गया, फिर हमने क्या किया, limit change कर लिया, हना, R is equal to 1 रखा, हमने 1 रखा, और N की value infinite है, तो बाद में हमने infinite रख दिया, है ना, N की value भी तो रखनी पड़ेगी, क्योंकि हाँ N cut नहीं रहा ना, तो 1 by N 0 हो जाएगा, तो lower limit हमारी 0 आ गई, फिर हमें क्या करना, R by N की जग़ा पर R की value कितनी रखनी, अब हमें रखनी यह 4 N, तो हमने 4 N रख दिया, तो N से N cut गया, तो आप limit apply भी करोगे, इनकी value भी रखोगे, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, है ना, तो कितना हो जाएगा, यह हमारे पास 0 to 4 हो गया, 1 plus X हो गया, अब देखो आपको पता है कि 1 by 1 plus X क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा log, log 1 plus X है ना, log 1 की value आप जानते हैं, 0 होती है, तो यह कितना बचा, यह हो गया, log 5 है ना, base E रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, log 5 कौन साफ़न से हो जाएगा, यहाँ पे, A option correct हो जाएगा, चलेगा इसके बाद question number देखेंगे, 104, बहुत ही आसान question है, बहुत कुछ नहीं है, इसमें कहरा है कि 2 vector, अगर आपको पता होना चाहिए, कि 2 vector, अगर हमारे पास vector A और vector B दो vector दिये गए हैं, और हमसे यह कहा जाए कि वो दोनों perpendicular है, तो उनका dot product जो होगा, वो क्या होगा, 0 की equal होगा, है ना, अगर 2 vector क्या है, perpendicular है, चुकि होता क्या है, यह होता vector A dot vector B बराबर होता है, A B cos theta, अगर theta is equal to 90 degree है, तो रख दीजे 90 degree, तो कितना हो जाएगा, cos theta की value, 90 की value 0 होती है, तो यह 0 आ जाएगा, यानि कि A dot B की value 0 होना चाहिए, तो दोनों का dot product निकाल दीजे, तो यह कितना दिया गया है, 2I plus J plus K, है ना, इस प्रश्ण को लिखने की जुरूत नहीं थी, direct वहीं पर हम कर लेंगे, लेकिन आपको concept बताना है, इसलिए बता रहे हैं, है ना, यह lambda K हो जाएगा, is equal to 0, I के coefficient का I से multiply देखेगा, एक बात याद रखेगा, I dot I, जो होता है, वो I square बनता है, I square की value क्या होती है, 1 होती है, है ना, J dot J, J square यानि की 1, K dot K, यानि की K square यानि की 1, है ना, दोरों चीजे हो जाएगी, चले का और इसके बाद जो भी आएगा, हमारे पास I, J, J, K, यह सब क्या हो जाएगे, 0 हो जाएगे, तो 2 का multiply करेंगे, तो यह खो 2 आ जाएगा, आई वाले के साथ, J के coefficient का multiply करेंगे, minus का 4 आ जाएगा, और यह plus का K के coefficient का multiply, lambda करेंगे, is equal to 0, यह कितना आ जाएगा, minus का 2 plus lambda is equal to 0, लेम्डा इस गोल्टू कितना आ जाएगा टू आ जाएगा लेम्डा इस गोल्टू कितना आ गया टू यानि कि वैलू कितनी आ गए लेम्डा की टू आ गए यानि कि ऑप्सन बी क्या हो गए एक सुचार में करेक्ट हो जाएगा चलेगा एक सो बात प्रश्ण देखेंगे एक तो बिन्दू से गुजार दो constant की वेलू निकाल दो दूसरा पोइंट यह है कि अगर मान लीजिए कि अभिलंब का समीकरण पूँछा गया है और अभिलंब का समीकरण इन चार आप्सन में से कोई होगा है जो है इस रेखा के बिंदू पर समी के ना टो रहेगा तो हैं यह तो है हैंक है यह करwol है और इसी का एक window है 2, root 7 इस window पे हमें अभी लंब का क्या निकालना है इस window पे हमें अभी लंब का question निकालनी है ना पर्पेंडिकुलर की question निकालनी है तो यह point तो इस लाइन के समिंग करेगा तो जो option इसे satisfied कर जाएगा उसे आफ satisfied करवा दीजिए वही answer हो जाएगा तो दूसर रखो पहले वाले में y की जगप कितना रखना भाई y की जगप रखना root 7 तो यह हो जाएगा 32 root 7 और x की जगप रखना 2 तो plus का हो जाएगा 18 है ना नो दूनी 18 root 7 अब देखेगा दोनों को add करेंगे 32 और 18 हो जाएगे 50 50 root 7 और यहां पे 7 root 7 मतलब पहला option नहीं होगा दूसर option को try करिए सब कुछ same है देखो सब कुछ same यही calculation करेंगे तो 50 और रूप 7 और रहा है 50 यहां भी आ रहा है LHS और RHS बराबर आ रहा है यानि कि option B जो होगा वो क्या होगा correct होगा यानि कि इस question के लिए option B क्या होगा एकदम correct और perfect answer होगा चलिएगा इसके बाद देखते है question number 10 206 यहां पर आप comment करके बताईए का बहुत easy प्रशन है क्या इसका जवाब आएगा इमानदारी के साथ है ना बताईए क्या इसका जवाब आएगा मैं लिखता हूं तब तक आप comment section में comment करके बताईए वीडियो को post करिए और comment करके बताईए 0 to pi integration के limit दी गई है और यह दी सकते हैं limit हमारी यही रहेगी 0 to a और यह हो जाएगी a minus x dx के equal ना इस प्रगूल को लगा दीजिए इस property को apply कर दीजिए यानि कि हमें लगा देना है कि आप pi minus x रख देना है जहां जहां x है वहाँ पर क्या रख देना है pi minus x ना इस equation 1 बना दीजिए और यह equal to हो जाएगा 0 to pi यानि कि यह हो जाएगा sin 6 और यह कितना हो जाएगा pi minus x और यह भी हो जाएगा cost की power 5 pi minus x dx अब देखें कि sin 180 minus theta sin 180 minus theta तो sin theta ही रहेगा है ना इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा is equal to और देखो यहाँ पर cos 180 minus theta दूसरे में cos negative होता तो यह सिर्फ negative देदेगा minus का 0 to pi और यह रहेगा sin 6x cos 5x और यह हो जाएगा dx equation 2 हो जाएगी अब देखो equation 1 और equation 2 को आप add कर दीजिए adding equation 1 and 2 1 और 2 को add करिएगा i और i मिला के कितने हो जाएगे 2i हो जाएगे और देखो यहाँ पे same चीज है plus में और same चीज है minus में हैना देखो same item उपर देखो plus में है और नीचे क्या है minus में जब दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 0 i मतलब किसकी value कितनी आ गई 0 आ गई कौन साप्षन सही होगा a option correct होगा चलेगा question number 107 बहतरीन question है देखेगा पूछा क्या गया है कहरा है कि ax square plus 2hxy plus by square 2gx यानि कि हमें क्या दिया गया है कौनिक का equation दिया गया है और रेप्रजेंट साइपर बोला अब देखेए कोई भी कौनिक यानि कि standard form दी गया है इसकी ax square plus यानि को formula ही आपसे पूछा गया है ax square plus 2hxy plus by square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 यह क्या होती standard form of a conic किसी शांकों की का यह मानक समी करण होता है इस condition में आपको बता देता हूं अगर हमारे पास क्या हो a बराबर b हो यानि कि पहली वाली condition जो दी गई है इसी में बताते हैं जो a बराबर b and h is equal to 0 दिया गया height 0 है तो यह circle होता है इस condition में क्या होता है यह वृत होता है वृत की condition होती है है न और h square minus a b या a b minus h square यह क्या होती है पैरा बोला की condition होती है न पैरा बोला की condition होती है यानि कि परवले की condition होती है और इसके बाद अगर h square minus a b greater than 0 है h square minus a b अब देखो या पे h square minus a b नहीं दिय लिए तो माइनस कॉमन ले लो तो यह कितना हो जाएगा a b minus h square और यह क्या होगा माइनस इधर भेज देना तो यह क्या हो जाएगी इधर जो greater than equal to था वो क्या हो जाएगा less than equal to में बदल जाएगा less than में बदल जाएगा यानि कि a b minus h square यह किसकी थी यह condition थी हमारी hyperbola की यानि कि h square minus a b की value greater than 0 होती हमने minus common लिए माइनस बोदर multiply करेंगे तो यह जो हमारी असामी का है वो बदल जाएगी है ना यह क्या होगा बदल जाएगी तो कितना हो जाएगा inequality का change हो जाएगी यानि कि a b minus h square तो क्या हो जाएगा less than equal to 0 हो जाएगा और यह condition किसकी होती है यह किसकी होती ही condition भाई यह हमारी देखो hyperbola की है यहाँ पर option b 107 में option कौन से हो जाएगा भी option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा चलेगा इसके बाद चलेंगे हम लोग आगे और यह वाला अगला वाला जो बचरा है हमारे पास वो ellipse का बच जाएगा है ना ठीक है आगे चलते है question number 108 प्रस्टन क्या 108 में कह रहा है यदि शमी करन दिया गया है हमें कहरा है इसका एक root जो है यह ना product of root निकालने का कोई मतलब नहीं है sum of root निकालो sum of root यानि दोनों का root मूलों का योग फल कितना होता है minus का b by a alpha plus beta alpha plus beta दोनों को जोड़ दो two plus i plus two minus i is equal to minus b by a b मतलब कि x का गुड़ांग तो minus माइनस का हो जाएगा और हस्क्वार का गोड़ांक वन दिया गया है यह दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल हो जाएगे टूहर्ट्व टूH kITने हो मीजरमेंट आफ सेंटर टेंडेंसी होती है मौड भी से मीजरमेंट आफ सेंटर टेंडेंसी होती है लेकिन जो रेंज होती है वो मीजरमेंट आफ सेंटर टेंडेंसी नहीं होती है ना मीजरमेंट आफ सेंटर टेंडेंसी नहीं होती है यानि कि इसमें आपसन कौन सा सही होग यानि कि पराज जो है वो केंदरी प्रपत्थी की माप नहीं है question number 110 देखेंगे हमसे पूछा है कि the order of the differential equation is differential equation का order क्या है तो order में हमें यह देखना होता है कि highest derivative होता है है ना दो चीजे होती है एक होता है order है ना order होता है एक होता है order और दूसरा होता है degree order क्या है degree क्या है हमें बताना है order देखेंगे तो जो highest derivative होता है उसे हम order बोलते हैं तो highest derivative यहाँ पे क्या है देखे 3 times हुआ है तो d3 y dx3 तो highest derivative कि स्टम का है 3 तो highest derivative कितना हो गया order कितना हो गया इसका 3 हो गया और highest derivative की जो power होगी दीग्री बोलते हैं उसे क्या बोलते हैं डीग्री बोलते हैं तो ओर कितना हो गया ऊप्स निभाग्ण देखेंगे 101 10111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111111 कोई दिक्कत नहीं बहुत की इसा साथ कर लेंगे देखेगा प्रश्ण में कह कया रहा है वह देखना एमें आसानी के साथ हम रखते हैं यह अeur पर करा एक विद्याले में तीन तीम के फान के सदस्ट को है क्रिकेट टीम में 21 यह माल लेते हैं हमारी cricket team के लिए है है na cricket team में कितने है 21 है और इधर वाले में क्या कह रहा है football है किस क्या है football football में 26 है है हौकी team में 26 फुटबाल में 29 यह रख लो यहां पर फुटबाल में 29 और हौकी ले लेते हैं हौकी में कितने है 26 है चलिएगा कोई दिक्कर नहीं अब इसके बाद देखो प्रस्ट में क्या कह रहा है कि उनमें से 14 सदस यहांकी और क्रिकेट के हैं 14 सदस कितने हांकी और क्रिकेट के है 15 सदस से हांकी और फुटबाल के है 12 सदस फुटबाल और क्रिकेट के है 8 सदस जो है तीनों में common है तो पहले तीनों में common यह वाला area है कितने है 8 आठ को हमने common में रख लिया अब आते है उपर क्या कह रहा है उनमें से 14 सदस है हांकी और क्रिकेट के तो हांकी और क्रिकेट हांकी और क्रिकेट के 14 सदस ने तो आठ तो हो चुके हैं तो 6 और आ जाएंगे अब मिला के देखो हांकी और पूछा तीनों एथलीटिक टीम में कुल कितने सदस हैं तो यह आठ हो चुके हैं तो आठ चार बारा हो जाएंगे कितने श्दस से हमें यह बताना है अब देखेगा यह कितना हो जाएगे एक कीस दिया गए आठ चार बारा बारा छे अठारा और तीन ही यह और यह और यह नहीं हो जाएगा चैल्कुलेट करें यह नहीं कि 10 हो जाएंगे अब जोड़न लीजे लिए टोटल आ जाएगा पता चल जाएगा सब अलग अलग हो चुके हैं यह हो जाएगा 3 प्लेस 6 प्लेस 4 प्लेस 8 प्लेस 5 प्लेस 7 प्लेस 10 इन सभी को आप आड़ करेंगे 3, 4, 6 8, 5, 7 को आड़ करने पर आएगा 43 है ना कितना आएगा 43 कौन सा आप्षन से हो जाएगा 3 option correct हो जाएगा चलेगा 112 में देखेंगे अच्छा कोश्चन ने बड़ा मसहूर कोश्चन है कई बार आ चुका है देखेगा इंटर की बुक में भी यह पुरानी वाली है ना चलेगा देखेगा यहां पर हमें क्या करना है कुछ नहीं करना हम चाहते यह है कि ऐसा करो यह थोड़ा सा ज्यादा सीधा-सीधा हिसाब किताब हो जाएगा इसको वन को हटा दो यहां थिरी बना दो और यहां लगा दो लिखा हुआ था 13 प्लस अंडर तीन प्लस तेरह हमने क्या लिख दिया है ब्रेक करना है ब्रेक करिए भॉइ यह कितना हो जाएगा यह उजाएगा रूट 13 10 को चुप चाप ले लीजिए रूट तेरह हो जाएगा और यहां पर रूट 26 है आपांच वह फाइन और और इसके बाद यह हो झाएगा रू 50 Rρω 5 Extall-े cheer pair moment बिर्फ करीयो बीच वे प्लास दाले अब अगला बाला लिख दो अग्या है बहरी यह क्या है तीन है रूट इन रूट 15 और और रूट सरी तीन नहीं यह पर रूट नहीं है तीन गषाल में लिखर और यह कितना हो आराम से हैं रूट नि काल्कलेशन करना है नहीं आरामसे कोिदिक्कत नहीं यहाँ पर हमने root 13 common ले लिया root 13 हमने common ले लिया अच्छा root 13 common लिया तो यहाँ पर कितना बचेगा भाई यह बच जाएगा 1 और यहाँ पर कितना बच जाएगा root 2 और यह बच जाएगा root 5 यहाँ से भी हम common ले रहे हैं last वाले से कितना ले रहे हैं रूट पांच है ना तो गुड़े में आ जाएगा रूट पांच तो रूट फाइफ हमने कॉमल ले लिया यहां से यहां पर चुप चाप अभी रहने दीजिए यहां पर कोई काम नहीं है ना भी बामला यहीं सिद्ध हो जाएगा अंडर रूट पंद्रा है ना लास्ट वाल किसी सारेडिक में,डेटरमिनट में, दो कॉलम या दो रो रो उजाती तो इसकी वेलू जीरो होती है, यह पूरा कितना हो गया, जीरो हो गया, आगे वाले पे चलते हैं। आगे वाले में हम क्या करेंगे, देखेगा यहाँ पर root 3 common है, root 3 इसमें common है, root 5 second वाले में common है, root 2nd यहाँ भी common है, यह पांच पूरे से common आ जाएगा, यहाँ से common निकलेगा, तो 1 बचेगा, और यह root 5 बचेगा, और यह root 3 बचेगा, यह root 5 में क्या है, 2, और यह root 5, और यह हो तो आजाएगा हमारा पांच रूट तीन और उसके बाद हमें क्या करना इसे कल्कुलेट कर लेना है इसे जब ही हम कल्कुलेट करेंगे तो जो आएगा वह मैं आप समने सीधे रख लेता हूं आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा यह आजाएगा अंदर रूट शे अंदर रू देख लीजेगा इसे calculate कर दीजेगा आ जाएगा पांच अंडर रूट तीन इंटू रूट सिक्स माइनस फाइगा इसमें बी ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा चलेगा 113 प्रसंग क्या 113 देखेगा ओकल समीकरन यहां भी दिया गया है और ओकल समीकरन हमसे डिग्री पूछी करके बताईएगा अभी परसनाया था इसी टाइप का कि इसकी डिग्री क्या होगी है ना कुछ लोग गलती कर देंगे कि डिग्री इसकी क्या हो जाएगी कुछ कह नहीं सकते है ना चलेगा देखते हैं बाई डिग्री और ओर का क्या चक्क्र होगा देखेगा यहां पर फि square y dx2 तो highest derivative की जो power होगी यह वो क्या होती है डिग्री होती है है डिग्री आप differential equation होती है तो डिग्री आप differential equation कितनी हो गई 3 है ना order आप comment करके बताईएगा कि order कितना है इसमें है ना चलेगा यहां पर कौनसा option सही हो जाएगा option सही हो जाएगा c है ना इसके बाद देखेगा question number 14 हमसे पूछा है कि एक the equation of the tangent at the point x dash y dash है ना यह x dash है और यह y dash है to the ellipse x square plus y square plus y square by j देखेगा यह ellipse दिया गया है हमें ellipse दिया गया है तो ellipse की tangent का equation देख लेते हैं equation of tangent equation of tangent कितना हो जाएगा यह हो जाएगा x x1 होता है चुकि यह x dash है तो x dash लिख दो x x dash बटे a square plus y y dash बटा में b square is equal to 1 है ना x x dash यह कौन सा option सही हो जाएगा option a क्या हो जाएगा यहां पर correct हो जाएगा x x dash बटे a square plus y y dash बटे b square is equal to 1 पहला option क्या हो जाएगा यहां पर correct हो जाएगा चलेगा question number 115 बहतरिन question क्राय यदि दिया गया है यह हम क्या करें देखो यह x plus y वराबर x y दिया x minus y comma x minus y is equal to दिया है xy अब देखेंगा यहां पर late करते हैं हम क्या करेंगे इसे a,b में convert कर लो हम क्या कर रहें भाई यहां पर x plus y is equal to a late कर रहे हैं x minus y is equal to b late कर रहे हैं अब देखें हमें क्या करना है दोनों को calculate कर लेना है calculate कर लो यह cut जाएंगे 2x is equal to होता है a plus b x is equal to होता है a plus b by 2 और इसी तरह से क्या कर लेंगे y निकाल लेंगे एक बार इसको क्या करना subtract कर देना तो y is equal to आ जाएगा a minus b by 2 अब देखेंगा यह क्या बन गया भाई यह बन गया function of function of कितना a,b is equal to देखो x plus y को हमने a बना दिया x minus y को हमने b माना है तो x की जगप हमें क्या रखना है situation में a plus b a plus b by 2 into और y की जगप कितना रखना है a minus b by 2 multiply करेंगे तो कितना बन जाएगा a square minus का b square by 4 है ना अब हमें निकालना क्या है शमांतर माध निकालना है किसका शमांतर माध यानि की arithmetic mean है ना शमांतर माध निकालना है किसका भाई function x, y function of x, y function of y, x divided by 2 यही होता है, समांतर माद क्या होता है दो नंबर का समांतर माद क्या होता है ए और बी का समांतर माद क्या होता है ए पलस बी बटे दो है ना चलेगा fx, y देखो a, b कितना है a square minus b square by 4 तो x, क्या होगा a की जगा पर x, b की जगा पर y यानि कि यह आ जाएगा x square minus y square by 4 प्लस यहाँ पर लिखा function of y, x यानि कि a की जगह पे हमें y रखना है और b की जगह पे हमें x रखना है तो यह क्या बन जाएगा y square minus x square but take a 4 whole by 2 कितना है by 2 है अब देखेगा उपर आप क्या करना 4 LCM ले लेना उपर हमने क्या किया 4 ले लिया LCM जब हम 4 LCM लेंगे y2 को अपने संभालिएगा इसे हम थोड़ा से delete करेंगे देखेगा अब देखेगा यह y2 था यहाँ पे y2 हमने रख लिया अब यहाँ पे कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा x square minus का y square plus का y square minus का x square और पहले से यहाँ पर हमाई पास बाटे में 2 है देखेगे plus minus की यह कर जाएगे plus minus की यह कर जाएगे दोनों उपर कितना बचा 0 by 8 0 by 8 का मतलब क्या हुआ 0 यानि कौन सा ओफ़न सही हो जाएगा c option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा यहाँ पे ठीक है चलेगा next question में next question क्या कह रहा बहुत ही बहतरीन question है कह रहा यदि x plus a की whole power n के परसार में बीशम पदों का योग p तथा सम पदों का योग q हो तो x plus 1 की whole power 2 अब देखेगा यहाँ पे हमें जादा नहीं सोचना हमें क्या करना है हम चाहें यहाँ पर दो पद लें चार पद लें हम एक पद ले रहे हैं n is equal to कितना ले रहे हैं 1 ले रहे हैं एक पद लेंगे आपको पता है कि अगर कोई number हमारे पास इस तरह से form दी जाती है यानि कि x plus a की whole power n तो इसके प्रसार में total कितने पद होते हैं n plus 1 होते हैं इसी में पहले वाले को हम क्या बोलेंगे पहले वाले को बिशम बोल देंगे पहली स्थान पे है दूसरे स्थान पे काऊने सम तो इस इस निकाल देंगे सम और भी सम दोनों को रख के जो option satisfied करेगा कर देंगे देखिएगा x plus a के प्रसार में बिशम पत देख लो कितना है और सम पत कितना है आप इसी में रख लीजे x की जगा पे कितना रखना n की जगप कितना रखना 1 कितना दिया गया x plus a की power n यानि की 1 हो गया यह कितना हो गया x plus a पहली position मतलब बिशम पहला एक क्या होता बिशम तो बिशम पतों बिशम पतों को योग कितना दिया यह P की value है यानि कि हम यह कहेंगे कि यहाँ पर P is equal to कितना हो जाएगा P is equal to X हो जाएगा और Q is equal to कितना हो जाएगा A, देखो अभी कुछ मतलब परेसान नहीं हो ना बिल्कुल मैंने क्या बताया, वो कहरा है 2 पद, हम चाहें तो 4 पद लेते तो 5 पद हो जाते, फिर 1, 2, 2, 3 बिल्कुलेट करते, इससे अच्छा हम क्या करें कि वैलू 1 ले रहे हैं, 2 पद मिल जाएगा अगर option अलग हो जाएगा, तो कोशिश करें कि यहीं से अलग हो जाए, तो N is equal to 1 ले लिया 1 ले लियत कितना आगया, X प्लस A आगया यहाँ पर एक विशम position याणिकि और पोजिशन भी आ गई, और एक event position भी आ गई, तो कहँरा है जो event याणिकि odd position है, वो p है, याणिकि और जो odd है, याणिकि सारे को जोडने पर, देखो एक ही है, तो भाई, X का जोड कितना आएगा, X ही आएगा तो भिशम पद यानि कि X हो गया P की वैलू कितनी हो गया X हो गया और Q क्या है Sum पद है यानि कि event पद है event terms का sum है तो A की term है तो उसका sum क्या करेंगे Q is equal to A हो गया अब देखेगा किस की वैलू निकालनी है हमें वैलू निकालनी है X X प्लस A की पावर 2N माइनस बीच में माइनस दिया गया है माइनस X माइनस A की पावर 2N ये दिया गया है अब देखेगे N की जगप में क्या रखना है 1 रखना है ये कितना हो जाएगा X प्लस A की पावर 2 हो जाएगा माइनस x minus a की power 2 हो जाएगा दोनों को open कर दीजे x square plus ka a square plus 2ax minus x square minus ka a square हो जाएगा plus ka 2ax हो जाएगा ये दोनों cancel हो जाएगे 4ax बजगया क्या हो गया भई 4ax 4 a क्या है a क्या है q है x क्या है p है त究 Hanayak 4pq यानि कि किसके बराबर होगा फोर की पी क्यूव के बराबर होगा कौन साफ़न से होगा यहां पे डी ऑप्षन करेक्ट हो जाएगा चलेगा एक सुसत्रा परश्ण के एक सो सत्रा देखेगा एक सो फत्रा में कह रहा है कि किसी कड़ पर लगे दो बलों के 36 यह मुर्द्वादर है ना और जंडर वर्ट वर्टिकल रिसॉल्ड पार्ट आफ फोर्सेस एक्टिंग अन पार्टिकल पी एंड की है ना देखेगा क्या कह राएं परश्ण यह कह रहा है यह एक से इमारा हें थोड़ा साल अलों फिक्रिफ्टिंग हो गई राइन dessas में चाहकि ईह यह कह रहा है कि किसी कड़ पर लगे दो बलों के 36 यह मुर्द्वादर 36 कितना ऐ भाई 36 गयरा पी आप चैथिज पी और धोधर भाग क्या है क्यूं ये क्यों हो गया क्यों तो बढनों का परीडामी क्या होगा ऐसे होगा यह पर आप मिखाट बनेगा यह परीडामी आर है पाइथा गोरस लगा दो तो कितना हो जाएगा आर इसक्वेट प्लस की स्क्वार रिच गोल प्लस Q-square चलेगा प्रसंख्या 108 देखेगा प्रसंख्या 108 में कहा गया है कि हमारे पास ट्राइंगल के वर्टाइसेश दिए गए एक त्रिभूज के सीर से दिए गए हैं कह रहा है कि प्रकृति कैसी होगी यानि कि त्रिभूज कैसा होगा शंबाहू त्रिभूज होगा शंपोर त्रिभूज होगा शंपोडी त्रिभूज होगा नियून कोडी अधिक कोडी देखें कि क्या कंडिशन हो सकती है जैसा भी तरिभूज है, हमें क्या करना भी पॉंट्स रख लेने, हैं न, पॉंट्स रख लेने, देखिए वर्ट आइसे में लिखा हुआ है, यह क्या होता है, आइ को हटा देंगे, आइसे हमारा कोई मतलब नहीं, यह X की वैलू है, ठीक है, मतलब कि यह X की वैलू है, अरे ये point C हो गया तो पहले वाले हम क्रम से लिख रहे हैं A के जो coordinate हो जाएंगे वो हो जाएंगे 3,4 B के जो coordinate हो जाएंगे 8,—6 और C के जो coordinate हो जाएंगे 13,9 अब क्या करना हो हमें सभी sides निकाल लेंगे सभी भुजाएं निकाल लेंगे A, B निकालना है A, C निकालना है देखेगा A, B निकालेंगे A, C निकालेंगे और C ये निकालेंगे फिर देखेंगे कि क्या मामला है देखेगा यहाँ पर A, B निकालो A, B, distance between A and B A और B के बीच की दूरी तो कितना हो जाएगा X2-X1, 8-3, 5 5 का square कितना हो गया भाई 25 प्लस Y2-Y1, माइनस का 6 माइनस का 4, माइनस का 10 10 का square कितना हो गया, 100 कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा root 125 A, B निकालाया, B, C निकालो B, C is equal to कितना हो जाएगा X2-X1, 13-8, 5 यह कितना हो जाएगा, 25 प्लस कितना, Y2-Y1 9-6, 15, 15 कितना हो जाएगा, रूट के अंदर 250 हैना, 250 चलिएगा, कोई दिकात निकालो C कितना हो जाएगा distance B, C and A 13-3, 10 100 हो गया, 10 का square 100 हो गया, 9-4, 5 बचेगा यह कितना हो जाएगा, बई, 25 यह कितना आजाएगा, रूट का 125 अब देखेगा शम बाहू, शम कोण तरिभूज क्या होगा, अब अगर सम कोण तरिभूज होगा, अगर इसमें सबसे बड़ी साइट का square कर दें, सबसे बड़ी साइट कितनी है भाई 250, अगर इसका square से दो साइट के square के sum के equal हो जाए, तो हम कह देंगे कि हाँ भाई, यह क्या है यह हमारे पास right angle triangle है, square plus दूसरी वाली जो side बच्ची है, root 125 का square करते हैं, तो यह कितना हो जाएगा 250 हो जाएगा, square और square root हट जाएगे, square और square root यहाँ भी हट जाएगे square और square root यहाँ भी हट जाएगे, तो जाएगे, वर्गों के समके, वर्गों के योग के, हैना, question number 111 देखेगा, question number 111 भी बहतरीन question है, यहाँ पर मैं आपको एक concept बताता हूं समझेगा, तेकि normally अगर हम करते क्या है, a plus b का holy square, plus a minus b का holy square, जब हम open करते हैं, तो कितना आएगा, a square plus b square plus 2ab, plus a square plus b square, minus 2ab, तो plus 2ab, minus 2ab, कट जाएंगे, है ना, और a square, a square दो बार आजाएंगे, तो किसके बराबर हो जाएगा, 2a square हो जाएगा, plus इसी तरह से यह क्या हो जाएगा, 2b square हो जाएगा, अब हम एक काम यह करेंगे कि a minus b का holy square है, देखो, a minus b है, modulus a minus b, is equal to कितना दिया गया, 8, तो हम दोनों तरफ work कर देते हैं, कर दिया हमने, दूसरा क्या दिया गया है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, a plus b, vector लगा लिजेगा, कोई दिक्कत नहीं, vector a, और यह दिया गया a minus b का square plus a plus b का square is equal to 8 का square कितना हो जाएगा, 64 और इसका 10 का square कितना हो जाएगा, 100, अब देखो, a minus b का holy square plus a plus b का holy square modulus लगा, कोई दिक्कत नहीं, किसके बराबर होता है 2 a square plus b square यानि कि modulus लग जाएगा, बस 2 modulus कितना हो जाएगा, a vector a square plus 2 vector b square b square, is equal to कितना, 164 अब इधर आईएगा, इधर आते हैं, यहाँ पर, देखेगा, 2 ले लें, common इधर काट देते हैं, तो कितना आजाएगा यह, a square plus, modulus b square is equal to, 2 से काटेंगे, 2 a 16, 2 दूनी 4 है ना, अब ना को यहाँ पर, a कितना है, 5 दिया गया, तो कितना हो जाएगा, यह, 25 हो जाएगा, भाई, modulus a vector, modulus vector a, 5 है, तो 25 हो जाएगा, plus, यह, modulus vector b, is equal to, कितना हो जाएगा, 82, 82 उधर, subtract करेंगे, square है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा, vector, modulus vector b, is equal to, आएगा, root, 57 आ जाएगा, घटाएंगे, कितना जाएगा, यह, 7 बचेगा, और यहाँ पर, 7 यह, 5 बच जाएगा, तो under root लग जाएगा, क्योंकि, b, square दिया हुआ था, modulus, b, square दिया गया था, तो b, निकालना है, यहाँ पर, रूट का 57 हो जाएगा, कौन सा अप्षन सही हो जाएगा, view option correct हो जाएगा, आगे चलते हैं, question number 120, question number 120 में न, क्या कहरा है कि, d, d, x, of y, देखो, d, d, x, of y, इसका निकालना है, तो यह क्या होगा, जिसका, differentiation जो है, नहीं हो पाएगा, यानि कि, differentiable नहीं होगा, तो यह क्या होगा, अस्तित्थ भीहीन होगा, याना, lhd और rhd दोनों क्या होगा, एक्क्वल नहीं होगे, यह क्या हो जाएगा, does not exist हो जाएगा, यह exist नहीं करेगा, तो कौन सा अप्षन से यह हो जाएगा हैं आपे, शी ओप्षन करेक्ट हो जाएगा, चलेगा, पॉस्षन नमर 121 देखेंगे, 121, 121 में हमें क्या करना है, लश, पानी कालना है, तो तेखो तीन टम्स दिये गए हैं, x square माइनस y square को पहलो आप ले लो, x square माइनस का y square, भाई, इसका एक फैक्टर हो जाएगा, x plus y, और दूसरा फैक्टर कितना हो जाएगा, x minus y, अगला क्या करिए हैं, हमारे पास क्या है, वो दिया गए, x cube माइनस का y cube है ना, लिखेगा, x cube माइनस का y cube, is equal to कितना हो जाएगा यह, x minus y, और x cube का हो जाएगा, x square होता है, plus y square, plus का x y, और एक टम यह दिया गया है, हमारे पास कितना, x cube माइनस x square y, और माइनस का, x y square, plus y cube, इसका भी क्या करना है, हमें factor करना है, देखेगा, दोनों हमें x square common ले सकते हैं, लेजी x square common, x minus y बच जाएगा, और आगे वाले हम कितना common, y square common तो minus का, y square common ले जिएगा, x minus y बच जाएगा, यह कितना हो जाएगा, x minus y, और यह हो जाएगा, x square minus y square, यानि एक bracket में x plus y, दूसरे bracket में x minus y, आप देखेगें कि इन तीनों में हमें क्या करना, lcm निकालना है, तो lcm निकालने का आपको अग्दम बहतरीन सा मेथड़ बताते हैं, लोईस्ट कॉमन मल्टिपन, लोसर पा, हमें क्या करना होता है, तीम टम है, एक टर्म यह दिया गया है, इसके फैक्टर दिया गया है, एक यह दिया गया है, हमें क्या करना है, पहले उपर वाले के पूरे लिख लो, हमने उपर वाले के पूरे लिख लिया, x प्लस y लिखा, x माइनस y लिखा, अब दूसरे वाले में वो लिखो जो छूटा हो, देखो यह तो लिख गया है, एक बार इसे नहीं लेंगे, इसको लिख लिख लिजिए भाई, यह कितना हो जाए एक, x स्क्वाइर प्लस का y स्क्वाइर प्लस का x y, अब अगले वाले में वो उठाना है, जो छूटा हो, ना लिखा गया हो, देखो x माइनस y एक बार लिख गया है, तो उसे नहीं लिखेंगे, x प्लस y, x माइनस y का होल स्क्वार इन्टो x स्क्वार प्लस y स्क्वार प्लस xy, कौन सा आप्शन सा हो जाएगा, c आप्शन करेक्ट हो जाएगा, चलेगा, इसके बाद, question number 123, question number 123, यह बताना है कि, if m be the slope of a tangent to the curve, e की पावर y is equal to, 1 plus x square then क्या होगा m की value क्या होगी एक काम करते हैं यहाँ पर दिया गया है e की power y is equal to 1 plus x square यह दिया गया है अब देखेगा यह y is equal to कितना हो जाएगा इधर यह log में आ जाएगा log 1 plus x square हो जाएगा हम क्या करें इसे differentiate कर दो तो y dash first derivative हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 1 by 1 plus x square हो जाएगा भाई log x का derivative क्या होगा यह हो जाएगा 1 by x होता है log x का तो 1 by 1 plus x square और function of function situation में क्या हो जाएगा 1 plus x square हो जाएगा फिर से हो जाएगा जिसका क्या हो जाएगा 2x यह क्या बन जाएगा 2x बटे 1 plus x square हो गया cross multiplication कर दीजे तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा m x square plus m is equal to कितना हो जाएगा 2x है ना इधर आ जाएगे आप देखेंगा यह क्या हो जाएगा m x square minus 2x plus m is equal to 0 अब यह क्या करो देखें यह equation बनी हुई है हमारी x square में की equation बनी हुई है इसका jy discriminate होगा वो greater than equal to 0 होगा है ना discriminate क्या होगा greater than equal to 0 होगा देखें निकाल लीजेगा b s square minus 4ac है ना चलेगा देख्ते हैं यह कितना हो जाएगा b s square minus का 4ac b s JD k सदो है तो इस चार हो जाएगा, माइनस 4, A की वैलू M, C की वैलू भी कितनी है M, greater than equal to 0, कितना हो जाएगा हम इसे लिखेंगे, 4 common लेकि divide में मार दो, 1 minus M square greater than equal to 0 अब क्या करेंगे, ये minus का M square greater than equal to minus का 1, है ना, minus का 1 अब कितना हो जाएगा, minus दोनों तरफ क्या करो, multiply कर दो, तो कितना हो जाएगा M square less than equal to 1 square root ले लिजे, तो क्या आजाएगा, M less than equal to 1, M less than equal to 1, कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पे, D option का सही हो जाएगा, है ना, कितना हो जाएगा M less than equal to 1 ठीक है, चलेगा, question number देखेंगे, 123 123, 123, 123 123 में क्या करना, multiply ही करना है, कुछ बहुत बड़ी चीज नहीं थी, है ना, देखेंगा एक बात याद रखेंगे, कि अगर हमारे पास vector क्या है, समान है, है ना, vector क्या है equal vector है, और उनका multiply करना है cross product करना तो 0 होगा, a cross a, 0 a cross b, 0 और अगर, मान लिजए कि a cross b आ गया और कहीं पे आ गया क्या, ये equal होगा किसके, minus के b cross a के, है ना, minus के b cross a के, direction उल्टा हो गई, तो minus निकल आएगा कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे देखेंगा, क्या दिया गया है, vector a minus का vector b cross vector a plus vector b, हमें क्या करना है, पहले a गुड़े a करना है vector a cross vector a हो जाएगा फिर बीच में क्या है, भाई, plus का चिन है तो plus रहने दो, vector a cross vector b हो जाएगा आगे क्या, minus के b का multiply करना है minus का vector b cross vector a minus vector b cross vector b अब देखेगा, ये तो 0 हो जाएगा भाई, ये 0 हो जाएगा, दोनों सेम सेम vector है, ये भी 0 हो जाएगा, बचा क्या हमारे पास, बचा है vector a cross vector b हमने क्या बताया, जो minus b cross a है, minus का b cross a वो किसके बराबर होगा, a cross b के होगा direction change कर देंगे, plus का कितना हो जाएगा, अब ये, a cross b के बराबर होगा, a cross b plus a cross b मिला के कितने हो जाएगे 2 a cross b 2 a cross b, कौन सा option से हो जाएगा, यहाँ पे, option b जो है, वो correct हो जाएगा, 123 में, चलेगा 124 देखेंगे, बहुत ही बहतरीन question है, उम्दा, देखेगा z is equal to, दिया गया, e की power i theta, यहाँ पे z square दिया गया है, है ना, अभी रख लेंगे, उसे हमा आराम से कोई दिक्कत नहीं, z square minus 1 divided by, कितना z square plus 1 एक काम करें, उपर से z common ले ले, ले लो z common, तो कितना आ जाएगा, यह z हो जाएगा minus, यह हो जाएगा 1 by z, है ना, जहाँ पे z common नहीं हो रहा, तो भाग हो जाएगा, 1 by z 1 by z को क्या लिख सकते हो, z की power minus 1 है ना, divided by, शेम नीचे हो जाएगा, शेम भी z नीचे काम में ले लो कि हो जाएगा, z plus z की power minus 1, यह और यह cancel हो जाएगे, अब आप z की जगह पे लगदो e की power i theta, है ना, यहाँ पे यह दिया है, given है, z equal to e की power i theta minus e की power minus का i theta, divided by e की power i theta plus e की power minus का i theta, अब आपको पता है कि e की power e की power जो i theta होता, वो किसके equal होता है, cos theta plus का i sin theta cos theta plus का i sin theta तो यहाँ पे रख दीजिए, कौस theta plus i sin theta, भीच minus रहने दीजिए, अगले वाले minus है तो cos theta minus का i sin theta हो जाएगा, यह divided by, नीचे क्या हो जाएगा भई, नीचे हो जाएगा cos theta plus का i sin theta भीच plus है, plus रहने देंगे cos theta minus का i sin theta i sin theta से हमें क्या करना i sin theta से i sin theta cod देना है उपर क्या हो जाएगा भाई उपर देखो cos theta plus i sin theta minus cos theta plus i sin theta होगा तो cos theta cos theta cut जाएगा उपर बच जाएगा 2 i sin theta नीचे कितना बंजाएगा divided by 2 cos theta 2 से 2 को cut देंगे i कितना हो जाएगा sin theta बटे cos theta i tan theta हो जाएगा ना कि 100 पचीस में भी कुछ नहीं है हम से इस परशी में डारेक्ट कुछ नहीं करतें क्या करते हैं जिसके स्परसी हो जाएगी वो क्या हो जाएगी देखेगा यह हो जाएगी हमें question दी गई है ना अतिपरवले याना कि हाइपर बोला की question दी गई है x square by a square minus y square by b is equal to 1 तो इस x square को दो पार्ट में टोड लेते हैं x x1 divided by a square minus y को टोड दीजे y y1 divided by b square is equal to 1 अब क्या करना है x1 y1 से यानि कि यह हमारा x1 है और यह y1 है इस लाइन को pass करा दो तो x into यह हो जाएगा a sec 5 divided by a square minus y b tan 5 है ना v b tan 5 divided by b square is equal to 1 एक b से यह b cut जाएगी एक a से यह a cut जाएगा है ना कितना बच गया ऊपर बच गया ऊपर बच गया कितना x नीचे कितना है a और यह हो गया हमारा sec 5 sec 5 minus y by b tan 5 tan 5 is equal to 1 है ना कौन सा option सही हो जाएगा भाई ऐसा कौन सा option है यहाँ पर option a जो होगा वो क्या हो गया correct हो गया इस तरह से आज हम लोगों ने complete कर लिया पूरे प्रश्ट है ना कितने प्रश्ट complete किये हम लोगों ने complete कर लिया 125 प्रश्ट पूरे complete हो गए इस lecture के साथ इससे पहले हम लोगों ने complete किया है 2021 के पूरे प्रश्ट 2016 के पूरे प्रश्ट हम लोगों ने बहुत ही बढ़िया से playlist में आप जाएंगे 2016 के 5 वीडियो हैं देखिए अच्छे से सारे segments को सही से समझे और उनको हल करिए अपने notebook में लिखिए किस तरह से हमने आज 2013 को complete कर लिया कल से हमारी starting होगी 2011 का जो paper आया था TGT का वो काफी अच्छा paper था एक label वाला प्रश्ट पत्र था तो उस label वाले प्रश्ट पत्र के लिए हम काम करना सुरू कर देंगे कल से चलिएगा वीडियो अगर आपको पशंद आई है तो वीडियो को like करिएगा नय है चैनल में को subscribe करिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करिए क्योंकि आप share करते हैं अगर हमसे नए लोग जुड़ते हैं यही हमारी उर्जा का साधन है यही हमारी उर्जा का साधन है और यही हमारी गूरु दच्छडा है अच्छे से करिए बहतरेन करिए selection लीजिए मज़ा आए और जल्दी हम लोग practice वाली series सुरू करने वाले हैं comment section में comment करके बताईएगा कि क्या chapter wise practice series live शुरू की जाए कितने लोग comment section में जवाब देंगे उस हिसाफ एम decision लेंगे कितनी जल्दी या कब तक हमें इसे शुरू करना चाहिए live practice chapter wise है ना live practice chapter wise कब से शुरू करना है यह आप बताईएगा comment section में comment करके कि sir इसकी सुरूआत करिए हमें speed बढ़ानी है है ना जैसे कि हम लोगों ने इस समय unit 2 उठाया है unit 2 उठाया है उसका अगर अभी आपने theory वाला lecture नहीं देखा तो देख लीजेगे चूंकि theory complete होगी तभी मज़ा आएगा आपको है ना statistics है ना प्ले लिस्ट में जाईएगा सभी देखते जाईएगा statistics है ना यानि कि सांखी की ठीक है चलेगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद वीडियो को अंतर तक देखने के लिए जैहिंद वंदे मात्रम